आज हम पढ़ेंगे एगरी कल्चरल इकोनोमिक्स ध्यान रखना इसको एगरी कल्चरल इकोनोमिक्स कहा जाता है एगरी कल्चरल इकोनोमिक्स कहा जाता है तो एगरी कल्चरल इकोनोमिक्स कहा जाता है तो एगरी कल्चरल इकोनोमिक्स को समझने से पहले सबसे पहले हम समझते कि economic होता क्या है है to economics जो है एक ग्रीक वर्ड है official कोसा थिक है इस सबनाई है अब जो यह feel वर्ड कंलिवां इछ क्या इस ग्रीक है यह बनाहिक अब नृषॉidel कर नोमास ठीक है इन दो वर्ड से मिलकर क्या बना है ओइकोनोमिकास ठीक है और इन ओइकोनोमिकास ग्रीक वर्ड में एकोनोमिकस को ओइकोनोमिकास ही बोला गया है तो यहां पर अब ओइकोस का मतलब क्या होता है हाउस होल्ड क्या होता है हाउस होल्ड और नोमास का मतलब क्या होता है management क्या होता है बच्चो management तो household का management करना ही economics के लाता है ठीक के management of household is called economics तो कैसे हम इसको समझे कि household का management economics है आप सभी student हो सभी अपने घर से बाहर रहे रहे हो तो आपको क्या होता है आपके father या आपके धरवाले आपको मान लीजे के महिने के 5000 रुपीज देते हैं खर्चे के लिए अब इन 5000 रुपीज में आप क्या है पूरे महिने का management करते हो कैसे management करते हो फॉर इक्जामपल आप 1500 रुपीज आपको रूम का रेंड दे देते होंगे आप अपने का खाने का दे देते होंगे और 1000 रुपीज आप अपनी कोचिंग का दे देते होंगे और बाकी जो बचा एक्स्टा आपका वह monthly खर्द हो जाता होगा तो इस तरीके से आप क्या करते होगे पूरे महिने का आप अपना पूरा management करते हो कि इन पांसजार हजार रुपे को मुझे किस-किस तरीके से use करना है यही क्या होता है household management होता है clear है अब यह 5000 आपके पास क्या अपने आप में क्या हो गया अपको जो 5000 मिले वह एक लिमिटेड अमाउंट था उस लिमिटेड अमाउंट का आपने पूरे महिने में किस तरीके से उपयोग किया है उसको हम बोलते है economics clear है तो यहां से हमने समझ लिए कि economics होता क्या है अब बात करते economics के definitions की economics की definitions अलग-अलग scientists ने अपने अलग-अलग मत रखे है कि economics को क्या कह गया है तो सबसे पहले हम बात करेंगे wealth definition की तो wealth definition सबसे पहले हम बात करेंगे wealth definitions की आन गर्ण डेसेंशन ऑफ एक्पोनलेशन ऑक्पेंशन और अब ये विल्थ डेसेंशन जो है कि सेंटिस ने दीये हैं एडम स्मित ने wealth definitions दी है इन्होंने wealth definitions में क्या कहा है कि economics क्या है ये science of wealth है ठीक है इन्होंने क्या बोला है कि जो economics क्या है economics is the science of wealth है इन्होंने क्या बोला economics को science of wealth बोला ठीक है इन्होंने एक book भी published की बहुत famous book जिसका question हर exam में पूछा ही जाता है most I am भी टिक का लेना उस बुक का नाम क्या है wealth of nation wealth of nation नाम है इनोंने एक book लिखी है वो economics पर बैस पूरी तरीके से और यह question हमेशा एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि author of wealth of nation book तो Adam Smith साब है उन्होंने क्या बोला था Economist को कि Economist क्या है धनका विज्या ने इसलिए इनको क्या कहा गया है Father of Economics भी कहा गया है कि तो कोशिन यहां से भी आ सकता Who is the Father of Economics तो Father of Economics Adam Smith को Father of Economics भी कहा गया है क्लियर है तो यह first definition थी wealth definitions Adam Smith साब ने दी थी उन्होंने क्या बोला था Economist को Science of Wealth कहा था उन्होंने गुग लिखी wealth of nation काफी IMP है यही कोशन इग्जाम पे मार बार पूछे गए economics के अंदर कि wealth of nation को किस ने दीए और इन्ही को Father of Economics भी क्या है बट यहां पर हुआ क्या है कि इनको काफी लोगों ने criticize है काफी लोगों ने इनके आरोच नहीं की क्यूद कि क्यूंकि इन्होंने economics को क्य बोला वेल्थ साइंस ओफ वेल्थ इन्होंने क्या बोला कि धनका विज्यान है तो सिर्फ पैसा होने से ही सारी चीज़े नहीं होती है ऐसा लोगों का कहना था तो उन्होंने क्या बोला कि आपने सी क्या बोला वेल्थ कोई साइंस ओफ वेल्थ मतलब धनका विज्यान उन्होंने ब आपके घरवाले ना आपको 5000 रुपीज दिये उसको आपने इस इस तरीके से मैनेजमेंड ही किया क्यों किया क्योंकि आप भार रहे किसी एक्जाम की बिपेशन कर रहे हो अपने वेलफेर के लिए क्लियर है तो यहां पर क्या वेलफेर की भी बात होनी चाहिए तो इसके बात क्या है वेलफेर डेफिनेशन आई वेलफेर डेफिनेशन आई तो वेलफेर डेफिनेशन किसने दी वेलफेर डेफिनेशन दी एलफट मार्सल ने एलफट मार्सल ने वेलफेर डेफिनेशन दी यह ध्यान रखना है यह भी आयम पी है कि एलफेर डेफिनेशन किसके द्वा वोन बेवियोर in a daily business life इन्हे डानी डेली business life इन्हेat economics को क्या बोला here it is Stadt joy of daily business life इन्होंने इसके अंदर economics और non economics दोनोचीजों को रखा मतल मात्लब इन्होंने क्या बतायाifica कि material चीजे और non material stocks दोनो को economics बोला है क्या बोला एक तो material और non-material material के अंदर क्या चीज़ा आती वो चीज़े जिसको हम choose सकते हैं जिनको feel कर सकते हैं जो tangible होती है ठीक है यह non tangible होती है जिनको हम चूनी सकते है feel ने कर सकते हैं वो non-tangible है clear है तो alfred marsal ने क्या किया है material और non-material दोनों की बात की आपना जाएगा एलको हलो गया ठीक है यह सारी जीज आ जितनी जितनी में आल एक्रिकल्टर किमोड़ीटिटिस सब क्या है मटर्यल है clear अब यहां पर इन्होंने क्या क्या सिभी मटर्रील को पंसिडर किया अपनी डेफिनेशन में नोन मटर्रील की उन्होंने बात भी नहीं की, तो ये वाले इनकी जो definition थी, इनको भी क्या क्या है, बहुत सारे जो है, इनको अलशनाओं को सामना करना बढ़ा, criticize किया इनको भी, कि आपने जो है, welfare की definition थी, okay, कोई बात ने, अपने welfare की बात की, लेकिन आपने अपनी definition में सिर्ग material को रखा है, material मतलब rise, weight, तो आपने नोन मठर में आता क्या है, नोन मठर में क्या चीज आती है, सर्विसेस आती है, क्या ये सर्विसेस, जैसे सर्विस में क्या हो सकता है, कि आप जब डॉक्टर के पास जाते हो, तो डॉक्टर आपका क्या करता है, टीट्मेंट करता है, तो वो क्या करता है, तो आप आप चाते हो तो महाँ पर आपको कोई वस्तू या कोई चीज नहीं देता है ठीक है तो इनकी वज़े से भी तो human welfare होता है ठीक है अगर आप coaching जा रहे हो तो उसकी वज़े से भी तो आपका welfare होगा बट यहाँ पर क्या था मार्सल ने इस non-material चीज़ को service को consider नहीं किया अपनी definition में इस वज़े से इनकी अलोजना की गई दूसरी चीज इन्हों ने material को अपनी definition में रखा ठीक है material को रखा ओके rice होगे wheat होगे alcohol की बात करो महीं अब लिकर की ठीक है तो यह भी material है ठीक है यह लिकर है material है इससे हमारी देश की economy तो बढ़ रही है इससे हमारी economy तो बढ़ती है बढ़ क्या इससे welfare होगा क्या इससे welfare होगा नहीं होगा इकोनोमी कैसे बढ़ेगी इसका बेस्ट इक्सामने बच्चों भी लोगडाउन वाला कि लोगडाउन में जब हमें पुरा देश हार्थिक मंदी से गुजर रहा था तब यह डिजर लिया गया था कि जितने भी जो वाइन शोपे सबको ओपन कर दो जो वाइन शोप ओपन कर गई थी एक दिन में सो करोड़ दो सो करोड़ का टरन नमर हुआ तो उससे क्या हुआ इससे हमारी देश की एकोनोमी तो बढ़ रही है बढ़ क्या हुआ लिकर या दारू पीने से या सराप का सेवन करने से किसी हुमन का वेलफेर नहीं होता है ठीक है तो इस वज़े से भी इनको आलशनाओ का सामना करना पड़ा तो यह थी एलफेट की डेफिनेशन इसके बाद बात करतें नेक्स्ट iscarsity definition जो लिएन रोबिन्स ने दी थी ठीक है जो scarcity definition ने लिएनल रोबिन्स ने दी थी इसको सबसे best माना गया है और यह modern definition है इसको आप अच्छे से याद रखना या से question बनेगा कि scarcity definition किसके द्वारा दी गई इसकार सिटी डेफिनेशन सबसे पहले कोशन तो ये बनता है कि इसकार सिटी डेफिनेशन जो है किसके द्वरा दी गई है तो लियोनेल रोबिन्स रियो है रोबिन्स के तोरा है डेफिनेशन्स दी हुई है ठीक है इसकासिटी डेफिनेशन्स अब इसकासिटी डेफिनेशन्स में रोबिन्स आपने क्या बताया इन्होंने human welfare के साथ ये बाते भी कही कि human की जो wants है वो unlimited है और क्या है choice indicator ठीक है ये क्या करता it is based on choice indicator human wants इन्होंने पहले तो क्या बला कि human की जो wants है वो क्या है unlimited है क्या बला human wants are unlimited दूसरा इन्होंने बताया कि use of choice making resources use of choice making resources मतलब क्या करना है एक तो human wants unlimited है फिर हमारे पास resources है मतलब वो क्या हो गया limited है resources choice making का मतलब यहां पर यहां इसलिए बोला गया है कि हमारे resources वो क्या है limited है ठीक है human की wants unlimited है लेकिन जो resources है वो हमारे unlimited है इसलिए choice making िंगं रिसोरसे मिम् ikतलब हम हृँ क्या करना जो भी हमरे रिसोरसे गए हैं इंका Curry use करना है यफा जो भी Good lord兄 अरगा होगा उसको पह cradle अंहों करेंगे एसा इन्होंने रोमिन्स अपनी देफिनिकें में ब्रिम्टस अंडों तो साव Girard टो साथ चीछ किंषkov superior definition बोला गया है is is a superior definition मौदर 1970 रे इस इको क्या बोलते है Daten modern definition इसी को modern definition भी बोला गया है clear है but इनको भी क्या कर Now की अनशनाओ का सामना करना पड़ा ठीक है आज आप कुछ बी करेये अच्छा करेये बुुरा करेये अच्छा बोलने वाले भी हैं और बुरा बोलने वाले भी हैं, तो इनको भी क्या हुआ, वो लोगों ने ग्रिटरसाइज किया, इनको कैसे ग्रिटराइज किया, कि भई, आपने human welfare की बात कर दी, ठीक है, आपने scarcity, मतलब कि आपने limited resources की बात करी, human wants की बात करी, बट आपने growth और development की बात नहीं की, ठीक है, क आपके पास limited है, ठीक है, यह आपके पास limited है, 5000, आपके पास limited money है, 5000, बट आपकी wants जो है, वो unlimited है, आपने यहापे 15,000 यह दे दी है, रूम का किराया, 15,000 आपने खाने का दे दी है, 1000 आपने coaching का दे दी है, 1000 आपके पास बचा है, इस 1000 के अलावा भी आपकी और भी wants है, जो इस 5000 में complete ने हो सकती, तो आप क्या करोगी, तो यह बात भी सही है कि आप यहां पर रहर हो 5000 रुपे में पूरे महिने का खर्चा निकाल रहे हो पोचिंग जा रहे हो आप तयारी कर रहे हो ठीक है तो आप तयारी कर रहे हो तो इतने से ही आपका काम थोड़ी नहोगा आपको कर Upward szidya आप ऐसी इस की अलोचनाओं करना पड़ा इनको किया गया लोगों ने तो next definition जो दी है growth definitions, जो कूझसि है next definition, जो है, वो है growth definition, यह जो growth definition है यह किस ने दी। growth definitions दीίν है kyns ने nे growth definitions kyns ने दी। ठीक है हर scientist का नाम याद रखना आ है कि कौन सी definitions कि scientist ने दी यह सारे import इसके लाबा और भी scientist है but यह सारे हम IMP IMP यह पे ते सारे USE कर रहे है तो growth definitions इसके दोवरा दी गई, gains के दोवरा, तो इन्होंने अपनी definitions में scare resources मतलब जो limited resources है, उनकी बात भी कि human welfare के लिए साथ ही इन्होंने employment और income के determination की भी बात कही, क्या किया इन्होंने, इन्होंने क्या किया, तो study of scare resources, study of scare resources and determination of employment and income, तो इन्होंने अपनी definitions में limited resources की बात की, common welfare के लिए और employment income के determination की बात भी की, कि भाई, limited resources है हमारे पास, उनका हम alternate use भी करेंगे, वहाँ तक ठीक है, human का welfare भी होगा, बट उनके growth और development कब होगा, जब उनको employment मिलेगा, employment से income आईगी, और income आईगी तभी तो हम growth और development की बात कर सकते हैं, तभी growth और development हो सकता है, तो यह बात किस ने बोली, Keynes ने बोली, clear है, तो यहाँ पर हमने सारी definitions कवर कर ली, wealth के साब से, welfare के साब से, और growth definition के साब से, clear है, अब next हम बात करते हैं, subject matter of economics की, subject matter of economics उसको division of economics भी कहा गया है, ठीक है, subject matter of economics को division of economics भी बोल देते हैं, कई बार लिखावा आ जाता है, subject matter of economics की जगापे, division of economics, तो यहाँ पर बात करेंगे, subject matter of economics, subject matter of economics की बात करेंगे, तो subject matter of economics में दो approach जैसे हैं, एक traditional approach और एक modern approach, ठीक है, दो तरगे के approach है, traditional approach और modern approach, तेजिशनल एप्रोच एंड ओरर लेवर डिख परिष्ण इप्रोच में पाँए तूंद आती है कि अप्रोच क्या था जब अन्ट पत्पाद में आया है एक आप नामंग सांटिचंटिस्टीन आप दिया है एसे पहले क्या था तूंद अप्रोच में चीज़ा आती है पहला आता है consumption पहला आता है consumption ठीक है दूसरा आता है production दूसरा है production ठार्ड बन है exchange और फॉर्थ बन है distribution फॉर्थ बन है पब्लिक प्रटवन क्या है पब्लिक फाइनस तो टेजिशन अप्रोच में पांच चीज़ याद रखना है कि सही से सिधा कुशन बन जाएगा exchange जो है किस अप्रोच के अंदर आता है तो टेजिशन अप्रोच है पहला है consumption प्रोडक्शन एक्षेंज डिस्टिबिशन और फॉर्थ किसी चीज को खा लेते हैं किसी सीज का मं यूजँ कर लेते हैं तो क्या ऋनाकर लाता है consumption वहास्यान बना है ज pemंदा है यहां बेच रहा है और यह कोई भी-स-वाई-जेट इसको क्या है ऐसिएे इसि्ट घाने के इच्जा और-च? थिके इसको आइसक्रीम खाने कि इच्छा और है तो यह क्या अच्छा क्या ती आइसक्रीम खाने कि इच्छा क्या होता है कि जो human wants है, उसको satisfy करने की जो process होती है, उसको हम consumption बोलते हैं, clear है, ठीक है, अब बात करते है production, अब यहाँ पर क्या हुआ, इसने जब इस ice cream को अंजम किया, तो इसने ice cream की utility को खतम कर दिया, कैसे खतम कर दिया, आपने यहाँ पर ice cream का है, आप satisfy होगे, अब आपको ice cream दी जाए कि त production मतलब यहाँ हो जाएगा, creation of utility, creation of utility, creation of utility, production में क्या होगा, creation of utility, आप utility को पेदा करोगे, अगर यहाँ ice cream होती ही नहीं, तो आप क्या consume करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, तो यहाँ पर क्या हुआ, ice cream जो बनाए गई है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ, इस ice cream को बनाके utility पेदा क रहते हैं यूटिलिटी को create करते हैं clear है यह आ segurança का बनाना किसी चीज का production होना कोई चीज production हो किसी चीज का production होता है तो होता है utility हो जाती है ठीक है और तो शिट में क्या किया क्या की और इसने आपको क्या किया आइस्क्रीम शेल की, क्या हो गया, प्रोड नों झालिए आप को आइस्क्रीम फिर्ध हो गया, एक्षेंश ठीक है, थर्ड बनाता है, डिस्टुबिशन स्थेउन में क्या होता है, शेयर है, शेयर होता है, ऊचिंध है, शेयर हो prata, टु आल, उसको share करो सबी के बीच में, मतलब क्या करो, जो भी आपका production है, उसकोенदिक कर दो, उसकोंद थेञा दो, इसको बोलते हैं, distribution Clear है, अगर आपने किसी चीज़ का production किया है, मालनो आपने किसी चीज़ का production किया है, मालनो आइस्ख्रीम ही आपने बनाई आइस्किम चीज़ का आपने production किया है किसी particular place पे आप उसको क्या करोगे आपको क्या करना पड़ेगा पूरे market में या पूरे market में क्या करना पड़ेगा उसको फेलाना पड़ेगा अलग-अलग state में या अलग-अलग सहर में आप उसको क्या करोगे distribution ship दे दो के तो यहाँ पे आपके ice cream का क्या हो जाएगा distribution हो जाएगा तो इस तरीके से distribution होने में charges होती है charges का हमें क्या करना पड़ता है determination करना पड़ता हूँ charges क्या है वो charges है rent wages interest and profit यह charges मैंने distribution में ठीक है अगर आपके इस चीज का production कहीं कर रहे है तो वहाँ पे आपको land के ज़रूद पड़ेगी तो land के लिए pay करना पड़ता है land का जो reward होता है उसको हम rent बोलते है clear है reward of यह क्या होता है reward of land reward of land ठीक है जब आपको इस चीज का production कर रहे हो उसके लिए land की ज़रूद पड़ती है तो land के लिए आप क्या करते हो rent पे करते हो इसको बोलते है reward of land clear है दूसरा आप आपकी चीज का production कर रहे हो तो उसमें आपको क्या ज़रूद पड़ती labor की तो labor का जो reward होता है reward of labor जो labor होता है उसको हम बोलते है wages मजदूरी ठीक है आपने यहाँ पे आइस क्रीम का जो plant डाला हो आपको लेंड की ज़रूद पड़ी तो land के जो rent होता है उसको हम बोलते है reward of land फिर उसमें आइस क्रीम बनाने के लिए आपको labor की ज़रूद पड़ी तो labor को आपके आदोगे wages दोगे मजदूरी दोगे तो reward of labor को हम wages बोलते है clear है अब यहाँ पे क्या होगा आपने distribution शीप दी आपने प्लान डाला ठीक है आपको कई सारी capitals की ज़रूद पड़ी किसकी कई सारी capitals की ज़रूद पड़ी इसको बनाने के लिए क्या सारी machinery की ज़रूद पड़ी machinery को हम क्या बोलते है capital बोलते है तो capital का जो rewards होता है उसको interest बोलते है capital का जो reward होता है उसको reward of capital को हम क्या बोलते है interest बोलते है तो यह जो plant था इस plant के अंदर aqua ice cream बनाने के लिए कई सारी machinery का use करना पड़ा तो वो जो machinery सारी क्या होती capital होती है capital का हमें क्या देना पड़ता है interest वह उसका depreciation होगा ना हर साल उसका कुछ ने कुछ depreciation होगा तो कुछ interest उसका बनता है तो reward of capital interest बोलते हैं फिर अब यह पूरा क्या है यह पूरा क्या factory है तो इसका यह ultimate चाह क्या रही है अब यह distribute कर रही है आपको बेच रही है तो इसको क्या मिल रहा है profit तो reward of organization तो organization का क्या reward होगा organization का reward होगा profit यह भी most IMP है याद कर ले ना questions बनता है यहां से reward of land क्या होता है reward of labor क्या होता है डिवार्ड ओफ के विटल क्या होता है और गिवार्ड ओव ओअर गनाजेशन क्या होता है तो यहां तक आपने समझ लिया, destruction तक, clear है यह distribution कब होगा, जब इतने सारे लोग इसमें काम करेंगे और यह सारी चीज़े होगी फिर last में आता है public finance लास्ट में क्या आता है अपना पब्लिक फाइनस पब्लिक फाइनस में क्या होता है पब्लिक फाइनस में गौर्मेंट का यहां पर काम रहता है गौर्मेंट क्या करती है जितना भी पब्लिक रिवेन्यू हुआ और जितना भी पब्लिक एक्सपेंडिशर हुआ जितना भी खर्चाओ उसका इसको study करती है, public finance में क्या होता है, study of public revenue, public revenue and expenditure, public revenue and expenditure की study करते है, public finance के अंदर ये काम कोन करती गवर्मेंट करती है, कि कितना revenue total हमें मिला है और कितना expenditure हुआ है, ये हमारा public finance में आता है, तो traditional approach इसी तर ये traditional approach था, consumption, production, exchange, distribution और public finance, अब हम बात करते है, modern approach के, modern approach जो है, ये ranger नमक scientist ने दिये है, modern approach, दो दरीके के modern approach होते है, एक micro approach होता है, और एक macro approach होता है, तो दोनों को one by one समझते है, क्या होता है, सबसे पहले बात करते है, micro approach की, micro approach, micro approach को price theory भी कहते है, price theory भी कहा चाता है, micro approach में होता क्या है, कि जितने भी हमारे पास limited resources है, उनको हम allocate करते है, individual level पे, ठीक है, जैसे हमारा पास जो भी resources है, हमारे पास, कोई seed है, fertilizer है, कोई machinery है, उनको एक individual level पे allocate करते हैं, उसको हम बोलते है, micro approach, ठीक है, क्या जागा हम क्या कर रहे हैं अपे, allocation of resources at individual level, individual level पे, हम क्या करते हैं, individual level पे resource का allocation करते हैं, मतलब जो भी हम decision लेंगे, वो क्या लेंगे, individual पे लेंगे, decision making at individual level, यहां पे हम जो भी decision लेंगे, वो कहां लेंगे decision at individual level, तो decision भी कहां, individual level पर लेंगे, मतलब हम यहां पे economic को analyze करेंगे, एकोनोमिक्स को एनलाइज करेंगे individual level पे तो individual level क्या होगा जैसे एक household हो गया क्यों हो गया एक household हो गया या एक firm हो गई कोई factory हो गई ठीक है एक industries हो गई सारी तो household का example जैसे मैंने अब ये study में आपको बताया था कि आपको 5000 रुपे मिलते हैं ठीक है individual बता रहा हूँ individual लेवल पे मिलते हैं आपको 5000 रुपे per person तो आप इसको किस तरीके से आपका individual decision रेता है अब individual level decision लेते हो कि मुझे 5000 किस किस तरीके से खर्च करना है खाने का, rent का, coaching की fees का और 1000 extra कर्च वाला तो किस तरीके से मुझे यहाँ पे individual level पे मुझे 5000 मिल गए अब मुझे individual level पे decision लेना है कि इस 5000 को मुझे किस तरीके से खर्च करना है मतलब यहाँ पे price का निर्धारन कोन कर रहा है आप खुद individual level पे कर रहे हो price का fixation कि इतना पेशा मुझे यहाँ यहाँ देना, इतना यहाँ देना, इतना धायाँ देना, इतना यहाँ देना ठीके, तो इसी को बोलते हैं हम micro economics रिसरोस को अलक्विट करते हैं, individual level पे decision लेते हैं, इसके अंदर household आता है, फर्माता कोई industry आती है आपने कोई dairy plant लगा है, ठीक है, dairy plant के अंदर आप उसमें individual decision लोगें यह दूद का price कितना decide करना है हमें, ठीक है, परिया का price कितना decide करना हैं तो आपका individual decision है, ठीक है तो यहाँ पे individual level पे करते हैं, और price का determination आप खुद करते हो, इसलिए इसको price दे रही करते हैं दूसरा हम बात करते हैं, macro approach की macro approach की, macro approach के अंदर क्या होता है, macro approach के अंदर चो हम resource के allocation करते हैं, वो haul, ठीक है allocation of resources at haul, यहाँ क्या हो जाएगा allocation of resources at haul मतलब जितने भी decision हम लेगे, मतलब जितने भी यहाँ पे हमारे resources हैं, या जितने भी हमारी firm's and industries हैं, उन सबको हम क्या करेंगे, allocate मतलब सबको क्या करेंगे, एक जगा पे लियाएगे, ठीक है, मतलब यहाँ पे decision को लेगा, तो decision unit जो होगी, all decision units together at one place तो जितने भी decision unit हैं, यहाँ पे all decision making unit हैं, जितने भी decision making unit हैं, comes together at one place comes together at one place, सारी क्या जगा, एक ही place पे आके decision लेती हैं, ठीक है, comes together at one place एक ही place पे, मतलब सारी जो firms हैं, सारी firms, जितने भी unit हैं, सबको हम क्या करेंगे, together एक साथ मिला लेंगे, ठीक है, इसके अंदर क्या आता है, जिसे total income हो गया, national income हम बोल सकते हैं, national income हो गया, आपका total employment हो गया, total employment हो गया, total export हो गया, total import हो गया, इस तरह की सारी चीज़े, अब यहां से example से थोड़ा सा समझ लो, क्लिए रहे, माल लो, यह आप हो, आपका यहां पे क्या है, dairy plant भी है, क्लिए रहे, आपका क्या है, source factory भी है, क्लिए रहे, आपके पास एक और firm है, आपके पास fertilizer plant भी है, यह आपके पास पर है, जब आप इस dairy plant के लिए, dairy plant के लिए, कि यहां पे आपको, milk का price कितना रखना है, पनीर का price कितना रखना है, यह जब individual level पर, इस individual level prediction लेते हैं, तो यह हमारा क्या हो जाता है, micro, clear है, यहां पे आपको कितना price रखना है, जब अपना माइक्र हो जाएगा लेकिन जब आप dairy plant को आपका source factory plant को और fertilizer plant को तीनों को मिला के चितने भी सारे locations को एक जगा ठीक है आप सारे resources को पुरों एक जगा मिला के तीनों को मिला के आपका total income कितना है ठीक है यहापे total आप export कितना कर रहे हो सारा total employment आप कितना दे रहे हो यह इस सब को मिला के जब हम बात करेंगे इस पूरे को तो इस पूरे को हम क्या बोलते हैं macro economics ठीक है जब पूरे को मिला लेंगे तो इसको हम macro economics बोलेंगे ठीक है total यहाँ से तीनों प्लांट को मिला के कितना income वह रहे हैं? एसे हमारी country की national income है है ठीक है सारेसे deat की हर एक छोट प्रोडेक्ट की जो income है, चोटे सोटे इंडस्ट्री की, चोटे सोटे फर्म की सारी income मिला के हम GDP बनाते हैं, उसके से हम क्या बताते है, national income हमारी बताते है, तो वो macro approach के अंदर आता है, इसी को income theory भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, income theory भी कहते हैं, क्यों केते हैं इसलिए केते हैं क्योंकि हम यहां पर income का determination करते हैं वह यहां पर price का determination करते हैं clear है तो यह हमारा subject matter यहां पर complete होता है अब थोड़ी सी बात करते हैं यहां पर cooperative moments की छोटी सी topic है यह कि cooperative moment जो है कब start हुआ था और किस ने इसको start किया था ठीक है अब बात करते हैं cooperative moment की cooperative moment की अच्छा cooperative moment से बात कर लेते हैं सब factor of productions की ठीक है अभी topic continue चल रहा है तो उसी की बात कर लेते हैं factor of production की बात कर लेते हैं कि factor of productions क्या होता है factor of productions क्या है सबसे पहले इसको समझ लो मतलब ऐसे factor जो production में हमारी help करें उसको हम क्या बूलते है factor of production ठीक है अब इसके हो कि crop का यह product है इसका हमें क्या लेना है production तो production लेने के लिए हमें क्या जरूत पड़ेगी factor या क्या बोलते हैं input input या factor एक ही चीज़े input कोई factor कहते है input क्यों क्यों से लगेंगे एक तो seed हो गया जो उसी product का है फिर क्या लगेगा आपका fertilizer ठीक है और irrigation इस तरीके के हमें क्या लगेंगे factor तो क्या लगेगा land लगेंगे और क्या लगेगा labor लगेंगे capital लगेगा ठीक है तो वो factor ऐसे सारे factor जो क्या करते है production में किसी product के production में help करते हैं उसका हम factor of production बोलते हैं ठीक है जिसे land हो गया seed fertilizer irrigation ये labor हो गया capital हो गया तो ये सारे जो factor हैं जो किसी product के production में help करते हैं उसका हम factor of production करते हैं clear है अब बात करते हैं production क्या होता है production क्या होता है तो transformation of input into output जब input को हम क्या करते हैं output में transfer कर देते हैं output में transfer कर देते हैं transformation of input into output जब हम input को output में transfer कर देते तो उसको production बोलते हैं अब यह क्या था यह हूं का seed था यह product है wheat का इसका हमने क्या लिया seed और seed क्या है input है इस input को हमने क्या कर दिया आउट्पूट में मतना प्रोडुक्शन में करनोट करतिया आउट्पूट में करनोट करती है तो हमएरा क्या हो, portfolion क्लियरे है अब बात करते हैं इसे कोन कोन से factor है main factor जो production जो फेक्टर उ have production है कि मैं हमें यहां बात करेंगे परहा होता है land तुसरा labor तुसरा capital और चोथा होता है organization organization management जहाँ जो मिल जाए ठीके organization भी बोलते है management भी बोलते है तो यह चार factor है production के जो economics में हम पधते हैं हम क्या बोलते है limited factor labor capital जो क्या है limited factor है तो one by one पहले बात करते हैं हम linen की linen होता क्या है लेंग क्या है एक fix factor है क्या है यह fix factor इसको हम क्या कर सकते change नहीं कर सकते ठीक है इसकी जो area है उसमें हम क्या कर सकते है कम ज़्यादा नहीं कर सकते यह fix factor है clear है यह got gifted है natural resources है या दढ़ना got gifted है natural resources है और एक fix factor है होता क्या है आप इसमें क्या होता इसकी जो properties होती है, दूसरी बात करो, यह original form में है, यह original form में रहती है, इसकी properties को हम change नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसकी properties को change नहीं कर सकते हैं, and cannot change the properties, इसकी properties को हम change नहीं कर सकते हैं, clear है, फूर क्या होता है, इसमें differ fertility होती है, अलग अलग जगा पे अलग अलग fertility होती है, तो differ fertility होती है, ठीक है, अलग अलग जगा पे अलग अलग fertility होती है, तो यह lens की बात होगी, कि lens का accurate factor होता है, original form में होता है, इसको हम क्या कर सकते हैं नस्ट नहीं कर सकते, डिस्टर्ट नहीं कर सकते, इसकी प्रोपर्टिस को और इस हर जगा इसकी फाटिल्टी जो अलग-अलग होती है, और reward of land को आप क्या बोलोगे, reward of land को हम rent बोलेंगे, यह हमने डिस्कस कर लिया, यह IMP है, यह IMP है, clear है, कि fixed factor कौन सा है, factor of production का तो land, reward of land क second हम बात करते हैं, labor की है, थोड़ा सा fast track lecture है, ठीक है, आपको जो important points से वह हम डिस्कस कर रहे हैं, वो ज्यादा में detail में आपको explain नहीं कर रहा हूं, क्योंकि आपका exam का time बहुत pass आ गया है, और आपको कम time में ज्यादा चीज़े cover करना है, clear है, second हम बात कर रहे है, यह आपने active factor होता है, ठीक है, अब यह क्या होता है, labor जो होता है, perishable होता है, perishable मतलब क्या होता है, यहापर जैसे हम बोलते हैं, vegetable को perishable होती है, जाद हो तक नहीं ले जा सकते हैं, खराब हो जाती है, तो labor के sense में, मतलब यह highly perishable मोल सकते हो, इसको क्या मोल सकते हो, highly, highly perishable होता है, highly perishable कै यह से होता है घीज्टकलग बिसकोगे कोई बीकाम को जो मेंटल या मैम कर रहा है जिसके बदले में आपको आपको पैसा दिया जा रहा है तो, आपको या कि बोला जाएगा, लेकिन जब करें तो लेवर क्या होगा जब कोई काम जिसी किसी काम के लिए आपको पैसा दिया जाए तो आप क्या होंगे लेवर होंगे ठीक है लेवर एक्टिव एक्टर होता है हाइली पेरिशेबल क्यों होता है कि माल लो आज मुझे कुछ काम है और मुझे एक लेवर को हायर करना है जो रूपय मैं नहीं हुआ हूंगा मुझे ज़दा चाहिए तो मैं क्या करोगा ठीक है तुनी आएगा किसी ओर से काम कर भालो हूँना तो गोस लेबर का क्या होगा वस लेबर की आज की जो मजदूरी है वो खराब हो जाएगी, आज की मजदूरी चली जाएगी, आज के दिन का उसे कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है? तो उसी के सेंस में बोल जाता है highly perishable, ठीक है? इसी के सेंस में उसको highly perishable बोला जाता है, कि जितना उसको बोला है, उतने में आगया तो ठीक, अगर कर वह नहीं आता है तो उसके पूरे दिन की मजदूरी चली जाएगी पूरे दिन की मजदूरी खराब हो जाएगी उसी के सेंस में बुला गया है पेरिसेवल थर्ड बन की बात करें तो यह क्या होता इसमें विक बार्गेनिंग पावर होती है विक बार्गेनिंग पावर क्य क्या होता है bargaining power नहीं होती है clear है और क्या बता है यहाँ पर इसका जो reward of land होता है reward of labor reward of labor को हम क्या बोलते है wages बोलते हैं उसको हम क्या देते काम के बदले मजदूरी देते हैं reward of labor को हम वेजस कहते हैं clear है next हम बात करते हैं इसकी जो और भी बात कर सकते हैं यह जो है labor जो है moveable तो होता है mobile तो होता है but less to capital capital से कम mobile होता है ठीक है capital को हम यहाँ से किसी भी state में या दुनिया के किसी भी कोने में ले जा सकते हैं एक machine को but labor में labor को नहीं ले जा सकते हैं आप ले जा सकते हैं आप ले जा तो लोगे पर वहाँ पे इसको phase करने पड़ेगी क्या कर language difficulty language difficulties phase करना पड़ती है ठीक है आप for example आप तमील के कोई labor को एंपी में लेके आ जओ जो educated नहीं है तो उसकी भासा आप नी समझ पाओगे आपकी भासा वो नहीं समझ पाएगा clear हैं तो आप उसको बता नहीं पाएगा क्या काम करवाना है वो समझ नहीं पाएगा क्या काम करना है इसी sense में बोला जाता है कि यह क्या होता है location specific होते है locality based होते है locality based होते है locality means आप उसको ज़्यादा दूर तक नहीं ले जा सकते एक local area में ही यह सीमित होता है clear है इसलिए capital से less mobile होता है समझ गए अब हम बात करते है capital की capital क्या होता है capital यह जो है main made होता है capital क्या होता है main made होता है पहली चीज़ capital main made होता है main made material है दूसरी बात यह passive factor है क्या है यह passive factor है चल फिर नहीं सकता इसको किसी के द्वारा हमारे द्वारा ही यहां से वहां ले जाया सकता है तो यह passive factor होता है तिसरा इसका use हम कहा करते है जो capital होता है इसका use हम करते हैं आगे वो production लेने के लिए अच्छी से जैसे कैसा होगा जिसे हमारे पास tractor है तो tractor का use हम क्या करते हैं production लेने के लिए करते हैं तो ऐस capital क्या होता है capital वो factor होता है जिसका हम आगे और production लेने के लिए use करते हैं उसको हम capital केते हैं मतलब ये capital use for further production तो further production के लिए इसका use किया जाता है ठीक है अब जितने भी capital होते हैं वो सारे क्या होते हैं wealth होते हैं तो all capital all capital जो होते हैं वो क्या है wealth है सारे capital को हम done wealth के सकते हैं but all wealth is not capital सारे wealth को हम capital नहीं बोल सकते हैं है क्या से अब वैल्त जो होते हैं दो था है ठीक है समझनलों और था कर नियक्त पर होता है मैं कंजुमर को सफनेकर और एक होता है कि यसया कर्द हरो इसे नियá यह तेह कंजुमर बूहर्द कर हrimin आकि यसा और कंजुमर मुट्स कर कि यह उस्फता क्याद है तो कंजुमर चांड सब्सक्राइन यह नियुक्त हम आगे फ्र्ट के लिए पहते हैं वो तो के पूट की परें गौट की बात कर लो क्लें जो हम छो हम पहते हैं यह जो कपड़ है कंजुमेबल है इनका हम आगे यूज नहीं कर सकते है प्रोडक्शन के लिए गट केपिटल गुड्स क्या होते हैं यह में सारे रहे लेकिन सारे वेल्थ को हम केपिटल गुड्स नहीं कहते से क्यों क्यों कि वेल्स के अंदर कंजिमर गूर्स भी आते हैं क्लियर है अब इसमें और क्या रही है अब इसके रिवार्स को क्या बोलते है रिवार्स ओफ रिवार्स ओफ केपिटल को क्या कहा जाएगा रिवार्स ओफ केपिटल जो होता है उसको हम इंट्रेस्ट बोलते है इंट्रेस्ट ठीक है इंट्रेस्ट कहते हैं अब यहां पर बात करते हैं कि यह जो हाइली मुबाइल होता है हाइली मुबाइल होती ही केपिटल इसको दुनिया के किसी भी कौने में हम ले जा सकते हैं क्लियर है ठीक है और क्या हो सकता है यह भी पेरिशेबल होता है पेरिशे है उसका depreciation हो नहीं है मतलब उसका उस दिन का काम जो है वो खराब हो जागा इसलिए उसको भी perishable बोला जाता है clear है तो यह हमारा capital वाला parts हो गया अब हम बात करते हैं organization के अब बात करते है last one जो है इसका point organization organization में होता क्या है organization में क्या होता है entrepreneur होता है organization के hammar करता है जो in land labor के मटल सारे factor को manage करता आया organization जैसे मादो ओध ऐक फार्मर है तो फार्मर को पूरे οर्खutor को 몸 कर रहा है जो पूरी एक क्या हो है और च Blood country आउगा ений समेंगेंट के कैसे मुझे in factor का efficiently use करना है मैं maximum production ले सकूँ ठीक है तो इसके कुछ क्या है function है function of initiation function of initiation function of choice of location choice of location वो locations का location को choose करता है choice of location फिर आता है function of risk bearing function of risk bearing function of innovation function of innovation तो ये organization के functions होते हैं मतलब organization के अंदर entrepreneur होता है जो क्या करता है बाकी जो factor है lane labor capital इनको plan करता है organize करता है कि कैसे मुझे इनका use करते maximum production लेना है ठीक है वो initiate करता है एक proper choice लोकेशन को choose करता है उसके अंदर risk bearing ability होती है और वो innovation करने का जो है प्रित्न करता रहता है तो ये हमारे factor of production खतम हो गए अब थोड़े साम बात करेंगे cooperative moments of India ठीक है एक simple छोटी से topic है जिससे question आ जाता सिदे सिदे की cooperative moment of India कभी start हुआ था ठीक है cooperative moment of cooperative moment of India पोपर्टी मुमेंड ओफ इंडिया तो cooperative moment of India कभी start भॉआ था cooperative moment of India इंडिया इंस्टार वाता 1904 में कभ भॉआ था 1904 इसको start किस नहीं किया था इसको start किया था F Nicholson ने F Nicholson ने start किया था इसलिए इनको क्या बोला जाता है father of cooperative moment father of cooperative moment कि क्रेडिट बेस्ट इन्होंने क्या बनायी थी सॉसाईटिए इसके अदर कोई उसको किस पो रड़ चाहिए तो यहां पर क्रेडिट बेस्ट इसको प्रोड़ कर वा दे तो यह सिंपल सा टॉपिक था कि पूटिवमेंट का विश्राट उनिस चार में फादर को ने एफ निकोलसन क्लियर है रिजर्व बेंक ऑप इंडिया ठीक है रिजर्व रिजर्व बेंक ऑप इंडिया नाइंटीन थर्टी फोर में एक्ट पास हुआ था ठीक है नाइंटीन थर्टी फोर में रिजर्व बेंक ऑप इंडिया का एक्ट पास हुआ था अपने बात कर रहे हैं कि रिजर्व बेंक ऑप इंडिया जो है कब बना तो नाइंटीन थर्टी फोर में एक्ट पास हुआ था रिजर्व बेंक ऑप इंडिया को बनाने के लिए ठीक है अ मतलब Reserve Bank of India कब बना है तो आपको क्या टिक करना है 1935 और एक पूछा जए एक कब पास हुआ है तो 1934 अब बात करते हैं इसका Nationalization कब क्या गया रिजर्ब बेंक बीडिया का Nationalization कब क्या गया Nationalization इसका Nationalization कब क्या गया था एक जनवरी 1950 कब क्या गया एक जनवरी उन्नीसो उन्पचास को ठीक है फस्ट जनवरी 1949 को Nationalization किया गया कि इसको Reserve Bank of India को एक पास किया 1934 में 1935 में ये लागू हो गया और एक जनवरी 1950 को इसको Nationalization कर गया अब इसका Headquarter का है इसका Headquarter का है Reserve Bank of India का तो वो का है मुंबई में मुंबई में इसका का है क्या है Headquarter है ठीक है अब ये पहला नेसलाइजन जो एक जनवरी 1959 को आता अब इसके अंदर बहुत सारी Commercial Bank काम करती है ठीक है बहुत सारी Commercial Bank आप जानते हो अपना SBI हो गया ठीक है केंडरा Bank हो गया देना Bank हो गया बेंको बीडिया हो गया सारी क्या है Commercialize Bank है सारी पंजाब नेसलाइजनल बेंक सारी बेंक अब यहां पर कोशन्स ये बनता है बच्वों बहुत बार पूछा गया है कि बेंको का राश्टी करण कब किया गया था बेंको का राश्टी करण प्रतम बार पहली बार कब किया गया था तो जो फर्स टाइम जो है नेसलाइजेशन किया गया था फिर्स टाइम नेसलाइजेशन ओफ बैंक्स नेसलाइजेशन ओफ बैंक्स तो बैंको का जो फिर्स टाइम नेसलाइजेशन किया गया था वो किया गया था 19 जुलाई 1979 को फर्स्ट टाइम बेंको का नेशलाइशन किया गया था 19 जुलाई 1979 को यह डेट याल रखना पूछा जाता है कि बेंको का राष्टी करणा कब हुआ था तो आपको 19 जनुवरी 1979 ही लगाना है कितनी बेंको का यहां पर नेशलाइशन किया गया था सेकेंड टाइम नेशनलाइजीशन नेशनलाइजीशन ओफ बैंक्स दूसरी बार बैंको का राश्टी करण कब किया गया था तो दूसरी बार बैंको का राश्टी करण किया गया था 15 अप्रेल 1980 को ठीके 15 अप्रेल 1980 को दूसरी बार बेंको का राश्टी करण किया गया था और इसमें कितनी बेंको का राश्टी करण किया गया था 6 बेंको का 6 कामर्शल बेंको को 6 कामर्शल बेंको का यहाँ पर नेसलाइशन किया गया था तो यह पर मॉस्ट आन्पी कोश्चन्स क्या बनते हैं कि RBI कब इस्टाबिस हुआ तो 1 अप्रियल 1932 को नेस्टलाइशन कब हुआ उसका 11990 को हेट पार का मुंबई में और फॉस्ट आम नेस्टलाइशन 1969 और सेकेंटाब लेशन जो 1980 हुआ था कितनी कितनी बेंगों को सारा आपने डिसकस कर लिया बात करते हैं SBI की है ठीक है बात करते हैं SBI की Central Bank of India Central Bank of India कैसे बना ठीक है इसके पीछे कहानी है ठीक है पूरा पूरी प्रोसेस है तब जाके SBI को डिरेक्ट जैसे RBI बना वैसे SBI नहीं बना है SBI के बनने के पीछे कहानी है तो बात कुछ 800 क आज-पास की है यहां पे तीन बेंक थे खारू के आज-पास ठीक है तीन बेंक थे परहा था bank ofț बंगाल फिर पे था बेंक ओफ बंबे ठीक और बेंक था बेंक ओफ मदराश यह तीन बेंक थे बेंक ओफ बंगाल बेंक ओफ बंबे और बेंक ओफ मदराश बेंक ओफ बंगाल जो बनाया गया था यह बनाया था अट्रासो चार में ठीक है याद रखना बेक बंगाल बेंक ऑफ बंगाल जो है 804 में बनाएगा था बेंक ऑफ बंबे जो है 804 में याद रखना 0 4 है तो इसको उटा कर दो 4 0 हो जाएगा तो 1840 में क्या बनाया था? Bank of Bombay और Bank of Madras हमारा बनाता ये बनाता हमारा 1843 में मतलब ये तीन सन में ये तीन बेंक बनाय गए थे या किसने बनाय थे उस समय तो 1880 के बाद जो है हमारे पास अंगरजों का इसासन था तो इन्होंने इन तीन बेंको को निर्मार की तीन बेंको को इसलाविस किया अब इन तीन बेंको का क्या हुआ? मर्ज की इन तीनों को क्या हुआ? इसको मर्ज किया गया इन तीनों बेंको को 1921 में 1921 में क्या किया? मर्ज कर दिया गया इन मर्ज करने के बाद इनका नाम क्या दिया? उसने इन तीनों बेंकों को मर्ज करने के बाद इसका नाम दिया Empirical Bank of India Empirical Bank of India Empirical Bank of India नाम दिया गया आप सबी जानते हैं ठीक है कि जितना भी काम British हो ने किया था अंगरज हो ने किया था इन तीन बेंकों को मर्ज करके बनाया गया अब उसके बाद क्या हो 1947 में हम आजात होने के बाद करिबन एक जुलाई 1955 को क्या किया इस Empirical को हटा के हमने क्या कर दिया इस State कर दिया इस Empirical को हटा के इस Empirical को हटा के क्या कर दिया गया State यह क्या हो गया State Bank of India State Bank of India State Bank of India क्या से बना यह आपको याद रखना और इसी State Bank of India में 1955 में बना तभी इसके साथ और बेंको को नहीं डाला गया इसको साथ बेंको को असोशेट कब किया गया उन्नी सो साथ और उन्साट और साथ के आसपास इसके साथ और बेंको को असोशेट कर दिया गया था तो बेंक्स में बात करो बेंको बंगाल था बेंको बंबे और बेंको बंबे और ठीके रर् वी के रिजनर डूलेंग तो यह उआ था अपना 1975 में इस्टाबिपरीज हुए था enfant श्टाबिश कब कुछ दर्वा था 1975 money स्टाबिश्परीज तो षेकá हो था प्ला नेंटी उहला है थ किसने चलाए थे 1975 में 1975 में इंद्रा गांधी के द्वारा चलाए गए थे इंद्रा गांधी के द्वारा ठीक है 20 पॉंट्स जब इसका सक्सेस मिला इसका रिजल्ट मिला तो इसके सक्सेस के बाद इसके रिजल्ट के बाद 1975 में cooking में तोिह कि इस्तापना की गई 1975 में तो इसके में SP तो यह बनाए गए थे यूपी में दो मतलब एक हो जागा मुरादाबाद में मुराद बाद में कुन सा बनाए था मुराद बढ़ा था मुरादबाद में पहला बना त Summit फर्स्ट जो है मुराबाद इसको ऐसे समझ लो थोड़ा साफ तो किलियर ली सारी चीजे किलियर हो जाईए ठीक है 1975 में रिजनल रूल बैंक रिजनल रूल जो बैंक है वो इसके एंटर में काम करती तो नाबाड के अंदर में ठीक है तो पेला बनाता प्रथम बैंक, प्रथम बैंक क्लीर है प्रथम बैंक कहा है यह बनाता हमारा दो मुरादाबाद यूपी में प्रथम बैंक है इसको किस ने क्या था under स्पॉंसर बेंग क्या था इसका स्पॉंसर बेंग कौन था तो सिंडिकेट बेंग सिंडिकेट बेंग जो था इसका स्पॉंसर बेंग था क्लियर है यह याद रखना है first पहला यह आपको मेंन ले तो पहला ही याद रखना है और पहला कब बना था तो यह 2nd October 1975 को बना था ठीक है इसी से इसकी establishment के आरार भी कब बना था तो 2nd October 1975 को करतम बैंक बना था मुरताबात में syndicate bank में clear है और बाकी जो बात करो तो second अपना कहा था गोरगपूर bank गोरगपूर में बना था ठीक है यह गोरगपूर bank का बना था यह गोरगपूर UP में इसके कौन थी इसकी जो bank थी वो थी SBI sponsor bank कौन थी SBI थी तिसरा हम बात कर लेते हैं तिसरा bank चो बना था वो था हमारा गोरग्रामीन bank गोरग्रामीन bank गोरग्रामीन bank कहा था यह यह हमारा था मालदा में वेस्ड बंगाल मालदा वेस्ड बंगाल में बना था और इसके कौन थी UBI United Bank of India ठीक है और फॉर्थ बना था हमारा हरियाना शेत्री हरियाना शेत्री bank हरियाना शेत्री bank यह किस bank के अंदर में था यह पंजाब नेशनल बंग के अंदर था और यह कब कहां पे रही है तो हरियाना में हरियाना में है और यह कब बना था किस के अंदर था यह तो पंजाब ने इसनल बेंग के अंदर में यह जितने भी यह कॉमर्शल बेंग थे आरार भी जो है इसनल बेंग यह कॉमर्शल बेंग के अंदर में काम करते हैं और इसकी जो मोनिटरिंग बोटी होती है नाबाड होती है नाबाड मोनिटर करती है को और लास बान जो था फिप्ट बेंग था वो था जेपूर ग्रामेन बेंग यह कहाँ पर है तो यह है जेपूर में जेपुर रहीस्तान में और यह किस बेंग के अंदर आथा तो यह किस bank के अंदर में आता है तो यह किस bank के अंदर में आता है तो यह किस bank के अंदर में इस्टापलाइस में यह किस concept से आया था Central government का प्लस State government का और Sponsor Bank का जो Sponsor Bank के इनका Share कितना है यह कौशन जो है Most AMP जो और सेर कितना है 35% है तो यह most time भी question बनता है यह question पुछा जा सकता है कि कितना percent RRB के अंदर central government का state government का और sponsor bank का clear है तो यह RRB, HBAE और RRB भी हमने discuss किया ठीक है next हम बात करते है थोड़ा सा finance के उपर ठीक है agriculture finance क्या होता है agriculture finance में क्या होता है जो farm business होता है उससे सब्मदित जो भी financial aspect होते है उसकी study करना, उसको examine करना उसको analyze करना जो होता है वो एक निकत्र finance किलाता है तो finance के अंदर क्या है हम लोग farmers क्या करता है loan लेता, credits लेता है short term loan, long term loan, medium term loan तो उनके बारे में थोड़ा सा हम discuss करेंगे आपे जो भी आपके exam point of view से important है वहीं चीज़ हम discuss करेंगे और थोड़ा सा short में discuss करेंगे ज़्यदा detail में मैं आपको नहीं समझाओंगा क्योंकि एक RRB या एक SBA या एक RBI यह topic कितना बड़ा है उसको explain करने में मुझे 2 दिन चाहिए या 2 या 3 lecture में वो complete होता है clear है तो यहाँ पर हम बात करेंगे agriculture finance की बात कर रहते है agriculture finance की है ठीक है agriculture finance की बात कर रहते है तो agriculture finance में क्या है जो financial aspect है ठीक है जो किस कोई farm business है या farm है उससे संबंदी जितने भी financial aspect की हमें crop का insurance करवाना है crop के लिए loan लेना है जो भी financial aspect है उनकी steady करना उनको analyze करना ठीक है उसको stick करना analyze करना examine करना उसको हम बहते है agriculture finance है अब इसके अंदर period के basis पे हमने on the basis of period ठीक है on the basis of period हमने तीर दरीके से classify किए credit को ठीक है तीर दरीके से classify credit के पहला होता है हमारा short term loan क्या आएगा short term loan ये credit के type है ठीक है credit क्या होता है credit जो ये late in word credit से लिए आगा है जिसका मतलब होता है I believe you मतलब की amount certain amount provide करवाना किसी certain purpose के लिए certain conditions के साथ with some interest ठीक है some interest मतलब कुछ ब्याज के साथ निश्चित सर्तों के साथ निश्चित purpose के लिए किसी निश्चित उदेशी के लिए कोई निश्चित मातरा में पैसा हमें उदार देना या प्रोवाइड करवाना वो credit कर लाता है और period basis पे time period के basis पे ये credit का classification है ठीक है time period के basis पे time period के basis पे short term loan में क्या होता है short term loan में क्या होता है हम यहाँ पे crop loan लेते हैं ठीक है short term loan मतलब जिसको हम 6 महिने से 18 महिने में हमको क्या करना रहता है return करना रहता है कितना क्या करना रहता है repay क्या करना रहता है 6 स 18 महिने में इसको repay करना रहता है short term loan के condition क्या है कि 6-11 महिने में आपको यहां पर इसको return करना पड़ेगा और हम किसके लिए लेते हैं farmers crop production के लिए लेते हैं इसको crop loan भी बोलते हैं short term loan को crop loan भी बोला जाता है और crop production के लिए लिए जाता है clear है दूसरा हम बात करेंगे यहां पर medium term loan medium term loan medium term loan जो है वो अठारा मन से लेके या फिर इसको यहां 1 by 1 by 2 year भी लिखा हूआता है उसे लेके 5 years तक यह loan दिया जाता है medium term loan जो है 18 मैने या 5.3 चाल से लेके 5 साल के लिए दिया जाता है मतलब पांच साल के अंदर आपको इसको रिटन करना है और ये लोन काई के लिए दिया जाता है ये लोन जो दिया जाता है आपको पर्चेसिंग ऑ फार्म इंप्लिमेंट, के लिए या फार्म इंप्लिमेंट के पर्चेसिंग के लिए या फार्म अस्टि एंदर आपको इसको रिटन करना है पर यहां पर अगर बात आ जाए कि कोशन मैंशा में चाहिए कि 5 केटल अगर कोई फार्मर पर्चेस कर रहा है उसके लिए उसको लोन चाहिए तो वो कौन सा लोन लेगा तो एक केटल की बात हो तो मीडियम टर्म लोन आ रहा है पांच केटल की बात आ रही तो वो लोन टर्म लोन में चला जाएगा ठीक है क्योंकि एक केटल की कास्ट जो पेसा है उसका खर्चा है और पांच केटल को पर्चेस करने की जो कौस्ट आएगी वो काफी वेरी करेगी तो एक साल में नहीं दे पाएगा तो यहाँ पे जब number of skettles की बात आजाएगी तो वो long term में चला जाएगा ठीक है इस बात को धियान रखना थार्ड में बात करेंगे long term loan long term loan long term loan जो है यह कब से कब तक दिया जाता है कितने साल तक दिया जाता है तो यह आपका 5 साल से लेके more than 20 years तक दिया जाता है ठीक है पांच साल से लेके 20 साल या 20 साल से ज़्यादा साल तक के लिए दिया जाता है अब यह का के लिए दिया जाता है यह दिया जाता है leveling या reclamation of land बुमी शुदार के लिए बुमी की उसको लेवल करने के लिए बुमी के सुदार के लिए ठीक है construction of construction of farm building farm building के निर्मान के लिए farm building के निर्मान के लिए या फिर क्या जाएगा purchasing of tractor, irrigation equipment इनके लिए long term loan दिया जाता है clear है अब हम बात करेंगे cooperative credit organization cooperative credit organization में क्या चीज़े आती हैं और organizations कैसे काम करता है इसके बारे में थोड़ा सा discuss करेंगे जो आपकी exam point से important है कि cooperative credit organization में जो short term और medium term है वो कितने टायर पर होता है और long term जो है वो कितने टायर पर काम करता है ठीक है cooperative credit यह ऐसा लिखो आ जाता है primary cooperative primary agriculture cooperative credit society कितने टायर पर best है तो three टायर पर है तो यहाँ पर बात करेंगे हम cooperative credit organization ठीक है तो cooperative credit organizations को दो पार्ट में divide किया गया एक होता है short term and medium term loan फिर दुसरा आता है अपना long term loan दुसरा आजाएगा long term loan ठीक है अब यह जो होता है three time होता है Three time होता है मतलब यह तीनी step में complete होगا और यह जो होता है हमारा two time होता है मतलब two step में complete होगा clear है तो यहाँ पर three time में पहले व आएगा हमारा state level पे ठीक है फिर आएगा हमारा डिस्टिक लेवल पे और फिर आएगा हमारा विलेज लेवल पे यह 3 टायर हो गया 3 टायर मतलब कि 3 लेवल पे यह काम करेगा स्टेट लेवल डिस्टिक लेवल और विलेज लेवल तो यहां पर short term और medium term loan की बात हो रही तो state level पर short term और medium term loan कौन देगा तो state cooperative bank कौन देगा state cooperative bank जो है वो state level पर short term और low term loan देगी ठीक है फिर बात आती है district level पर district level पर कौन देगी district cooperative bank district cooperative bank या central cooperative bank को चैट सेंटल कोपरेटिव बेंक ठीक है फीर व्लेज्ट लेवल पर बात करेता है तो व्लेज्ट लेवल पर प्राइमेरी एकaréकुकर्ट्ट्ट्रको घ्रेस्ट जाता है ठीक है फाहि मेरी ऐग्रीकलसर केक्रेटिडित सोससाइटी यह लेद्टी और इसी फे कुशिंद फूचे जाता हैं कि प्राइमेरी ऐग्रीकलसर क्रेज़तिड कुछ जाता है और दूसरा दिया जाएगा हमारा district level पर तो इस्टेट लेवल पर दिया जाता है central land development bank central land development bank के दोर दिया जाता है और हमारा district इस्टिक लेवल पर दिया जाएगा primary land development bank के दोर दिया जाएगा clear है तो यहां से question सही बनेगा कि primary agriculture credit cooperative society जो है वो तरी टायर सिस्टम के अंदर आती है और short term और long term loan इसके दोर दिया जाता है और village level पर दिया जाता है long term loan जो है तो टायर सिस्टम के अंदर आता है state के अंदर central level पर देता है और डिस्टिक अंदर primary land development bank जो है वो loan देता है अब यहां पर बात आती है land development bank की ठीक है land development bank land development bank की बात हो लिए अभी हमने आप जिक्र किया कि central level development bank और primary land development bank जो है long term loan देगी state level पर दिस्टिक लेवल पर तो land development bank कब और कैसे बना इसके थोड़े सी हम study कर लेते हैं तो जो land development bank है इसमें सबसे पहले जो है first जो मोर्टर केज बिंग बना था मोर्टर केज बिंग फर्स्ट मोर्टर केज बिंग कहां बना था यह कब बना था तो यह 1920 में बना था क्लियर है 1920 में बना था कहां बना था यह बनेगा आपका जंग पंजाब में पंजाब के अंदर बनाय गा था जंग पंजाब में 1920 में first मोर्टर केज बिंग बना था बट जब यह बना था इस बिंग को हम real establishment नहीं मानते हैं land development bank का तो इसका जो actual में land development bank का actual में जो establishment हुआ था ठीक है actual जो establishment होता है या real establishment हुआ था वो 1929 में हुआ था 1929 में क्या है 1929 में हुआ था 1929 में क्या बना था यहां पर सेंट्रल लेंड मोर्टर केज बेंग यह बनी थी 1929 में सेंट्रल लेंड मोर्टर केज बेंग कहां बनी थी तो यह बनी थी हमारी मद्राज में मद्राज स्टेट में clear और इसी से land development bank का actual establishment माना जाता है कि land development bank का actual establishment का बना था 1929 में central land mortgage bank जो मद्राज में established होती यह established क्यों की गई थी कि कि जो स्टेट के अंदर primary land development bank जो काम करती है उसकी coordination और जो debender होते हैं जो REIN लेते हैं उनके जो centralized, उसके issue को centralized करने के लिए central land mortgage bank को established किया था ठीक है जो भी issue थे state level में जो bank के काम करती है जो debenders होते हैं उनके जो issues थे उनको centralized करने के लिए central land mortgage bank मदरा स्टेट में established की थी 1929 में ठीक है फिर हुआ क्या थर्ड थर्ड जो है five year plan थर्ड क्या था five year plan शुरू हुआ थर्ड five year plan बने तो 1961 में शुरू हुआ ठीक है 1961 से शुरू हुआ थर्ड five year plan जब थर्ड five year plan शुरू हुआ तो इस central जो land mortgage bank का जो नाम था यह नाम जो है यहां पर change हुआ ठीक है नाम जो है इसका चेंज हुआ नाम चेंज हो के क्या रख दिया इसका land development bank कर दिया गया कब जब थर्ड five year plan शुरू हुआ थर्ड five year plan की बात करें तो 1961 से शुरू हुआ था 1961 से 1965-66 तक चला था तब इसका नाम central land mortgage bank से चेंज करके land development bank रख दिया गया जब इसका नाम land development bank रखा तो इसमें कुछ और functioning या और facilities एड कर गई किसके लिए कि farmer जो है अपने agriculture के development के लिए credit ले सकता है मतलब यहाँ पर क्या हुआ इसने facility provide की क्या credit की credit की for agriculture development agriculture development के लिए credit की facility provide की farmers के लिए अब यह कौन सा loan देता है ठीक है land development पर कौन सा loan देता है तो यह long term loan provide करता है long term loan प्रवाइड करता है long term loan जो एक किस चीज के लिए देता है long term loan देता है कि इसका farmer का old debt पूराना जो रिन उसको चुकाने के लिए ठीक है या improvement of agriculture land improvement of agriculture land बुमी सुधार करने के लिए या irrigation equipment या irrigation equipment पर्चिस करने के लिए और विजिस अटेक्टर पर्चिस करने के लिए construction of farm building उसके लिए जो long term loan देता है कौन land development bank तो यहां से question यह बनता है कि land development bank जो है किस तरह के का loan provide करता है तो है long term loan provide करवाता है यह question यहां पर IMP बनता है कि long term loan provide करता है कौन तो land development bank जो है long term loan provide करता है clear है यहां से question बनता है तो land development bank कैसे बना यह पूरी कहानी हमने यहां से समझ लें clear है अब हम बात करेंगे market के ठीक है कि market होता क्या है market कितने types के होते है market के अंदर perfect market क्या होता है market के अंदर agencies की बात होती है कि agencies कोन-कोन सी काम्स करती है कचा आरतिया पकार आरतिया यह सारी चीजे और market के function या services क्या होती है ये सारी चीज़े हम discuss करेंगे जो आपके exam points है काफी IMP है ठीक है मैं detail में नहीं जा रहा हूँ detail में फिर कभी फुरसत में आपको काफी detail में पूर economics पड़ा दी जाएगी अभी आप जो आपका सिलेवास है वसी point of view से हम सारी चीज़े cover कर रहा है clear है अब हम बात करेंगे market की ठीक है market market जो word है वो latin word से लिया हुआ है market जो word किसे लिया गया है latin word marketer से लिया गया है marketer से लिया गया latin word marketer से means क्या होता है isか means होता है merchandise मर्चंडाइज जिसका मेन क्या होता है या प्लेस ओप ट्रेड या मैंसीदह लिखो होता है क्लियर है कप मार्केट की डेफिनिशन की बात करें तो मार्केट होने के लिए चार कंडिशन्स होनी चाहिए, मार्केट के लिए चार कंडिशन्स होनी चाहिए, पहली कंडिशन्स मार्केट में क्या होनी चाहिए, बायर और सेलर होने चाहिए, ठीक है, मार्केट के में मार्केट कब बोलेंगे जब वहां पर क्या हो, बायर और सेलर हो, दुसरा बायर और स सेलर के बीच में क्या होना चाहिए परफेक्ट रिलेशन होना चाहिए मुचल अंडेस्टैनिंग होने चाहिए ठीक है प्राइस का पर्फेक्ट नॉलेज होना चीए बायर और सेलों को फॉर्थ होना चीए उनके बीच में क्या होना चीए ओनर्शिप चेंज होना चीए यह चार कंडिशन्स होनी चीए तब यूँ उसको मार्केट बोलेंगे ठीक है अगर मान लो कोई इस्ताने वहां पर एक बाय अजित होगी तो उसको हम बोलेंगे मुचल अनस्ट निया क然 चीए पिर प्राइच का क्या होते हैं को दोनों को प्राइज का नोरेज होना चीए तिसरा है ऊना चीए ओनर्शिप कैसे चेंज होगी मंहीं लो यह मार्कर है मैं दोकान पे गया मैं इसको पैसे दी को मार्कर ल वहीं डिसकस करेंगों on the basis of competition on the basis of competition जो है market blow type का होता है पहला होता है perfect दूसरा imperfect तो हम पहले perfect market की बात करते है perfect market और imperfect market होता है तो पहले मैं perfect market की बात करूँगा perfect market क्या होता है perfect market के लिए condition है कि यहाँ पर large number of buyer or seller होना चाहिए क्या और चाहिए last number of buyer or seller होना चाहिए last number of buyer or seller होना चाहिए पहली conditions ठीके example भी दूँगा बहुत अच्य example इससे आप सारी ची समझ चाहो last number of buyer or seller होना चाहिए ठीके जो produce ए जो produce ए प्रोड़ीस आफ प्रोड़क्शन वो क्या होना चाहिए होमोजीनिस होना चाहिए होँगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो होमोजीने सेंव होना चूल्ण है और नो लीगल रिस्टिक्शन नहीं होना चीह बाहर और सेलर पर कोई रोग लिगल रिजिक्शन नहीं होना चीह उसको मों बोलेंगे परफेक्ट मार्किट अब मैं एक्जामपल आपको देता हूं परफेक्ट का ठीक है इसको आपको लिखना नहींए जूस् मज़ना है अब आ अगर हम MP में है AMP में इंदूर की बात करेंगे और इंदूर में में बात करता हूं नावलटी की इस जो कहा है राजवाडा में अदर जो वो एक perfect market का perfect example है कैसे बताता हूँ राजबड़ा के अंदर क्या है एक novelty है ना गली है उसमें इस तरह भी बहुत सारी दुकाने है और इस तरह भी बहुत सारी दुकाने है ठीक है अब यहाँ पर मैं बात करूँ large number of buyer or seller तो यहाँ पर क्या तो बहुत सारे इस होना चाहिए तो novelty के anदर आप कभी गई होगे तो सारी दुकाने almost यहाँ पर क्या मिलेगी आपको mobile की मिलेगी सारी दुकाने क्या मिलेगी अपको mobile या उसके accessories से related QUMAN ठीक हैчи है electronics तो यहाँ पर क्या है mobile है सब के पास mobile है अब सब के पास mobile है ठीक है सारा मुझे उस price का knowledge है और दुकानदार को भी knowledge है ठीक है तो price का perfect knowledge होतना है by our seller दोनों को फिर no legal restriction मतलब no legal restriction का मतलब है कि यहाँ पर governments का कोई rules regulation नहीं चलता ठीक है governments का कोई rules regulation नहीं चलता मतलब कि आप अगर novelty में जाके कोई दुकान डालना चाहते है तो उसके लिए आपको government से कोई permission नहीं लेनी पड़ी कि government से कोई license नहीं लेना पड़ेगा ठीक है ठीक है आपको government के अंदर काम नहीं करना पड़ेगा तो यह no restriction तो यह सारी चीज़ मार्केट की बात करते हैं तो इन पर्फेक्ट मार्केट जो है वो चार टाइप का होता है इन पर्फेक्ट मार्केट मतलब क्या होगे जहां पर यह चारो rules जो इन पर्फेक्ट के अंदर हमने पड़े हैं वो follow नहीं होते हूँ क्या हो जाएगे इन पर्फेक्ट मार्केट के है वो चार टाइप का है ठीक है पहला हम बात कर रहे हैं यहाँ पर मोनोपोली पहला बात कर रहे हैं मोनोपोली मोनोपोली का मतलब है यहाँ पर क्या होगा एक सेलर होगा मोनोपोली मतलब वन सेलर होगा ठीक है क्या होगा एक ही सेलर होगा जब एक ही seller होता है, monopoly होता है तो वहाँ पर क्या करता है? मनमानी करता है, मनमानी का मतलब price अपने इसाफ से decide करता है, price का discrimination हो जाता है, clear है? किसी product की मानलो, आप किसी ऐसे area में चलेगे, वहाँ पर एक ही किराना की shop है, तो वहाँ पर आपको मानलो, को याप सकर लेने जा रहे हैं, तो आप 40-50 रुपे किलो में भी देगा, तो आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि उसको मालूम है, कि मैं इस area में अकेला हूँ बेचने वाला, clear है? तो यहाँ पर उसको बोलते, monopoly मतलब वो अपनी मनमानी करेगा, price अपने इसाब से decide करेगा, ठीक है, monopoly, अब इसी में हम बात कर लेते हैं, monopsoni, जब यहाँ पर ace लग जाएगा, P के बाद P और O के बीच पर यहाँ, monopoly था monopsoni हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one buyer, केवल एक ही buyer है, clear है? deputy copyいき, give one, मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर, दो seller है, ठीक है, और जब यहाँ पर क्या हो जाएगा, tube soni लगाओगे, आपर यह हो जाएगा, यहाँ पर, दो buyer, ठीक है, थार्ड बन हमारा हो जाएगा, oligopoly, oligopoly का कि मतलब हो जाएगा, यहाँ फ्यू a few ship угler और क्या हो जाएगा ओलीघोंतार कि ओलीठो BL sinドン का मतलब हो जाएगाए के पास फी ओ भाईอएं क्लियर हैं रहें बट समझनां सुम्धेया होता है ओलीकोंप खुलीठोफी एंडर बाइय का डिफरेंस हैं ध्याद रखना जहां ऐसे इंडर नहीं हें हैं जोında काँ एभे वाणिधा में पर शार्या चाला तो थे बाईहां के आंकना काई हैर यहां पर भी आज़ा है तो हुद्षे कि इसमझ में आगे हैं कि मॉनगोपाउली मतली दो सेलर ट्यॉप फैंए होन भोकी जो अपसोनी मतलब दो बायर होंगे, ओलिक अपसोनी मतलब फ्यू बायर होंगे, मॉनो पोलिस्टिक में क्या होता है, मैंनी प्रोडूसर होते हैं, मैंनी प्रोडूसर होते हैं, ठीक है, यहां पर मैंनी प्रोडूसर होते हैं, प्रोड़क्ट जो है डिफ्रेंशियर्ट होते हैं डिफ्रेंशियर्ट मतलब कि यहां पर क्या होगा जो प्रोड़क्ट होगा वो अलग-अलग होगा यहां पर दियान रखना है यहां पर क्या होगा यहां प्रोड़क्ट जो है मानलो मैंने for example लेता हूं मतलब क्या होगा यह पर ओनर जो है कि कि अधी से क्या होगी आ है या पर मोन नुब उच्ट THOMуля & US की क्या होगी रखना कि सब्सक्राइब ऄगर ओनुड-पर फिर मोनो पोल्ल्य होगी क्या है मतलब क्या हो गया है कि है product differential मतलब की यहां पर चार दुकान है ठीक है यहां पर one two three or four चारी दुकाने है तो यहां पर क्या होगा यहां पर माल लो कोई अलग product है यहां पर mobile मिलता है clear है यहां पर mobile मिलता है यहां पर किराना मिलता है ठीक है यहां पर और ले रो यहां पर fertilizer मिलता है ठीक है और यहां पर मालो इंसेक्टिसाइड मिलता है तो यहां पर सिब मुबाइल एक ही शोप है किराना है फर्टिलाइजर है इंसेक्टिसाइड है मतलब यहां पर प्रोडुशर तो आपके पास तो इन ही हो गए मुबाइल भी है किराना भी है फर्टिलाइजर भी है और इंसेक्टिसाइड पर ये मुबाइल वाला अपने आप में क्या है अपने आप में क्या है ये मोनोपोली है ये किराना वाला अपने आप में क्या है मोनोपोली है और ये इंसेक्टर अपने आप में क्या है मोनोपोली है मतलब ये अपनी मनमानी कर सकता है ये अपनी मनमानी कर सकता है ये अपनी म पिएच ओनर जो होता है या एच के लिए यहाँ पे क्या होती है? मोनोपॉली शे होती है वह best बैब याज की रहना वाला फोटिलाजर इस अलग-अलग है प्रोडुक्स अपके पास तो यहाँ पर वो अपनी मोनोपॉली उस लहत ecc monopolistic बोलते हैं clear है यहां से questions बनते हैं इसको अच्छे से पढ़ लेना कि monopoly में कितने seller buyer होते हैं यह question आता है और यह monopolistic वाला conceptual generally समझ में नहीं आता है clear है अब हम बात करेंगे market के functions की या services की कि market में क्या services मिलती है या क्या services हमें provide करवाता है market अब हम बात करेंगे market function की market function या इसको market function या service भी बोलते है market services या market function तो यहाँ पर हम बात करें market functions या services होती है इसको मैं तीन पार्ट में divide किया जाता है तीन पार्ट में divide किया गाए पहला है primary function पहला क्या है primary function second जो है वो है secondary secondary function और थर्ड जो क्या है हमारा tertiary function tertiary function ठीक है primary, secondary, tertiary जो market function इसको तीन पार्ट में डिवाइड गया है और यह थोंसन के according है थोंसन ने primary function, secondary function और traditional function में डिवाइड किया था market function functions को sorry तो यह primary में क्या आता है primary में आता है सबसे पिला यहाँ पर हम क्या करते assemble करते है ठीक है assembling मतलब मानलों मैं एक वेफार ही हूँ तो मैं क्या करूँगा मुझे गहुच लेना है करीटना है मैं क्या करूँगा अलग-अलग logo से क्या करूँगा सबसे क्यहुच क्या करूँगा collect कर लोगा मतलब उसको assemble कर लोगा एक जगा पर है ना में मंडी के अंदर क्या करूंगा मैंने इसकी यहां पर भी बोली लगाई यहां पर बोली लगाई सब जगा से क्या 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 मैंने एक जगा एसेंबल कर लिया है इकटा कर लिया ठीक है फिर मैंने उसको किया कि प्रोसेसिंग की प्रोसेसिंग आ जाएगा और थड़ा जाएगा डिस्टिविशन थड़ के आ जाएगा डिस्टिविशन मैंने क्या क्या उसका डिस्टिविशन कर दिया तो primary function क्या होगा assembling करना processing करना और distribution करना ये primary function है ठीक है यह assembling की जगा procurement कर दिया प्रोसेस कर लिया डिस्टिविशन कर लिया पर उसे फिल और भी सारी चीज़े होगी क्या होगी packaging packaging होगी transportation भी होता है ठीक है प्रेकेजिंग करके अब टांस्पोर्ट करोगे बाहर फिर storage भी होता है storage and warehouse storage and warehouse फिर क्या होगा grading भी होती है ठीक है grading and instantization फिर quality control quality control ये भी होता है फिर risk taking risk भी रहती है भाई कई खराब हो जाए है या कई टास्पोर्ट में आप जा रहे हो ट्रक कल टीखा जाए वो सारी रिस्क है फिर क्या होता है finance finance ये सबसे most important factor है most IMP factor याद रखना ठीक है finance के बाद आ जाएगा buying and selling buying and selling आ जाएगा फिर क्या जाएगा हमारा price determination price determination फिर आजाएगा demand creation और फिर आजाएगा हमारा dissemination of market information इंफोर्मेशन मार्केट में information को फेलाना तो यह सारे जो function है यह अपने secondary function के अनल आते हैं अब टर्सरी functions की बात कर लाते हैं टर्सरी function में क्या आजाएगा तर्सरी function में आजाएगा insurance ठीक आजाएगा banking जाएगा banking तिसरा आजाएगा communication तिसरा कम्मुनिकेशन और चोटा आजाएगा supply of energy supply of energy मतलब electricity यह आजाएगा तो यह market के function है यहां रटना यह finance जो है हम कभी भी यह question आएगा हमें क्या लगएगा finance जो है banking insurance इनके साथ आना चाहिए finance जो है हम treasury function में लिख देंगे तो आपको अच्छे से याद करना है कि कौन किसका पार्ट है secondary function के अंदर आता है finance or financial most important function है clear most important function इसी को कह गया है तो यह market के function होगे इसमें कुछ नहीं समझने इसके बारे में market के अंदर जो agencies है ना जिसके बारे में मैंने बताया अभी कि कच्छा आड़तिया पका आड़तिया ठीक है और मिडिल मेंस होते हैं brokers होते हैं इन सब के बारे में थोड़ा सा discussion करेंगे यहां से question बन सकता है clear ठीक है तो market agencies market agencies या functionaries भी बोलते हैं इसको market agencies या market functionaries जो market के अंदर marketing जब आप जाओगे मार्केट के में तो आप यह functions यहां पर काम करते हैं ठीक है तो market functions इसमें सबसे पहला आता है अपना middle merchantυ middleman merchant middleman merchant middleman merchant middleman merchant middleman सबसे पहला आता है आपका wholesaler चार आते हैं उसमें सबसे पहले में बात करूँगा wholesale की इसके अंदर सबसे पहले तो होलसेलर, होलसेलर क्या काम करता है, लार्ज कॉंटिटी में फूर्ट ग्रेंड को पर्चेस करता है, ठीक है, होलसेलर का क्या करेगा, लार्ज कॉंटिटी में, वो क्या करा, पुरे-पुरे गोदाम भर लेगा, तो होलसेलर होता है, ठीक है, लार्ज कॉंटिटी में, फिर होत करेगा wholesaler से खरीदेगा और small quantity में consumer को बेचेगा ठीक है तीसरा होता है अपना itinerrant merchant या itinerruck traders itinerant traders होते हैं वो क्या होते हैं गूमनतू मतलब कि यहां पे विलेजों में गाउं गाऊं में जाते रहते हैं वो गाउं काऊं में जाते हैं और वहां से क्या करते हैं डायक्ट फार्मर से purchase कर लेते हैं जो उनको चाहिए रहता है तो उनको itinerant traders मतलब क्या हो गया है यह गुमंतो जैसे आप जिसे आपने कहीं देखा होगा अगर आप इखा होगा अगर भी फर्मर IS बेग्ग्राउंDY से हैं घाउंने से बिलोंग करते हैं तो आपने घाउं जो है खरिदता है तो उसको इंटेनरेंट ट्रेडर्स बोलते हैं चोथा जो हमारा है वो है क्या है विलेज मर्चेंट विलेज विलेज मर्चेंट जो होता है वो क्या होता है विलेज के अंदर ही एक छोटा सा सेटप बनाता है अपना ठीक है विलेज के अंदर ही या विलेज का अंदर जो रेने वाला गाउं का भी हो सकता है या भार का कोई है जो विलेज के अंदर आके गाउं के अंदर आके अपना एक उसका जो production होगा तो उसको क्या करेगा purchase कर लेगा खरीद लेगा या फिर उन farmers से खरीदेगा जो farmers market तक नहीं ले जा पाते हैं या market तक नहीं पहुचा पाते हैं अपने produce को तो उनसे ये purchase करता है तो यह आते हैं अपने merchant middleman के अंडर कमिशन एजेंट बोलते हैं जिसको सबसे पहले दोवाता अँपना या करता है किया करता है यह एडवांस में farmer को पेशा देता है, advance में farmer को पेशा देता है, किस condition पे, कि जब भी आपका produce होगा, पेदा होगा, जब production आएगा, तो आप मेरे थुरू बेचेंगे, ठीक है, मेरे थुरू बेचेंगे, माल लो मैं एक agent, मैं कचा रगते हूँ, मैंने farmers को पेशा दिया, कि आप farming करो, जब उसका production आजाएगा, तो मेरे पास आएगा, कि यहां मुझे अपना, जो माल है, या जो गहूँ है, वो बेचना है, तो मैं उसका गहूँ बिचगवाऊँगा, तो वहां से भी मुझे commission मिलेगा, दूसरी चीज़, जब यह कच्चा रगते हैं, फार्मर्स को advance में पेशा देता है, तो उसका normal trades से जादा interest charge करता है, जैसे माललो 1% चल रहा है, तो वो 2% charge करेगा, उस पेसे का, यह कच्चा रगते हैं, नमबर 2 हता है, पकार्तिया, पकार्तिया, जो हता है, अब पकार्तिया जो हता है, तो एक तरीका क्या होता है, trader होता है, या उन बिहाब आफ टेडर, मतल करती है वो क्या करती है इंटेडर्स को हायर करती है ठीक है इंटेडर्स को हायर करती है और इनको क्या करती है इनको बोला जाता है कि आप इस प्राइस के अंदर ठीक है एक पर्टिकुलर प्राइस के अंदर आप स्पेसिफिक कमोडिटी को पर्चेस करो मतलब क्या रहता है य यह जो रहते हैं यह किसके लिए जाते हैं specific commodity को purchase करने के लिए ठीक है एक given price के अंदर given price के अंदर ठीक है given price के अंदर specific commodity को purchase करने के लिए यह trader जो है यह traders काम करते हैं क्योंति के प्राइस के अंदर पर्चास करने के लिए इसके अंदर तीसरा आता है उपनाल और आता है वह प्रोकर का का मुआ यह buyer और seller को एक जगा एक platform पे लाता है ठीक है जैसे मानलो मुझे कोई property खरीद नहीं है तो मैं का जाओंगा ब्रोकर के प्रोकर के जाओंगा बाई मुझे कोई property दिखा तो मुझे इसको क्या मिलता है टीक है इसको इसको जो कमिशन मिलता है इसको ब्रोकेज जो किसी प्रोटट के साथ कोई रिलेशन नहीं होता है इसका पितना ही काम कर बाइर Mr. को एक प्लेट्फार्म पे ले आता है जहाँ वह नीजोशिएशन करते हैं बस उसके जाथ will होंगростिम्स में रहते हैं तो इश्र्टीन Украї która करें बिदा मिले हुए था आपना पुछ thrive process Continue मेर्व तो यह सिधा सा मैं आपको बताता हूं मन्डी है माल लो यह आपकी मंडी है ठीक है मंडी में आप जाते हो गहूं लेके माल लो आपने मंडी में का गए यह आप गहूं लेके गए ठीक है वीट लेके गए मंडी के अंदर तो मंडी के अंदर वीट लेके गए तो महां आपने वीट का क्या होगा क्या होगा बोली लगी कि तो तोल करने वाला चो होता है तुलाइक करने वाला उसको वेंग में बोलते हैं तुआ जाएगा वेंग में होता है वह आ जाएगा ठीक है वह करने के बाद आपका क्यों कहा जाएगा प्रोसेस होने के लिए जाएगा मतलब का होगा ग्रेडिंग करने के लिए जाएगा तो वहाँ पर क्या होता है जो है ग्रेडर होते है ठीक ग्रेडर होने के बाद कहा जाएगा ट्रांसप वोड एजंसी होती है और होती है केragen लोगा क्या हो जाएगा यहां पर हाँ sa h規र कॉम्मूनीकेशन अजर सी होती है कम्मुनिकेशन एजेंसी होती है, एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी होती है, ठीक है? तो आप जब मंडी जाते हो, तो आप पो आपको यह सारी है अपको मिलते हैं ऑक्ष्maar जो बोली लगाता है हैमाल मिलता है वह मिलता है टर्सपोर आजन सी मिलता पर अपको एजन सी मिलेगी तो यह सारे अन्दर आते हैं थे हमारा मार्किट ग手 सिस अप्र एस पृड़िट बसता आपका कम हो जाएगा और कुछ डिटेल है वो आपको नोर्स में मिल जाएगी जो उसको समझाने का कुछ है ही नहीं उसके अंदर वो सारी चीज़ आपको नोर्स के अंदर मिल जाएगी ठीक है जो समझाने की चीज़े हैं on demand और उसके उपर क्या question मलेंगे उसके बारे में बात करूंगा demand क्या होता है मैं general sense में बात करूँ तो demand क्या होता है किसी वस्तू को खरितने की इच्छा ठीक है willingness to buy any commodity किसी commodity को किसी वस्तू को खरितने की जो इच्छा होती है उसका हम डिमांड केते है, जनरल सेंस में, पर एकोनोमिक के सेंस में डिमांड कब होगी, कुछ कंडिशन है, जब वो फॉलो होगी, तभी हम डिमांड बोलेंगे, मतलब कि वेरियस कॉंटिटी, और वेरियस कॉंटिटी और गूर्स, ठीक है, डेट वुड बी एक अंजूबर विलिंग वान टू पर्चेस, या एबिलिटी टू पर्चेस, उसमें क्या शम्ता होनी चाहिए, उस पर्चेस को खरीदने की, तो उसके रिए तीन कंडिशन है, पहली कंडिशन क्या है, विलिंगनेस टू बाई, ठीक है, खरीदने की इच्छा होनी चाहिए, पहली चाहिए दूसरी ability to buy ability to buy मतलब खरिदने की शमता भी होनी चाहिए तीसरी क्या है certain time एक निश्य समय भी होना चाहिए ये तीन condition होगी तभी हम उसको demand बोलेंगे अधरवाईस हम उसको demand नहीं बोलेंगे clear है, मानलो कोई consumer है किसी वस्तू को खरिदने की इच्छा रखता है उसको खरिदने की शमता भी रखता है और उसके पाथ एक निश्य समय भी है तो उसको हम क्या बोलेंगे demand, clear है ये definition मैंने इंदी में बोली अगर कोई consumer कोई ग्राग है किसी वस्तू को खरिदने की इच्छा रखता है उसको खरिदने की शमता उसके अंदर हो और उसके पास गया एक निश्य समय है उसको खरिदने का तो हम उसको demand बोलेंगे for example मानलो कि मुझे ice cream खाना है, ठीक है? ice cream खाना है पर मेरी इच्छा है ice cream खाने की ठीक है? मेरे able भी हूँ ice cream खाने के लिए मेरे पास शमता भी है, पैसा भी है बट मेरे पास time नहीं है clear है? time नहीं है तो मैं इसको demand नहीं बोलूँआ मैंने क्या बोला general sense में कि कि इससी वस्तू को खरिदने की इच्छा demand होती है तो ice cream को मेरी खरिदने की इच्छा है तो general sense में to demand बोल दिया पर econom city sense में demand नहीं बोलेंगे क्योंगि यहां पर मेरे पास खरिदने की इच्छा है जमता भी है ди my पर पैस स्वरेश भी है कि डिग्रियों ओफ कि इलास्टीसीटी ओफ टिमांड को हम तो मैं और सम्छा देता हूं लॉब दिमांड क्या बोलता है। ठीक है मालों यहां पर 1,2,3,4,5 यह क्या है हमारी प्राइस है यहां पर 1,2,3,4,5 यह क्या है हमारी क्वांटिटी आउट्पुट यहां क्वांटिटी कमोडिटी है ठीक है कोई कमोडिटी है तो law of demand क्या बोलता है law of demand क्या बोलता है कि price के बढ़ने पर demand घड़ जाती है और price के घड़ने पर demand बढ़ जाती है मान भो price यहां पर कितनी ठी? तीन रुपnd थी प्राइस यहां पर 3 रुपटी थी तब आपने कितनी कमोडिटी खरीदी? पांच कमोडिटी खरीदी लेकिन price बढ़कर कितनी होगी पांच तो आप कितनी होगे? तीन खरीद होगे इसको बोलते है law of demand clear है जब price 3 थी तो अपने 5 करी दी जब price 5 होगे तो अपने 3 करी दी ठीक है तो price के बढ़ने पर demand कम होगी price के कटने पर demand बढ़ गई इसी को बहुते है law of demand अब यहाँ पर कुछ important आता है degree of velocity of demand degree of velocity of demand यहाँ से question बनता ही बनता है तो सबसे पहले हम बात करेंगे degree of velocity of demand में perfectly in elastic demand perfectly in elastic demand perfectly in elastic demand को completely भी बोलते हैं इसकी जगा completely भी लिखावा सकता है completely ठीक है perfectly की जगा completely in elastic demand भी लिखावा सकता है होता क्या है कि price में कोई भी change हो मतलब किसी वस्तु की कि मतलों में कितना भी change हो जाए आप जो है उसकी जो खरिदने की शमता है या उसकी जो quantity per demand rate है वो उतनी ही रहेगी उसमें कोई change नहीं होगा उसको हम बोलते हैं inelastic perfectly inelastic demand याद रखने का तरीका भी बताऊँगा अभी प मतलब कि any change in price ठीक है क्या होगा एनी चेंज इन प्राइस एनी चेंज इन प्राइस प्राइस में कोई भी change हो जाए ठीक है कितना भी change हो जाए बट आपकी quantity demanded क्या होगी जो आपकी quantity demanded है वो same रहेगी quantity demanded क्या रहेगी आपकी same रहेगी एप constant रहेगी ग्राप से समझ लीजे ठीक है यहाँ पर y-axis है यहाँ पर आपकी price one two three and four यहाँ पर one हो गया two three and four यह आपकी क्या होगी quantity demanded हो गई ठीक है quantity demanded हो गए तो यहां पर क्या हो रहा कि price में कोई भी change हो जाए ठीक है मानलो पहले price कितनी थी 2 रुपे आपने तब 2 रुपे price की तब आपने कितनी पर purchase की तीन quantity purchase की ठीक है price बढ़के कितनी होगी 3 रुपे तो आपने फिर भी 3 रुपे की मतलब क्याँ यह बी कि price में कितना भी के हो जाया प्राइस पहले 29 तब 21 परault रुप अपने 3 पर्छेस की price में कितना भी चेंज हो जा कि कॉन्ठिटी तैम रही मतलब आपने 2 रुपे था तब भी perfectly inelastic में बनता है अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि यह जब quantity जो हमारी जो है demanded वो change नहीं हो रही है तो यहाँ पर EP क्या होगा elasticity or production क्या होगा वो zero हो जाएगा और यही पूछा जाता है कि EP zero कब होता है तो perfectly inelastic demand में होता है यह याद नहीं रह पाता है तो हमें बताऊँगा कि इस तरीके से आपको इसको याद रखना है अगर समझ में आगया हो तो याद रह जाएगा ठीक है बट फिर भी अगर याद नहीं होता है तो मैं लाशन बताऊँगा इसको याद कैसे रखना है इसका simple सा थोड़ा सा एक तरीका है इससे आप इसको अच्छे से याद रख पाएंगे clear है यह तो हमने क्या देखा perfectly inelastic अब दूसरा हम देखेंगे क्या perfectly elastic perfectly elastic demand ठीक है perfectly elastic demand इसमें क्या होता है अगर हम price में थोड़ा सा मतलब slightly अगर changes आता है price में थोड़ा सा changes आता है तो आपकी जो quantity demanded है वो zero की तरफ move करना है start कर देती क्या fall to zero, zero की तरफ गिरती है तो क्या करोगे आप उस present level पे large, infinitely large quantity purchase करोगे मतलब यहाँ जाएगा slightly change in price slightly change in price तो आपकी जो quantity demanded है वो fall to zero fall to zero तो एट प्रेजेंट लेवल एट प्रेजेंट लेवल आप क्या करोगे infinitely large quantity क्या करोगे purchase करोगे quantity purchase ग्राप सा समझ लीजे ठीक है ग्राप सा समझ जीए आपको clearly समझ में आ जागा क्या है यह आपे यह y-axis यह x-axis ठीक है यहां पर one two three and four one two three and four यह price है आपका यह और यहां पर क्या पर quantity demanded है क्या बोला रहा है कि price में slightly change आ जा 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 है तो आपकी quantity जो जिरो की तरह फाल करती है ठीक है अपने बात बात करता हूं यहां पर कि अगर यहां पर वही हो रहा कि आपके quantity जो पहले दो थी आनवे आपके price क्या थी यहां पर 200 रुपे थी तब आपके quantity कितनी थी दो ठीक है दो ही थी थी की आपके प्राइज में पहले परइस किऌह प्राइस किब्यान कि यह अपके प्राइज में पहले अपने देर्ट थी दो आप कंटिदिती लेकिन ек impress में थोड़ा सा चैंग्ड है यह पे लाअर्ज पारइस कर ले तो क्या होगा यहां पर यहां पर आंका बनेगा EP की जो value आईगी वो infinite होगी यह question आता है कि EP की value infinite कम होती है तो perfectly elastic में होती है यह question आता हो यहाँ पर जो graph बना वो क्या है horizontal है horizontal है clear है third one पर आते हैं relatively elastic या relatively elastic की बहों किलिक effectiveashing Campaign के बात करते हैं तो यहाँ क्या होता है completly last one होता है स्मौल चंज होता है प्राइस के अंदर प्राइस के अंदर स्माल चैंज होता है और लाइध चील और पर यहां वह जाएगा small change in price price के अंदर क्या हो रहा है small change हो रहा है larger change in quantity demanded quantity demanded में बहुत ज्यादा change हो गया तो आपर क्या होगा relatively elastic demand होगी कैसे होगी gram से clearly आपको समझ में आएगा यह हो गया हमारा 1, 2, 3, 4, 0 2, 3, and 4 क्या होना है कि small change in price clear है small change in price अगर यहाँ पर price आपकी कितनी है small change in price और larger change in quantity demanded आपकी price पहले मालों यहाँ पर 3 थी clear है यहाँ पर price आपकी quantity demanded कितनी थी quantity demanded आपकी कितनी थी 2 थी quantity demanded कितनी थी आपकी 2 थी ठीक है पहले price आपकी 3 थी quantity demanded 2 थी लेकिन जैसे price के होई small change in price इस प्राइस प्राइस क्या से हुआ मतलब आपने यहां पर क्या किया प्राइस हो गई आपकी दो प्राइस क्या होगी दो चेंज किया आपने तीन से होगी तो और आपकी क्वांटि क्वांटिटी डिमांडेट कितने होगी यहां पर दो से चार्ज मतलब लार्जर चेंज हु इस तरीके से बन रहा है यहाँ पे आपको e-p की value निकालना है तो करना क्या है यहाँ पे e-p की value निकालना के लिए q open p कर दीज़े e-p equal to q open p कर दीज़े quantity कितनी 4 है price कितनी 2 है तो e-p की value आपकी कितनी आ रही है e-p की value आ रही है इतनी 2 मतलब EP की वैलू यहां पर क्या है greater than 1 है ठीक है EP की वैलू क्या है यहां पर greater than 1 है और इसी को बोला जाता है luxurious condition greater than 1 है और इसी को क्या बोलते है luxurious condition luxurious condition clear है यह अपना EP की वैलू कैसे आई यहां से समझ लीजेगा small change हुआ मतलब 3 से 2 होगा quantity demand में ज़्यादा चेंद हो गया 2 से 4 हो गई तो यह grab आपका इस तरीके से बना यह formula आप लगाओगे तो यह formula इनी में लगेगा इन दोनों में नहीं लगता है यह formula यह लगाओगे तो आपको EP की value की आरी है दो आरी मतलब 1 से जज़्यादा है तो greater than 1 हो जाएगे clear है यह ध्यान रखना 1 से ज़्यादा है बट यह 1 से ज़्यादा तो है clear है यह आपकी value 1 से ज़्यादा तो है बट यह less than रहीगी infinite से यह भी ध्यान रखना क्यों infinite से कम रहेगी क्योंकि अगर infinite हो गई तो वो परफेटलि इलास्टिक हो जाएगा इसले लेज दिन इन्फानेट रहेगी fourth हम बात करते हैं relatively inelastik relatively inelastik demand relatively inelastik demand जश्क इसका opposite ले लिजए opposite मतलब क्या हो जाएगा larger large change in price क्या होगा large change in price ठीक है smaller change in quantity demanded smaller change in quantity demanded ठीक है price में ज्यादा change होगा तो small change होगा quantity demanded में इस graph से आप समझे हीजीगा ठीक है इस graph से आपको समझना है क्या होगा यहाँ पे कि large change in price पहले price आपकी 2 थी quantity demanded कितनी थी 4 थी price क्या होगई बढ़के 4 होगई price बढ़के क्या होगई 4 होगई quantity demand बढ़के क्या होगई 2 होगई तो आपका graph कुछ इस तरीके से बनेगा मतलब आप क्या होगा आपका e-p का formula 2 बटे 4 हो जाएगा मतलब e-p equal to क्या हो जाएगा 0.5 मतलब आपकी e-p की value क्या होगई less than 1 होगई यह less than 1 है but greater than 0 less than 1 होगी क्यों होगी greater than 0 से क्योंकि अगर यह 0 हो जाती है तो 0 में तो वह perfectly elastic demand हो जाएगा clear है अब last one समझ लीजिए अपना Unitary Elastic Demand Unitary Elastic Demand ठीक है last one कौन सा है Unitary Elastic Demand एक ची जो समझ लीजिए जो relatively inelastic demand था आँ यह relatively inelastic यह वाला relatively जो inelastic demand था तो जितनी भी agriculture हमारी commodity है वो सारी किस में आती है relatively inelastic में relatively inelastic में आती है relatively inelastic के अदर आती है जितनी भी agriculture commodity है सारी relatively inelastic में मतलब EP less than 1 में आती है जितने भी agriculture commodity है सारी EP less than 1 मतलब relatively inelastic में आती है question पुछा जाता है कि जो agriculture commodity है वो उसके लिए elasticity demand कितनी होगी तो EP less than 1 होगी या कौन सी होती तो relatively inelastic होती है या पे agriculture commodity के जगा पे आपको कोई crop का नाम भी दे देंगे rice, wheat, कोई सा भी तो agriculture commodity है तो उसके लिए relatively inelastic होती है तीक है याद रखना और यह necessary condition होती है necessary condition मतलब की जिवन निर्वा के लिए जो बस्तू चाहिए उसके लिए elasticity क्या होती है relatively inelastic होती है clear है unitary की बात करते है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा क्या होता है proportionate change in price equal to proportionate change in quantity demanded ठीक है price में जितना change हो रहा हुतना ही change quantity demanded में हो रहा तो वो क्या हो जाएगा unitary elastic demand हो जाएगी यहाँ graph से समझ लीजिए क्या हो जाएगा मानलो price भी कितनी है 3 और quantity demanded भी 3 है तो यहाँ unitary हो जाएगा मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगी तीन पटे तीन कटके क्या आजाएगा EP की value आजाएगी equal to 1 और equal to 1 आगे मतलब वो unitary elastic है और यह कब होती है comfort वाली condition में comfort वांट चो होती है easy living life महाँ पे यह हमारा EP equal to 1 होता है उसे को unitary elastic demand बोलते हैं तो यहाँ से question बच्चों आता है यही कि agriculture जो commodity होती है हमारी वो relatively in elastic demand के अंदर exist करती है उसकी value होती है EP less than 1 और वही necessary conditions होती है clear है अब हम बात करते हैं cost concept के ठीक है तो सबसे पहले बात करते है cost जो है वो होता क्या है COAST क्या होता है तो cost क्या होता है outlay of fund होता है जो production purpose के लिए हम use करते है ठीक है एक outlay of fund होता है outlay of fund जिसको हम क्या करते है production purpose के लिए use करते है ठीक है उसको हम क्या बोलते है cost बोलते है अब इसमें कहाता है cost आती हो सारी cost A1, cost A2, cost B, fixed cost, variable cost इन सब के बारे में थोड़ा सा discussion कर लेते हैं तो cost concept cost concept के अंदर सबसे के लिए आता है cost A1 cost A1 के अंदर कितने आते हैं? 16 items आते हैं 16 items अब 16 items सारे में आपको यहां पर करवा जेता हूं cost A1 के अंदर सबसे पहलाएगा अपना higher labor ठीक है value of higher labor जो आपने अपने फार्म पर यूज करने के लिए जो मज़ूर आपने भार से बुलवाए हैं वो दूसरा आजाएगा higher block आपने जो बेलो का यूज किया है अलाके तिसरा आजाएगा on block जो खुद के बेल थे वो यूज किये फिर आजाएगा higher machinery जो higher की थी वो फिर फिर तुम आजाएगा on machinery जो खुद की machinery यूज की वो ठीक है six में आजाएगा यहां पर value of fertilizer fertilizer ठीक है value of manure value of seed value of insecticide and pesticide ठीक है फिर आजाएगा अपना irrigation charge क्या जाएगा irrigation का जो चार्च यह वो देना पड़ेगा फिर आजाएगा आपका canal charge ठीक है नहर का जो चार्च यह वो देना है फिर आजाएगा आपको land taxes देना है ठीक है फिर आजाएगा depreciation of farm implement depreciation of farm implement 13 ओगा फिर 14 माजाएगा depreciation depreciation of farm building and machinery farm building and machinery 50 में जाएगा interest on working capital interest on working capital और 16 में हो जाएगा मारा mislinious में हो जाएगा मारा wages artesian का और repair cost आजाएगी repair of small implements तो यह 16 elements जो है cost even क्या आते है कौन कौन सी हो गई value of higher labor जो हमने बाहर से मगवाए थे value of higher block हो जाएगा on block higher machinery on machinery value of fertilizer value of manure value of seed value of seed and pesticide value of irrigation charges canal charges land taxes depreciation of farm implement depreciation of farm building and machinery interest on working capital और mislinious में वेज़ेश वेज़ेशन का वेज़ेश हो गया रोप हो गया आपकी जो रिपेर रिपेर्मेंट की जो कास्ट है cost even plus साथ में क्या जाएगा rent paid for leased land ठीक है जो जमीन आपने किस पे लिए है उस पे लिए रेंट पे लिए है लीज पे लिए है ठीक है पटाई पे लिए हुई है तो वो अगर और जोड़ देंगे तो वो क्या हो जाएगा cost even के अंदर हम जो जमीन हमने क्या लिए है साल पे लिए हुई है क्याती करने के लिए किसी दुसरे से अपने लिच पे लिए हुई है पट्टे पे लिए हुई है उसको हम क्या बोलेंगे rent paid for leased land वो अगर हम इसमें cost A में मिला देते हैं इन सब में तो cost A हो जाती है फिर बात आती है cost B की ठीक है cost B cost B में क्या हो जाएगा तो cost A आ जाएगा इसके अंदर plus क्या जाएगा cost A अब cost A sorry cost A2 इसके अंदर क्या आएगा cost A2 प्लस यह आ जाएगा imputed value of on land plus imputed value of on fixed capital यह लेंड को छोड़के fixed capital सारे बस land को छोड़ देना भूमी को छोड़के सारे capital इसके अंदर तो यह हमारा cost B1 हो जाएगी फिर बात करते है cost C की cost C के अंदर क्या हो जाएगा cost C के अंदर आ जाएगा cost B plus imputed value of family level imputed value of family level imputed value of family level तो family level की जो कास्ट है वो भी हम इसमें जोड़ देंगे तो cost यह बिजाएगी और बचो cost C को ही क्या बोला जाता है cost C को ही बोला जाता है cost of cultivation cost of cultivation बोला जाता है cost C के अंदर कितने आते हैं total 20 items ठीक है cost C को क्या बोला जाता है cost C को क्या बोला जाता है 20 items तो इससे अगर हम नेट income निकालना है तो क्या हो जाएगा यह हो जाएगा gross income में से क्या minus करो cost C या cost of cultivation मतलब seed की आप sowing से लेके harvesting तक और harvesting से लेके वापिस sowing तक जितनी भी cost है ठीक है मतलब वो cultivation भी करेंगे पहले फिर sowing करेंगे तो sowing से लेके harvesting जितनी भी cost है वो सब cost C में आती है उसको grass income से minus कर देंगे तो net income आ जाएगी ठीक है cost of production cost of production क्या होगा तो cost C को divide कर देंगे output से तो हमारा क्या हो जाएगा cost of production आ जाएगा clear है तो यह हमारा cost concept इसमें हम बात करते हैं कुछ और cost की जैसे fixed cost और variable cost यह क्या होता है यहां से question बन जाता है कि जो level of production के साथ vary नहीं करती उस cost को क्या कहते है और जो level of production के साथ vary करती है उस cost को क्या कहते है clear है थोड़ा सा बच्चों देखने में problem हो तो थोड़ा सा समझ ले न जो मैं बोल रहा हूं क्योंकि बहुत प्रोपर ली जो है clean नहीं हो पा रहा है ठीक है तो हम यह बात करते हैं फिक्स कोस्ट की है क्या fixed cost fixed cost को बच्चों overhead cost बोलते हैं यह question पूछा जाता है और यह question अक्षर पूछा गया है कि fixed cost is also known as overhead cost इसको क्या बोला जाता है overhead cost या sunk cost भी बोलते हैं ठीक है sunk cost भी बोलते है fixed cost क्या होता है यह वो cost है जो level of production के साथ change नहीं होती ठीक है मतलब it does not change with level of production मतलब production का level अगर change होता है तो fixed cost में कोई फरक नहीं पड़ेगा for example मानलो यहां पर first year जो है आपका production जो है मानलो 10 quintal हुआ second year आपका production जो है यह होगे आपका 15 quintal तो भी आपकी जो machinery की जो cost अगर वो यहां पर 200 रुपए है तो यहां पर भी 200 रुपए की कोई change नहीं आएगा clear है या फिर मैं कुछ इस तरीके से आपको समझाओ ठीक है इस तरीके से समझाओ कि मानलो यहां पर आपने cultivation जो किया था जो भी है प्लोइंग जो की थी वो आपने प्लोइंग की थी first बार में second बार में आपने प्लोइंग नहीं की लेकिन production पर कोई effect नहीं पड़ेगा तो यह जो है fix का जो है वो लेवलो प्रोड़क्शन के साथ चेंज नहीं होती यह जो है इंडारेक्ली डिपेंड करती है वोल्यम प्रोड़क्शन के साथ clear है fix card fix card के अंदर क्या आ जाता है एक तो आ जाता है land taxes अप सोचो land taxes कहां level of production के साथ land taxes से level of production के साथ अगर अब जितना बर्भर रहे हो अपने land tax यहाँ पर सुरुबार मालो एक बरा दुसरी बरा भाई बरा तो production में इसका कोई role नहीं है ठीक है production में इसका कोई role नहीं है land taxes हो गया और क्या जाएगा प्रींियूम इन्शॉरेंस यह आ यह जाएगा ठीक है लेंट टेक्सिस आ गया प्रींड स्यज्वेंस आ गया और याaking आपका एन्वं हायर लेबर जो आपके साना हायर लेबल है वो इसके अंदर आ जाएगे क्ले रहें तरह फिक्स कोस के अंदर आतें यह Four को सिके अंदर आते हैं फिर आप आए जाएगा क्या investment já के interest of investment of capital क्या जाएगा interest of capital इसके अंदर आजाएगा ठीक है competition management का जो खर्चा है ओ आ जाएगा cities management आजाएगा ठेक है फैमिली लेवर आ जाएगा तो यहां पर ध्यान रखना कि यह जो मेरे तीन बता हैं यह जो है नौन केस्ट यह कुन से हैं नौन केस्ट नौन केस्ट नौन केस्ट रिसॉर्सेश नौन केस्ट है इसमें पेसा देने की जुटरत नहीं है मंदब इंट्रेस केपिटल का मतल्ब यहां पर डिफ्रिशेशन हो रहा है पर क्रोप मैंजमन सब्सक्रास का कैसे मैंनेज करें यहां पर का हैं यहां पर को पैसा पर यहां के लिए और हर लेबर हे उनके लिए देना पड़ेगा clear है? दूसरी कोस्ट के हम बात करते हैं, variable cost, variable वेरियबल कोस्ट को इस्पेशियल कोस्ट भी कहते है ठीक है इसको प्राइम कोस्ट भी कहते है डायरेट कोस्ट भी कहते है इस्पेशल कोस्ट प्राइम कोस्ट डायरेक कोस्ट भी इसको कहा जाता है ठीक है अग इसमें होता क्या है change with the level of production change with the level of production यह production लेवल अपके साथ change होती है मतलब higher the production मतलब क्या होगा यहां पर अगर higher the production it means the higher the production means हो जाएगा the cost of variable the variable cost will be higher मतलब higher the production मतलब क्या होगा variable cost भी क्या होगी higher होगी it will be higher variable cost will be higher higher the production मतलब variable cost will be higher अगर higher production है तो variable cost भी क्या होगी higher होगी तो यह change होती ही level of production के साथ यह directly related होती है volume of production के साथ याद रखना यह directly जो variable cost होती ही directly related होती वह जो अब प्रोडोटक्शन के साथ आपको सारी चीज़एं नौर्स में डिटल में मिल जाएगी इक्लिर है तो यहाद रखना कि गर्ले ब्लेबल कास्ट होती है वह प्रोडोक्शन के साथ जैन्ज होती है अगर हम्हार प्रोड्डोक्शन हो रहा तो करन्ट रिपेर्मेंट कोस्ट आजाएगी करन्ट इंवेस्मेंट आजाएगा यह सारी चीज़े आपकी इसमाइगी वेरिबल कोस्ट के अंदर आएगे क्लियर है तो यह अपना फिसकाइब वेरिबल कोस्ट भी हो गया अब हम बात करते हैं एसेट्स एंड लाइबरेटिस पे चोटा सा टोपिक और बचा है उसके बाद हम फिनिश करेंगे अगरिकल्चर प्रोडक्शन अगरिकल्चर एकोनोमिस का एक पर हमारा कम्प्रेट हो जाएगा उसके बाद हम फार्म में आजाएगे प्रोड़क्शन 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 प्रोड़क् working assets और current assets fix assets की बात करें तो इनको अपन case में convert नहीं कर सकते हैं ठीक है not convert in case इनको हम case में convert नहीं कर सकते हैं इनको हम रूपे में convert नहीं कर सकते तो कौन से assets हैं तो आ जाएगा हमारा late हो गया farm building हो गई इनको हम क्या करते हैं case में convert नहीं कर सकते हैं ठीक है many current obligations की वज़े से ठीक है यह पैसा नहीं कर जम इनको बेस तो पैसे में convert हो जाएगी पतलब currently ऐसे obligations आ रहे हैं कि आप इसको लेट और farm building को case में convert नहीं कर सकते ठीक है फिर आता working asset working asset में जो होती जो more liquid होते है more liquid होते हैं यहां ध्यान रखना यह questions यहां से बनता है कि more liquid जो assets होते हैं वो कौन से होते हैं तो working assets होते हैं इसमें क्या थापना है machinery और equipment आते हैं ठीक है जो more liquid होते हैं और current assets में मतलब most liquid इसी चीज़ पर question आते है most है यह more है तो इसमें क्या आ जाएगा अपना seed आ जाएगा fertilizer आ जाएगा ठीक है यह आपका क्या है current assets में आता है ठीक है अब यहीं पर liabilities की बात कर लेते हैं liabilities liabilities भी थीन परगाना कि लॉंग Durable liabilities ठीक है चाथी लॉंग durable liabilities दुसरीं होते हैं आपकी विदियेट लेइबिलिटीज और तिसरी होती है अब की करणट लेइबिलिटीज ठीक है अब यहां पर लॉंग टर्म लॉन दिया जाता है लोंग टर्म लोन दियाता है मतलब यहां पे आपको किसी एक पर्टिकुलर एयर में ही जो लोन का मांटे वो पे नहीं करना है आप उससे ज्यादा समय ले सकते हो जैसे हमने पढ़ा था लोन वाले इस कॉंसेट में कि 5-7-20 या उससे ज्यादा तक समय रहता है तो इस लोंग लोन दिया जाता है इंटर्मिड्यर वाली लिच्ड़िटी इसमें मीडियम टर्म लोन दिया जाता है मतलब इसको एक साल में देना पड़ता है बड्य से मालओ ँड़े इस स्वेख वे रहलोंने के ओर से से गारई मेंडकर ने इसको एक साल के अंदर पे करना रहता है एक सीजन के अंदर जो डिमाडर है इसके अंदर अपना क्या आजाता है वही सीट फर्टिलाइजर क्रोप यह सब इसके अंदर आते हैं अब थोड़ा समय आपको यह टोटल प्रोड़क्ट टोटल कास्ट इन के बारे में अलका सा बता देता हूं बाकि आपको नोर्स में मिल जाएगा सारा रटने वाला काह में आपको रटना है ठीक है समझ लिए फर्टा-सा कि आपको क्या होता है टोटल कास्ट क्या होता है फिक्सको ब्लस बेरियबल को स्कूल अलगे टोटल कास्ट होता है ठीक है तो यहाँ पर क्या होता है एवरेज टोटल कोस्ट भी होती है तो एवरेज टोटल कास्ट को होगी टोटल कास्ट को जब हम आउटकूट से डिवाइड कर देंगे मतलब पर यूनिट कास्ट पर यूनिट प्रोडक्शन cost per unit production cost per unit production को हम क्या बोलते है average total cost अब average total cost जो होती है वो इसको ऐसा भी बोलते है average fixed cost plus average variable cost भी बोला जाता है कि इसको average total cost को average fixed cost क्या होता है average fixed cost क्या हो जागा fixed cost per unit production मतलब total fixed cost बटे output लिखो या fixed cost बटे output मतलब fix cost per unit production clear है फिर होता है अपना average variable cost तो total variable cost बटे output या variable cost बटे output means variable cost per unit of production यह हो गया हमारे यह सारी चीज़े clear है यह सारी चीज़े हैं और कुछ चीज़े जो मैं आपको farm management वाले concept में समझाओगा जैसे total product physical product जब हम farm management पढ़ेंगे उसमें समझाओगा होती है सारी चीज़े clear है अब इसमें कुछ formulas हैं जैसे assess liabilities formula net capital review total assess but total liabilities है ना अपना working capital review होता है intermediate assess current assess intermediate liabilities but current liabilities तो यह सारे formula आपको रटना है सारे notes में मिल जाएंगे इसमें समझाओगा लाइक कुछ नहीं है यह formula जरूर आप रटना है याद करें क्योंकि यह exam में पूछे जाएंगे कि net depth equity ratio क्या होता है तो differed liabilities burden net worth होता है तो यह questions पूछ लिए जाएंगे इससे objective के form में तो यह कुछ formula है आपको रटना है आप इसको रटनी जगा को सारे notes के अंदर दिये हुआ है तो आज के लिए इतना है हाँ हम बात करेंगे farm management farm management को समझने से पहले समझेंगे की farm क्या होता है ठीक है farm क्या होता है एक एसा area जो किसी single management के अंदर है ठीक है माल अलोगे एक फाम है ऐह नहीं यह जो किसी एक फार्मर को कोई एक फार्मर i app कर명 था क्या है ठीक फार्मर के management में hair turn लिए इससा area जो एक single management के अंदर अदर आता है जो एन एरिया under single management ठीक एसा एरिया जो एक Single Management के अंदर आथा है इसको हम Economic Unit भी बोल सकते हैं क्यों क्यों भही इस Farm से ही तो हमें क्या होगा profit होगा इस farms में हम क्या करेंगे crop को grow करेंगे और क्या करेंगे हमें क्या होगा यहां से profit होगा तो यह हमारी क्या होगा economic unit means हम farm को क्या बोल सकते है economic unit बोल सकते है economic unit में होता है हम यहां पर क्या करते है agriculture और live stock दोनों का करते है agriculture and live stock दोनों का used in जो हमारी economic unit होती है, जिसको हमने farm बोला है, उसके अंदर हम agriculture और live stock दोनों का यूज कर सकते हैं, एक crop का production भी कर सकते हैं, और live stock का, मतलब हम जो हमारे cattle से पसू है, उनको भी रखते हैं, तो उसके लिए भी क्या होगा, हमने farm की ज़रुत पढ़ती है, तो जो farm हमारा होता है, इसको हमने economic unit बोला है, उसके अंदर agriculture और live stock दोनों का यूज करते हैं, और जब हम agriculture और live stock लेते हैं, तो यह हमारा क्या होता है, एक particular single management के अंदर होता है, जैसे अगर हमने crop लगा ही, तो वो किसी एक farmer की होगी, live stock होगा, तो भी किसी एक farmer का होगा, वो खुद उसको management कर रहा होगा, ठीक है, तो यह हमारा farm होता है, अब यहाँ पर बात आती है, अब यहाँ पर देखो farm में क्या factor काम करते हैं, अब फेक्टर क्या काम करते हैं, एक तो land, labor और capital, यह तीन factor farm पर काम करते हैं, ठीक है, पर यह आप legory culture कर रहे हो, तो land की ज़रूत है, labor की ज़रूत है, औ high stock में आपने अगर पसू रख रख रहे हैं, आपको labor की ज़रूत भी पड़ेगी और machine की ज़रूत भी, machine की ज़रूत भी पड़ेगी, जैसे milking के लिए क्या होता है, machine का use होता है, ठीक है, तो यह तीन factor land, labor और capital, यह तीन factor जो हमारे farm पर use होते हैं, बट, है क्या बच्चों हैं, तो यह क्या है, तीनो factor क्या है, production की factor है, इनी से हमें क्या मिलता है, production मिलता है, clear है, तो यह क्या है, तीनो limited है, अब इन limited factor को हम कैसे use करें, कि हमें क्या हो, maximum profit मिले, family satisfaction हमें मिले, ठीक है, तो इस पूरे management को हम farm management कहते हैं, ठीक है, तो farm management क्या हो जाएगा, farm management क्या होगा, कि यह जो हमारे scarce resources है मतलब जो limited resources है इस पॉल सकते है science which deals with use of limited resources ठीक है जो हमारे limited resources limited resources क्या land labor और capital कि यह क्या है for management एक science है जिसमें हम क्या कर सकते है जो limited resources का use कैसे करना having alternative use having alternative use हमें क्या करना है इनका alternate use करना है जिससे हमें क्या सके we get maximum profit and family satisfaction family satisfaction on continuous basis on continuous basis मतलब लगातार हमें हम मतलब की जो हमारे limited resources है land, labor and capital हम इनका alternate use करके जैसे labor की जगा capital केपिटल की जगा labor यूज कर सकते हैं alternate use करके हमें maximum profit लेना है agriculture या live stock के अंदर जिससे हमें क्या हो हम हमारी family की जो needs से उनको भी fulfill कर सके continuous basis तर लगातार basis पे इस पूरे management को हम farm management कहते हैं मतलब simple सा क्या हो गया कि जो हमारा farm है जहापर ये land, labor, capital limited factor है इनको हम इस सरी के से use करें कि हमें maximum profit मिले इस जी को farm management कहते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं कि objective क्या है farm management का objective क्या है उद्देश क्या है इसको करने का सीधी सी बात मैंने क्या बोला कि maximum profit मिलना चाहिए और हम यहापे जो limited resources lane, labor, capital lane, इनको alternate use क्यों कर रहे हैं कि भाई कही ना कही हम cost जो है हमारी input की cost है उनको कम कर सके cost को कम करेंगे तब ही जैसे की देखो गई यह lane तो limited है अगर आपके पास मैं बताओ कि यह जो lane है आपके पास मालोग 1 hectare ही है ठीक है 1 hectare में आप हर साल जो यहापे 10 quintal production ले रहे हैं wheat का clear है 10 quintal production आप ले रहे हैं wheat का और आपके cost आ रही है तेन थाउजन तेन थाउजन रूपिस clear आप आपके पास lane तो limited है एक ही hectare है आप चाह रहे हो कि मुझे यहाँ 10 की जगा 15 quintal wheat मिल जाए क्या आप करोगे lane को बढ़ा सकते हो नहीं बढ़ा सकते हो क्योंकि यह limited है इसमें आप change नहीं ला सकते आप क्या करोगे आप क्या करोगे यहाँ पे यह cost आपकी जो 10,000 थी इसको आप कम कर सकते हो 8,000 कर सकते हो ठीक है तो आपको क्या होगा 2000 का profit आपका बढ़ जाएगा क्या हो जाएगा 2000 का profit बढ़ जाएगा तो means ultimately farm management का क्या means है कि जो हमारे limited resources है उनका alternate use करके हम maximum profit ले सके तो यहाँ पे इसका उद्देश ही क्या हो गया कि हमें cost को minimum करना है क्या करना है यहाँ पे जो cost है उसको minimum करना है और profit को maximum करना है clear है cost को minimum करना है और profit जो कि cost minimum होगी तो profit automatic क्या होगा maximum होगा दूसरी जीच क्या है जो losses और damages होते हैं उनको क्या करना है minimum करना है जब जो losses होते हैं damages होते हैं फार्म के अंदर ठीक है मालों की field के अंदर कोई आवारा पसु गुजगिया उसने फसको खाना शुरू कर दिया fertilizer ज्यादा हमने दे दिया weed ज्यादा अंदर weed कम हो weed होई ना हम fertilizer जो है रिकमेंटने डोस पर दे इरिकेशन हम रिकमेंटने डोस पर दे यह सब management जिससे क्या होगा losses or damage कम होगा तो हमें क्या मिलेगा productivity ज्यादा मिलेगी क्या होगी productivity क्या होगी maximum होगी तीसरा क्या होगा inefficiency and unemployment इसको भी कम करना है जो unemployment है इसको कम करना है inefficiency इसको भी क्या करना है minimum करना है और क्या बढ़ाना है हमें efficiency और employment बढ़ाना है क्लियर है ठीक है अगर हम farm को manage करेंगे हमें क्या करेंगा यहां पर labor की जरूरत requirement रहेगी तो क्या होगा हम क्या करेंगे हम employment generate करेंगे ठीक है inefficiency मतला हम क्या करेंगे technical labor या technical machinery या expert लोगों की सलाह लेंगे या expert labor को रखेंगे जिससे क्या होगी हमारे farm की efficiency बढ़ेगी क्लियर है वो efficiently work करेंगे तो हमें क्यों efficiency भी बढ़ेगी तो यह जो इसके objective है cost को कम करना production को बढ़ाना profit को बढ़ाना loss को कम करना productivity बढ़ाना employment को कम करके employment को बढ़ाना यह farm management का objectives होता है क्लियर है ना हम बात करते है production decision की कि farm पे हमें किस तरीके के decisions लेने पड़ते हैं जिससे हमें क्या को maximum production या maximum profit मिल सके उसके लिए थोड़ा सामया पर discuss करेंगे प्रोडक्शन डिसीजन प्रोडक्शन डिसीजन में हमें तीन चीज आती कि किस तरीके के हम डिसीजन ले कि हमें क्या मिले ज्यादा maximum profit मिले हमारी जो cost है वो कम आए इस तरीके के decision हमें लेना पड़ते हैं तो सबसे पहले यहां पर क्या चीज आती है क्या questions हमारे mind में आता है कि how much to produce how much to produce कितना हमें produce करना है clear है कितना हमें produce करना है जब how much to produce यह production decision हम लेना है कि how much to produce कितना हमें produce करना है अब कितना हमें produce करना है तो इसके लिए क्या चीज़ आती ही यह किस में आता है हमें यहां पे क्या करना पड़ेगा Input Output Relationship देखना पड़ेगा Input Output Relationship देखना पड़ेगा Means यह किस के अंदर आ रहा है Factor Product Relationship के अंदर कि How much to produce किस के अंदर आएगा factor product relationship के अंदर मतलब यहाँ पर क्या होगा हमें input का optimum use करना है मतलब optimum use of input तो हमें क्या मिलेगा optimum output optimum output मिलेगा ठीक है हम input का optimum use करेंगे तो हमें हम क्या मिलेगा output क्या मिलेगा optimum मिलेगा तो how much to produce कितना produce करना है तो वो input के उपर depend करेगा जितना हम inputs में change करेंगे उतरा हमें output मिलेगा अभी हम production function की बात करेंगे थोड़ा सा माफिट और अच्छे से जमेंगे tabular form में दूसरा हैगा how to produce how to produce मतलब की कैसे हमें उत्पादल लेना है यहां तो आगे हमें कितना लेना है तो input output दोनों की बात हुई input हमें optimum देंगे ठीक NDU यू causa of resources तो हमें क्या मिलेगा optimum outputs मिलेगा clear है अब यहां हो रहा है how to produce केसे produce करना है तो krsis produce कैसे करना है तो यहां पर हमें क्या करना है input-input relation को देखना पड़ेगा Input-input relationship का मतलब अगर हमें कीशीच का production लेना है तो हमें जो factor है हमारे जो inputs हैं उनका combination किस तरीके से लें कि हमें production ज्यादा मिले हमारी cost जो है कमा है यहाँ पे कुल मिला के concept क्या करता है कि हमारी जो cost है उसको हम minimize करें list cost combination की बाद यहाँ पे आती है ठीक है input output में या factor factor relationship में list cost combination मतलब वो point ऐसे combination input के जहाँ पे हमें maximum profit मिले और cost minimum हो तो how to produce तो input input की बाद की clear है third one यहाँ पे आ जाएगा what to produce क्या produce करें क्या produce करें यहाँ पे क्या आ जाएगा output output या product product relationship is product product relationship इसमें क्या आएगा कि किस तरीके के enterprises कि स्प्रोडीक हम select करें कि हमें maximum यह हमारा profit maximization हो ठीक है what to produce मतलब क्या क्या हमें produce करना है कौन सा product या कौन सी crop हमें produce करना है तो यहाँ पे product-product relationship हाएगा तो product-product का input के reference में product-product का relation देखेंगे कि किस product की वज़े से हमें profit maximization हो रहा है हमें production ज़्यादा मिल रहा है तो what to produce तो product product relationship में आता है clear है अब इसको थोड़ा सा tabular form में समझ लेते हैं तीनों decision को थोड़ा सा tabular form में समझ लेते हैं यह पूरा इसमें अपना factor factor और product product सारे relationship आ जाएगे यह हम बात करते हैं factor product relationship factor factor relationship and product product relationship तीनों की बात कर रहे हैं ठीक अब इसमें सबसे पहले बात आती है decision की decision हम क्या लेते हैं यहाँ पर हम लेते हैं how much to produce कितना हमें produce करना है how much to produce कितना हमें produce करना है यहाँ पर क्या था how to produce कैसे produce करना है और what to produce क्या produce करना है और भी इसमें decision है where to buy and sell where to buy and sell मतलब हम कहां पे इसको बेचे कहां से खरीदे कहां पे कब बेचे और कब खरीदे यह decisions भी इसके अंदर लेने पड़ते हैं पर यहां पे factor factor product relationship की बाग करते हैं इसमें हमारा में मतलब क्या होता है क्या decide करते है कि Optimum Use of Resources और क्या decide करते है Optimum Level of Optimum Level of Input Use मतलब हमें input को Optimum Level तक यूज़ करना है जहां तक मुहां उस लेवल तक यूज़ करना है जहांसे हमें maximum profit मिल सके क्लियर है यहाँ पर हमारा क्या decision रहता है यहाँ पर हमारा रहता है least cost combination least cost method यहाँ पर हमें क्या रिखता है least cost method ठीक है यहाँ पर हमें वो point लाना है least cost उस point पर आना है मतलब ऐसे combinations use करने हैं जिससे हमारा क्या हो cost minimum हो और हमें production ज़्यादा मिलें तूलीस कॉस्स मिटट ठीक है थाट North आபрашा जाएगा lähगा इन्ट आप्राइजिस सिलेक्शन इंट्रप्राइज इन्ट्रईज इन्ट आ मतला हुआ प्रोड़क्स सेलेक्शन कि हमें कितना क्या करना है यह हमें क्या विल्मनीशिंग ममकल्चर की जतनी फिसे ओié्ग्रेजरे गोःख्यमी है बमिल्सक्रेश भी आरे की पहलेेट कर से ऐसों तरहों करता दूने मे ज़ैक्स रखना जितने भी कमादिटी से स्थिनिश्थ क्या है हमारा वो किस में आता है marginal return of decreasing marginal return of decreasing में आता है ठीक है diminishing return में आता है clear है सेक्ड़ हम बात काते हैं इसमें हमारा काम क्या करता है principle of factor substitution factor या input substitution मतलब यहां भी रहां बोल सकते हूं list cost combination list cost combination principle of list cost combination के लिए रहे हैं यहां पर हमारा आए जागा principle of factor substitution principle of factor substitution यह हम बोल सकते हैं equi marginal return equi marginal return यह हम बोल सकते हैं principle of opportunity cards principle of opportunity cost opportunity cost का मतलब है कि हमें next best alternative use करना है opportunity cost का क्या मतलब है कि हमें जैसे माल लो अभी हम क्या कर रहे है mage का product mage ले रहे हमारी field में rice लगाएंगे इसके mage पर place पर हम क्या लगाएंगे rice इसमें इसमें जो बात करते हैं यहां पर जो है choice indicator क्या है price ratio price ratio है यहां पर choice indicator यहां पर क्या है substitution ratio and price ratio दोनों है choice indicator substitution ratio और यहां पर भी क्या है substitution ratio और price ratio price ratio दोनों है choice indicator यहाद रखना है यहां से price ratio है substitution ratio और price ratio दोनों है यहां पर भी substitution ratio और price ratio है clear है तो ये सारी कुछ basic चीज़े हैं इसके अंदर यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर हमारा क्या लगेगा y equal to function x1 vary करेगा और बाकी सब जो रहें constant रहेंगे ठीक है? मतलब यहाँ पर short term short term जो है production function काम करता है कि इसमें factor product relationship में short term काम करता है clear है कि एक जो है variable है वो एक input जो है वो vary करेगा और कुछ inputs जो है वहाँ पर constant रहेंगे यह factor product मतलब की अपना आएगा principle of diminishing return में और इसी को बोलते है short term production function मतलब law of variable returns ठीक है? यहाँ पर क्या होता है? यहाँ पर इसमें क्या होता है? factor factor में factor factor में क्या रहेगा? यहाँ पर कुछ inputs vary करेंगे और कुछ constant रहेगे ठीक है? यहाँ पर कुछ inputs को vary किया जाएगा और यहाँ पर क्या होता है? यहाँ सारे के सारे जो product होते हैं वो सारे के सारे जो है यहाँ पर about good की हो रहे हैं यहाँ पर सारे के सारे जो है वो variable होते हैं clear है यह mathematical form है इसी की बारे में आगे discuss करने वाले है production function की तो यह just basic idea था कि how much factor product में क्या चीज़ होती है factor factor में क्या होती है product product में क्या चीज़ होती है और भी चीज़े हैं सारी आपको detail notes में मिल जाएगी clear है अब next हम बात करते है production function की production function क्या होता है production function means देखो equations से समझे लो easily समझ मैं जागा यह y equal to क्या लिखा f x1 x2 xn यहाँ पे जो y है यह क्या है यह जो y हमारा यह क्या है यह production है yield बोल सकते हो है न यह क्या हमारी yield है yield है माल लो wheat yield है हमने माल लिए यह wheat की yield है यहाँ पे जो यह हमारे क्या है सारे जो है input है सारे क्या input है यहाँ पे माल लो यह हमने माल लिए irrigation है ठीक है यह हमने माल लिए fertilizer है और यह हमने माल लिया क्या seed यह हमारे input है क्योंकि input देने से seed की जगा और कुछ लेलो आप irrigation हो गया fertilizer हो गया या pesticide, insecticide जो भी लेलो यह हो गया ठीक है यह input है इन में changes करने पर हमारी yield में changes आता है तो क्या है यह आपने production function कि अगर आप इसमें आपकी जो input है input के अंदर unit change करते हो ठेक है unit quantity में change करते हो तो आपका क्या होगा यहाँ पे output में भी क्या होगा unit change होगा unit change होगा मतलब आपकी जो wheat की yield है वो किस पे depend करती है आपके particular input आपने जो दिये है irrigation के उपर आपकी wheat की yield निर्वर करती है fertilizer के उपर आपकी wheat की yield निर्वर करती है और pesticide के उपर आपकी wheat की yield निर्वर करती है इसी को बोलते हैं production function मतलब कि relation between input and output उसको हम बोलते है production function clear है relation between क्या होता production function यह हो जाएगा relation between इन्पूट एंड आउट्वूट इन्पूट और आउट्वूट के बीच में रिवर्ड ये इन्पूट हो गया और ये क्या हो गया आउट्वूट इनके बीच में जो रिलेशन होता है उसी को हम प्रोडक्शन फॉंक्शन बोलते हैं ये क्या है एक मैथेमेटिकल आपका जो है production निर्वर कर रहा है clear है यह होता है production function अब इसमें थोड़े से types की बात कर लेते हैं कि types और production function यह काफ़े IMP यहां से question पूछ लिया जाता है clear है types में हम पहले बात करते है linear production function linear production function linear production function क्या होगा means आपका करव कुछ इस तरीके से बनेगा straight line ठीक है मतलब y equal to a plus bx यह equation आपको मिल जाए मतलब वो linear production function है means यहाँ पे क्या हो रहा है आपका जो production है वो constant rate से increase हो रहा है जब constant rate से increase होते हैं आपका graph बनता है straight line ठीक है धियान रखना यहाँ पे graph कुछ सा बनेगा straight line state line graph बनेगा negative वो भी कौन सा है state line graph आपका बनेगा means यहाँ पे यह a क्या है यह तो constant हो गया आपका b क्या है यह आपका coefficient है coefficient और x क्या है आपका input factor है clear है तो जब linear production function होगा तो a plus bx होता है y equal y क्या आपका output है तो a plus bx तो यह कब बनेगा जब आपका जो graph होगा कर्व होगा वो straight line होगा तभी उसको आप क्या बोलेगे linear production function मोलेगे means आपका जो production है वो constant rate से increase हो रहा है clear है second हम बात करते quadratic quadratic production function quadratic production function क्या होता है यह होथा है y equal to a plus bx plus cx का square clear है यहाँ पर वही बात होगी यह क्या है यहाँ पर कोंस्टेंट है यह b और c क्या है यह आपके क्या होजाएगे coefficient है और x और x का इसको लिए क्या है आपका input है या independent variable बोल सकते हैं आप इसको x को क्या बोल सकते हो independent variable या input बोल सकते है y आपका क्या होता है dependent variable क्योंकि यह किस पर depend कर रहा है input के ओपर depend कर रहा है मतलब यहाँ पर yield जो होगी आपकी यह coefficient और यह आपके input है इनके base में निर्बर करेगी clear है third one होता है सिधे equation कुछ ले आती है कि a plus bx x का square है कौन सा production function है? quantitative production function third one है आपका square root production function square root production function क्या होगा? y equal to a plus bx, b under root x1 और हो जागा cx2 clear है? यहाँ पर यह ध्यान रखना है b under root x1 है तो यह इसी को square root गोला गया है कि y equal to a plus b under root x1 plus cx2 तो यह आपका यहाँ पर क्या हो रहा है? square root मतलब under root लग रहा है तो यहाँ पर भी क्या है? यह आपका क्या है? constant value है b और c आपका क्या है? coefficient है और यहाँ पर यह आपका जो under root के अंदर है और यह x है यह क्या है? आपके input है कि जब आप input में यहाँ यह change कर रहे हूँ हो क्या रहा है? यहाँ पर आपने सीधा लिया है अंदर रूट में इरिगेशन ले लिया मानलोटी के अंदर रूट में इरिगेशन लिया तो यहां पर इल्ड कुछ इस तरीके से आईगी फॉर्थ होना है आपका क्यूबिक प्रोड़क्शन फॉंक्शन क्या होता है y इक्वल टू a a प्लस bx प्लस cx square प्लस dx का cube यह ठीक है क्योब इक बात हो रही तो मतलब cube तो हमें ले जाना है यहां पर a जोए constant है b c और d आपके coefficient है और x1, x2, x3 क्या है यह आपके input है या independent variable है means यह क्या होगे यहाँ पर multiple factors हैं यहाँ पर तो उस पर yield पर क्या effect वड़ेगा इसी को क्यो production function बोलते हैं detail में काफी चीज़ें इसमें समझने के लिए कि यहाँ पर value रखेंगे तो हमारा production क्या आएगा यहाँ पर 2 का square value रखेंगे तो क्या आएगा यह equation कैसे बनी कैसे square root आय यह सारी इको सारा detail की बाते हैं इतना time नहीं हमारे पास हमें बस समझना है कि linear production function क्या होता है quadratic में क्या होता है square में क्या होता है इस इंपल आपको equation याद रखने है equation दे जाएगे पूछ लिए जाएगा कौन सा production function है एक इसमें most IMP production function है कॉप डगलस production function है जो सबसे IMP है इसके questions हमेशा पूछे जाते हैं ठीक है क्या question उसमें पूछा जाता है वो भी बताऊँगा तो कॉप डगलस production function कॉप डगलस production function Most IMP scientists के time पर ही कोप और डगलस दो scientists थे उन्होंने production function दिया था इसलिए इसको कॉप डगलस production function कहते हैं और मैं बता दूँआ आपको इसको power function भी कहते हैं याद रखना इसको power function भी कहते हैं clear है होता है क्या प्रप्रटक्शन functions Q equal to K L की power alpha और C की power beta ठीक है यहाँ पर L क्या है वो हो गया वारा labor C क्या हो गया यह हो गया capital इसको मैं आपको detail में नहीं समझाऊँगा कैसे equation बनी कब 1 होता है कब less than 1 होता है कब greater than 1 होता है यह पूरा एक exponential function होता है उसके थुरू हम equation से निकालते हैं कि कब 1 होगा कब greater than 1 होगा कब less than 1 होगा आपको सीधे सीधे यहां पर मैं शोड में बताऊँगा उसको बस याद रखना है ठीक है detail में यहां पर explain नहीं करूँगा ठीक है तो यहां पर क्या होता है कि यहां पर लेवर होता है capital C होता है clear है कि यहां पर क्या है यह constant है के constant है constant में आप कितना भी चेंज करोगे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है बात यहां थी alpha और beta की value के ऊपर यह alpha और beta की value डिसाइड करती है कि आपका जोग of Douglas production function जो है वो less than या मतलब constant return है increasing return है या decreasing return है यह alpha और beta की value डिसाइड करती है और alpha और beta की value जो है निकालने का एक पूरी procedure है उसके लिए कम से 2-3 videos लगेंगे मैं आपको यह सारी procedure नहीं बताने वाला मैं simple बताऊँगा आपको कि कैसे बनेगा मालो यहां पर alpha plus beta equal to 1 है 1 कब होगा मालो यहांपे values कब आ रही है अपकी 3 by 4 और बनाएगा इसी को बोलते हैं constant return law of constant return ठीक है law of constant return जब value 1 होगी मतलब ग्राप क्या बनेगा आपका यह state line ग्राप बनेगा clear है जब alpha और beta की value 1 होगी alpha बिटा को दोनों को add करोगे तो उसकी value क्या हो जाएगी one इसी को बोलेंगे law of constant return और यह state line होता है और अभी मैंने बताया कि जब state line होता है उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम बोलते हैं क्या linear production function तो यहाँ पर यह क्या होगा linear production function को हम लिखेंगे linear homogeneous production function with constant return यही caution बनता है कि यहाँ पर alpha और beta की value one होती तो उसको constant return तो बोलते हैं बड़ यहाँ पर value constant बहें यह state line graph बन रहा है और state line graph बनता है तो कौनसा production function होता है अभी हमने पढ़ा कौनसा होता है linear production function होता है तो इस ही को जब one होगा इस ही को बोलेंगे linear homogeneous production function with constant rate अब यहाँ पर alpha plus beta की value अगर less than 1 हो ठीक है माल लो यहाँ पर value कुछ इस तरीके से हो कि alpha plus beta की value आपकी less than 1 आ जाए clear है माल लो alpha plus beta की value आपकी 0.5 0.5 आ जाए कुछ ऐसी values यहाँ पर put करते हैं equation में लगाते हैं exponential function के अंदर exponential equation के अंदर कि यह value आपकी less than 1 आ जाएगी पूरी procedure है उसकी कभी मैं आपको बताऊँगा यूट्यूब पर वीडियो आपको में रात्रुसर से मैं बात करूँगा इसका पूरा detail Cobb Douglas production function का जो एक पूरा detail की कैसे यहाँ पर value change होती है मैं उनसे रात्रुसर से पूछूँगा और अगर हो सकेगा तो मैं इसका पूरा यूट्यूब पर आपको एक वीडियो दे दूंगा अगर अगर अलफा और बीटा की वेल्यू अगर हमारी क्या हो जाए क्रेटर देन वन हो जाए तो क्या हो जाए कर ला ओफ विस्द इंक्रीजिंग रिटन लाफ इंक्रीजिंग रिटन और उसका ग्रपभी बनता है फुछ इस तरीके से तो यह वाला ग्र वह मारा बहुत ही आईंपी है क्योंकि अगरी कल Fields का जो प्रोडक्शन है वो घ्रा है यह क्राप कफी इंपोटेंट इस क्राप के बारे में हम डिसकस करने बाले हैं तो यहां पर क्रोप डगलस के बारे में सारी चीज़े पड़ी यह तो यह इंपोटेंट पॉइंट है कि जो constant return होता है उसी को linear homogeneous production function बोलते हैं और एक most IMB चीज़े और मैं आपको बताना चाहरा हूँ है आपकी कोप डगलस production function जो होता है वो constant elasticity of substitution पर बेस होता है ठीक है कोप डगलस जो है production function ठीक है has constant elasticity of production constant elasticity of production यह IMB है यह कैसे इसको बोला जाता है क्या बोला जाता है यह मैंने आपको बोला है कि कभी टाइम मिलेगा तो मैं इस पर विडियो बनाऊंगा कि constant elasticity of production केते आता है यह जो constant यह value constant रहती हमेशा इसको change करते जाते चेंज करते जाते तो यहां पर value जो less than one equal to one greater than one आती है तब ही हम इसको क्या बोलते है constant return increasing return decreasing return बोलते हैं और decreasing return होता है उसको diminishing return बोलते हैं वह ही हमारे agriculture production जो है सारा उसी पर best होता है ठीक है यह वाले graph पे इसी में हम stage one stage two stage three पढ़ने वाले है clear है तो यह point याद रखना है कोप डॉक्रग्लस production function जो होता है वो constant elasticity of production होता है इसको याद रखना है नेक्स हम आगे बात करेंगे एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूं जो भी मैंने बता है ना कि जो constant constant rate रेट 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 कहा जाता है क्योंकि इसका graph जो बनता है इस तरीके से तो यहाँ पर क्या हो जाता है कि यह independent होता है जो product होते है जो output होते हैं यह वाले यह क्या हो जाते है एक दूसरे से independent होते है no interrelated एक दूसरे से कोई relation नहीं होता है clear है इसलिए इसको equivalent भी बोल देते है ठीक अब हम बात करते है elasticity of production की elasticity of production या elasticity of production की बात करने से पहले में कुछ terms की बात कर लेता हूँ ठीक है कुछ terms हम यहाँ पर discuss कर लेते हैं जिनका काफी role है आपके जो production function कर भा है उसमें तो उसके बारे में थोड़ा सा हम यहाँ पर discuss करेंगे ठीक है सबसे बएले बात करते हैं आप हम total product की क्या बात करते है total product की total product क्या होता है ठीक है मालो आपकी यह field है इसके अंदर आपने यह field इसम डिवाइड कर रखी है clear है आपकी field है यह total production को किसी तरीके से समझ लीजे ठीक है यह आप यह और आपके पास क्या है दो तीन industries है आपका dairy यहाँ पर प्रोड़क्ट है यहाँ पर आपका यह farm है agriculture farm है यह आपका fertilizer farm है तो यह आपका total product आप यहाँ से ले लीजे technical efficiency of technical efficiency of fixed resources जो fixed resources होते है या fixed factor होते है उनकी efficiency को यह indicate करता है total product क्या होता है कि जितना भी आपका production है छोटे छोटे फर्म का या छोटे छोटे field count सबको आप क्या कर लो total कर लो उसको हम बोलते है total product ठीक है अब हम बात करते हैं average product की इसी को क्या बोलते है total physical product total physical product यहां पर क्या लग गया physical लग गया physical लगने से होता क्या है confusion यह रहता बच्चों को total product है total physical product है physical क्यों बोला गया physical इसलिए बोला गया कि जो भी हमारा total production आया जब हम उसको unit में show करते हैं unit मतलब kg में क्वेंटल में शो कर देते हैं तो िहां एक फिजिकल उनिट हो गई यहां पे अड़ तो उस फिजिकल उनिट प्रोड़क्त हो जाएगा इस इक हो टोटल पॉड़क्त भी बोलते हैं लेकिन फिजिकल को बोला जब यहां पर यूनिट стор सुन ठीक है अब हम बात करते हैं यहां पये क्या जाएगा है यहां पयोड्रेज प्रोडर्ट ठीक है एव्रेज Lets अब इसे को क्या बोलेंगे हम? एव्रेज फीजिकल पॉड़न भी भोलेंगे रहे है बार बार निबताहुगा कि फिजिकल उनिट है इसलिए व फिजिकल पर पॉटक्क्त बोलते हैं तो आभी पडे को अवड्श पडेक्ट होता क्या है क्लिया क्या होता है एवरेज पॉटक्त कि जितना आपका ऑबपुट है divided by input मतलब ratio of output to input क्या आजाएगा यह ratio of output to input ठीक है मतलब ratio of output to input y upon x क्या होता है वो average होता है मतलब क्या होगा कि जो आपका total product आया है उसमें आप क्या करो input का divide कर दोगे y क्या है यहापे y क्या है total product है ध्यान रखना यह जो y आपका output है मतलब यह आपका क्या है total product है उसमें आप input से divide कर दोके तो आपका average product आजाएगा आपने state में पढ़ा होगा न average निकालना मालो एक दो और तीन यह क्या है तीन number है तो तीन number को जोड़के तीन से ही भाग देती है अपने तो क्या आजाता है average आजाता है clear है वैसे ही यहापे क्य है जो आपका total product है उसमें आप input से divide कर देंगे तो आपका average product आजाएगा clear है third one आथा अपना marginal physical product marginal product या marginal physical product clear है यह क्या होता है आपका हो जाएगा यह change in output बटे change in input मतलब यहाँ में लिख सकता हूँ change in output बटे change in input यहाँ पर कदी addition in output भी लिखा हूँ था change in output मतलब addition in output addition in input मतलब कि आप input में एक कुछ unit changes करेंगे आपने मालो input में यहाँ पर एक मिलाया तो यहाँ पर एक unit output में भी change आएगा एक unit अगर input में change आ रहा है तो एक unit output में भी change आएगा मतलब addition in input तो क्या होगा addition in output उसी को बोलते है marginal physical product मतलब कितना margin रहा ठीक है माल लो यहाँ पर आपने पहले input 10 दिये थे आपका production आपको 15 मिला फिर आपने क्या input 12 कर दिये production आपका कितना हो गया यहाँ पर 20 हो गया तो य यहाँ पर margin कितना 2 खाता यहाँ पर margin कितना 5 खाता इसी को बोलते है marginal product या marginal physical product के लिए यह समय क्यों बता रहा हो कि इंद का use होने वाला है जब हम production function करवर समझेंगे तो यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि यह terms क्या है कभी कभी direct exam में पूछ लेंगे कि y upon x है तो average physical product marginal total product तो average physical product होता है यह आपको पता होना चीज़ अवरेज कभ निकलता है वाही यहाँ पर total product है total product में जब हम input का divide कर देते हैं तो average आजाता है तो average product हो गया marginal कभ बोला है ध्यान रखना margin की बात हो रही हम margin अच्छे समझते margin मतलब कि कितना change आया कितने का margin है मतलब कितना change आया यूनित हमने input change किया तो हमें 5 unit output में changes मिला इसी को बोलते है marginal product के लिए है change in output बट है change in input इसको अच्छे से हम numerical लेके अच्छे से समझ सकते हैं बट हमारे पास समझ नहीं है इसलिए मैं आपको basic इसी तरीके से समझा रहा हूं clear है कभी दिन time मिलेगा तो पुरा basic पुरा detail वा है clear अब यहां से हम बात करेंगे आपका elasticity of production के बारे में clear है यहां से हम बात करेंगा elasticity of production के बारे में ठीक है अब हम बात करेंगे elasticity of production elasticity of production elasticity of production क्या होता है percentage change in output to percentage change in input मतलब क्या होगा it is the ratio of क्या हो जाएगा it is the ratio of percentage change in output and percentage change in input उसी को हम बोलते क्या elasticity of production क्या हो जाएगा elasticity of production if भी equal to वही percentage change in output output upon में percentage change in input मतलब आप क्या लिखोगे यहापे percentage change in output मतलब कि आपके output में जैसे मालो पहला आपका output y था फिर कितना होगा change होगे change भाई हो गया ठीक है यह मैंने लिखा पहले आपका 10 था बाद में change पांच का आया क्लियर है तो ओरीजनल कितना था आपका output 15 था चेंज कितना आया पांच का औरीजनल कितना था पंदरा चेंज कितना आया पांच का तो मतलब change in output हो गया change in percentage in output हो गया डेल्टा चेंज इन अपन में y डेल्टा वाई उपन में y अपन इंटू 100 मतलब क्या हो गया पहले आपका output 15 था मतलब y था फिर यहां पे आपने input को बढ़ाया 2 unit output आपका 20 हो गया मतलब कितने का चेंज आया पांच का तो चेंज जो आएगा उसको हमने डेल्टा य लिखा है तो डेल्टा वाई उपन वाई ठीक फिर नीचे आजाएगा अपन अप change in input percentage change in input इस तरीके से बनेगी equation clear equation बनाना आना चाहिए clear है तो यहां पे क्या होगा 100 to 100 तो cancel हो गया यह आपको आना चाहिए यह आप आएगे या फिर मैंने last में इसका जो formula निकल आएगा वो आप रट लीजेगा ठीक है क्योंकि उसका बहुत बढ़ा रोल है production function curve में समझने के लिए अब यहां पे क्या हो रहा है delta y upon y delta x upon x इसको मैं उल्टा करूँ है ठीक है किसी भी चीज़ को उल्टा करते हैं तो वो गुने में चले जाती है इसको उल्टा क्या मैं तो यहां पे यह क्या बन रहा है देखो delta delta वाली value को एक तरफ कर लेते हैं तो यह delta y upon में क्या ह x into में हो गया x upon में y अब यहां पर याद कीजी यह वाली value क्या है यह क्या है डिल्टा y upon delta x अभी हमने पढ़ा था delta y upon delta x मार्जिनल फिजिकल प्रोडेक्ट क्या होता है delta y upon में delta x होता है अभी हमने पढ़ा था इसलिए मैंने वो पढ़ाया था पेले ठीक है यहां पर app है वो क्या होता है y upon x होता है average physical product क्या होता है y upon x होता है यह अभी हमने पढ़ा अब यहां पर देखो MPP into x upon y है अगर हम इसको y upon x कर दे तो यह app हो जाएगा तो हम इसको change करने के लिए क्लिए यह तो MPP हमारा ऐसा किसी है इसको क्या करेंगी बटे में ले जाएंगे बटे इसको में नीचे ले जा रहा हूं बटे में तो यह क्या हो जाएगा y upon x हो जाएगा तो y upon x हो जाएगा तो y upon x क्या होता है y upon x होता है अपना average physical product तो आपकी EP की जो value निकल के आती है वो आती है MPP upon में MPP और इसका बहुत बढ़ा रोल है यही value अपन निकलते है अब आपको वो चीज रटने की जूरत नहीं पड़ेगी ठीक है अब हम बात करते हैं कर्व की production function कर्व पर आते हैं क्या पढ़ेंगे आप production function कर्व प्रोडक्शन function कर्व यह most IMP topic है बचो इससे ही question अक्षर को इग्जाम में पूछे जाते हैं कि EP less than cup होता है EP greater than one cup होता है EP की value zero cup होती है MPP cup zero होता है MPP cup TPP cup maximum होता है यहीं से question आपके exam में आ जाएंगे एक या दो questions तो पक के इसी से बन जाएंगे clear है तो यहां आपको समझने के लिए बस आपको graph mind में रखना है बाकि कुछ याद नहीं रखना कुछ रटने की ज़रूरत नहीं है ठीक है यह सिर्फ graph आपको mind में रखना है बस मैं यहां पर इतना space शोड रहूँ इदर क्योंकि मैं थोड़ा कुछ लिख पाऊं clear है यहां पर सिर्फ आपको graph mind में रखना है ठीक यह हमारी stage first होती है clear stage first यह हमारी stage first हो गई यहां से हमारा जाता है graph को बस आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा graph को आप याद रखिये थोड़ा सा ठीक है यह इस तरी के गई graph होता है मारा यह आपकी second stage हो जाएगी यहां पर और यह आपकी third stage clear graph थोड़ा सा जैसा बना पा रहा हूं मैं बस समझ लेना यह कैसे होता है यह थोड़ा सा यहां पर जुक्के निकलता है बस clear है तो यह आपको graph याद रखना है यह तो हमारा क्या इसको बोलते है टीपी इसको क्या बोलते है टोटल physical product ठीक है यही मैंने यह हमारा क्या है टीपी बी मैंने बताया था ना वो decreasing return वाला graph मैंने बताया था तो यह फर्स टेस सेक्ड इस्टेक ड्स टेस होगी अब यहां पर हमारा दूसरा जो लाइन आई की वह निकल के आई की क्या यह हमारा होता है MPP clear है यह वाली लाइन जो है black line हमारी क्या है MPP है फिर next हमारी आजाएगी यह blue line यह हमारी क्या है MPP है average physical product यह तीनों चीज मैंने आपको बढ़ा ही अभी TPP total product क्या होता है APP क्या होता है और अपना marginal physical product क्या होता है इसलिए मैंने पहले आपको यह temps बता दिये थे अब यहां पर आपको कुछ रटने की जुरूत नहीं बस यह graph आपके mind में fix कर लीजिए कि यह TPP की line ऐसे जाती है यह MPP की line इस तरह कैसे यहां से cross करके नीचे निकलती है MPP की line ऐसे जाती है यह graph बस आप एक बार mind में अपने छाप लीजिए उसके पाद आपको कोई भी एक single word भी रटनेंग की ज़रूरत नहीं है सब आपका यहां पर clear हो जाएगा ठीक है यह करने के बाद आप थोड़ा से यहां पर ध्यान क्या रखना आपको के EP का formula जो भी हम दें निकाला था MPP upon में APP clear है यह आपको एक copy में या आपके mind में रख stage first की बात करते हैं या zone first stage first इसी को क्या बोलते है ई-rational zone यह rational क्यों बोला जाता है यह भी हम पढ़ेंगे ठीक है और stage first की बात करते हैं तो stage first की starting point क्या है यह start कहां से होता है जेट कहां मिआ tutto Su M कुछ भी नहीं हमने हां पर कुछ भी नहीं किया भी हम ना पर ठीक है अब यहाँ पर देखिए यह वाली line क्या है यह black line क्या है MPP है और यह blue line क्या है MPP है तो यहाँ पहली stage में आप देखिए पहली stage में क्या हो रहा है यहाँ पर MPP की line जो है MPP से उपर है मतलब यहाँ पर MPP है MPP क्या है MPP से hear बनुख आप से हमें समझ में आ रहा ना मतलब सेकेंड पूर क्या वजाए कहा है यहां पर MPP जो है हमारा क्या है बड़ा है MP से clear है क्या समझ में आ रहा है है यह ने भूरी नौन सेPoint यहां अब ने समय dus से लेके यहाँ इस पॉइंट तक increase ही हो रहा है मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है एपप in MPP पूरा increase ही हो रहा है तो हम क्या लिखेंगे कि यहाँ पूरे zone में increase हो रहा है clear है अब यहाँ पे समझेए यह जो यहाँ पे point है maximum point MPP का यह उपर जा रहा है यह यहाँ तक तो इस point को हम बोलते क्या है inflection point क्या बोलते है inflection point कैसे याद रखना आपको कि जब आपको यह यहाँ पे MPP का highest होना दिख जाए MPP जहाँ पे maximum है उससे आप उपर खिशते हुए ले जाओ तो यह आपका क्या हो जाएगा inflection point हो जाएगा clear है तो यहाँ पे देखो APP maximum पूछा जाता है कि APP maximum किस point पर होता है तो MPP जो है maximum है कहाँ up to inflection point up to inflection या increase up to inflection point APP maximum at inflection point clear या तो ऐसा या फिर आप इसको लिख सकते हो MPP increase up to inflection point then decrease then decline उसके बाद क्या होता है वो decline होना शुरू हो जाता है देखो यह आपे यह MPP क्या है यह इस point तक तो increase हो रहा है break line MPP की है यह increase हो रहा है यहाँ तक inflection point तक उसके बाद यह decline होना शुरू कर देता है उसके बाद यह Decrease होना सुरू कर देता है, क्लियर है? next point पे आजाओ next point क्या कहता है यहां पर first zone की बात कर रहे हैं first zone में देखो यहां पर यह जो TPP की बात करते हैं TPP क्या हो रहा है यहां पर TPP increase हो रहा है increasing rate से यहां तक यहां तक देखो इसके बाद यह करूँ थोड़ा सा यहां पर मुड़ जाता है थोड़ा सा नीची हो पर जाता है तो यहां पर देखो up to इंफ्लेक्शन पॉइंट अप्टो इंफ्लेक्शन पॉइंट तक ठीक है यहां तक जो है टीपीपी वो इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है ठीक है यहां तक टीपीपी जो है इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होता है फर्स जोन में है उसके पाथ क्या होता है इंक्रीज तो होता है बट डिकरिजिंग रेट से हैं कहां तक यहां अपना पूरा यहां तक डिकरिजिंग रेट से इंक्रीज होता है क्लियर है नेक्स पॉइंट पर आजाओ क्लियर है यहां मनें सारी चीज समझ ली अब यहां पर समझो मैंने क्या बोला यहां पर MPP यह बढ़ा है MPP से तो यह फार्मूला आप देखो लगा हो रटने की दूरत नहीं आपको यहां तो सीधा कॉंसे प्लान लो MPP बढ़ा हो तो लो थेना भइथ अब तको पड़ा है MPP बढ़ा है चार और MPP दो है चोटा है माना में लेल्यू में मैं लन्य Ist मर डूतीय है रटने की जरूत है है क्यों सब्सक्राणेद यह में ने बता दिये क्यों और,, छोटा सब ठीक है रटने की जुरूत नहीं है कैसे आई वन तो भाई मैंने बता दिया क्यों क्योंकि MPP बढ़ा है या तो सीथे आप रहा है याद रख लो जब जब MPP MPP बढ़ा होगा तो EP बढ़ा होगा पर कित से वन से क्लिएर अब आद इनुक्स से मारजिनल वेल्यू प्रोड़क्त क्या होता है वो less than होता है या greater than marginal value product जो है greater than होता है marginal input card से marginal value जो है बड़ा होता है marginal input card से marginal value product क्या होता है change in total value product upon me change in output ठीक है यह marginal value product होता है sorry change in input और marginal value product क्या होता है change in total cost upon me change in input यह होता है अपना marginal value प्रोडक्ट और यह होता है marginal input कास्ट, क्लिर है कि input में change करने पर आपके total value product है उसमें कितना change आ रहा है, input में change करने पर total cost में कितना changes आ रहा है, क्लिर है, तो यहां पर क्या होता है, इस zone में पहले zone में हमें production जो है, मिलता है, प्रोडेजन जो है क्या मिलता है मेक्जिमु मिलता है मतलब प्रोडेक्शन जो है इंक्रीज होता है मिनीमम रेट से यहां पर क्या हो रहा है marginal input कास तो कम है marginal value product जादा है मतलब हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर production तो हमें जादा मिल रहा है पर यहाँ पर क्या है input का जो level है वो कम है अभी हमने input बहुत कम दिये हुए यहाँ पर तो इंडिया के जो most of the farmer है वो इसी first zone में काम करते है क्या कि वो उनको जब input देना start करते हैं तो production तो जिसे हमने input देना start किया तो हमारा production भी क्या है increasing rate से increase हो रहा है total product marginality भी increase हो रहा है एपी भी increase हो रहा है तो यहाँ पर increase होना start कर देता है पर अभी क्या यहाँ पर input जो हमने क्या दिये है input जो हमने minimum दिये है input क्या दिये है, minimum दिये है, clear है, पर most of the farmer इसी जोन में काम करते हैं, तो इस risk में क्या होता है हमारा, जो marginal revenue ज्यादा हो जाता है marginal cost से, marginal revenue क्या होगा, ज्यादा होगा marginal cost से, अब marginal revenue क्या होता है, marginal revenue क्या होता है, यह होता अपना total revenue upon में total output मतलब output में change होगा तो total revenue में भी change होगा और marginal cast क्या हो जाएगी आपकी change in total cost upon में change in output output में change होने पर total cost में कितना change हो रहा है यह formula भी आप याद रख लेना ठीक है total revenue क्या होगा change in total revenue marginal revenue क्या होगा change in total revenue upon output output में change चेंज किया तो टोटल रिवेन्यू में कितना चेंज आ रहा है marginal cast होगा अगर input output में change कर रहे तो total cast में क्या चेंज आ रहा है उसको भले marginal cast बोलते हैं तो यहाँ पे marginal revenue ज़्यादा होता है marginal cost से पहले zone में क्यों क्यों कि आपने input देना शुरू किया आपका production भी ज़्यादा रहा है लेकिन यहाँ पे input आपने क्या दिये minimum दिये इसलिए इस zone को क्या बोलते है un-economic zone बोलते है ठीक है un-economic zone बोलते है clear है इसको sub-optimum zone भी बोलते है क्या बोलते है sub-optimum zone sub-optimum zone इसलिए बोलते है क्योंकि यहाँ पे production तो आपको maximum आ रहा है increasing rate से आ रहा है बट आपने input अभी proper नहीं दिये input कम दिये इसलिए इसको sub-optimum zone भी बोलते है clear है one by one सब चीज आपको समझ में आरी होगी मेरे खाल से आप यहां पे एक-दो one और रहा है gos or a p p p kya है बराबर है, देखो ना, दोनों point मिल गए यहां पे, यह इस point पे MPP और APP बराबर है, वहां पे यह पेला वाला जोन जो है, खतम हो रहा है clear है, मतलब यहां पे MPP और APP खतम हो रहे हैं, वहां पे EP की value क्या होगी, equal to 0 होगी, sorry, equal to क्या होगी, 1 होगी रटो के तो ऐसे confusion होगा कि 0 होगा, equal to 0 होगी या equal to 1 होगी रटो के तो confusion आएगा न कि यह बराबर तो है पर equal to 1 है या equal to 0 है तो आप क्या करो यहां रखो MPP की value 2, MPP की value भी क्या रखो 2, 2, 2, 2, 2, बराबर हो गया अब यह बना formula लगा तो कौन सा MPP upon में MPP बराबर EP तो 2 बटे 2 लगाओ के तो 202 cancel के आएगा 1 तो EP की value हो जाएगी 1 इस तरीके से निकालोगे तो कभी गलत नहीं होगी EP की value क्या हो जाएगी 1 मतलब जहां पर MPP और APP बराबर है वहाँ पर EP की value क्या है आपकी equal to बन है क्लियर है EP की value आपको रटने की ज़रूद नहीं पड़ेगी 1 मेंट ओके ठीक है यहाँ पर clear हो गया कि यह जो हमारा first zone कहाँ भी इंड हो रहा है जहाँ पर MPP बराबर है और EP की value 1 है clear यह हमारे first stage complete अच्छे से clearly आपको समझ में आया होगा एक बार आप देख लीजे पुरा clear अब हम बात करते second stage की ठीक है मैंने क्या बताया first stage में अपने इंडिया के जो most of the farmers होते हैं वो इस first stage में ही farming करते हैं क्योंकि उनको जो inputs है वो लगा देते inputs minimum लगा देते उनको production maximum मिलना start हो जाता है और वो इसी zone में काम करते हैं second zone में भी अपने MP के कुछ farmer काम करते हैं second zone में Punjab, Hariyana के लोग Punjab, Hariyana के लोग second zone में काम करते हैं उस economic zone में ठीक है अब हम बात करते हैं second stage की stage second इसी को बोलते है rational zone rational zone clear है first zone में क्या था production तो अपने को increasing mill rate से मिल रहा था क्योंकि input हम minimum दे रहे थे तब भी मिल रहा था बट वहाँ पर क्या था profit maximization नहीं था maximum production नहीं मिल रहा था ठीक तो वो maximum production हमको यहां मिलेगा अब यहां पर CDC बात यह start कहां से होगा इसी तरीके से हमको चलना है जो first stage में जो point follow किये थे कोड़ यहां पर Chos kız start कहां से होगा जहां पर MPP और APP income बराबर मतलब इस्स जाट कहां से होगा जहां पर MPP और APP बराबर जहां पर पहला stage स्टेस कातम होगा माहिं से दुसरा चालू ओगा तो जहां पर MPP और APP बराबर है वाह से यह सुरू रहे हम MP Recomm...! पर यहां पर ध्यान रखना देखो एपीप क्या है एपीप मेक्जीमम है ध्यान रखना इस पॉइंट पे एपीप और एपीप तो बराबर हो गए पर यहां पर क्या देखो इसी पॉइंट पे जो है अपना एपीप जो है वो मेक्जीमम है याद रखना यह एक राप थोड़ MPP और PP बराबर होते हैं या EP 0 होता है या Pine 0 होता है या या AP 0.A.P sorry AP 1 होता है जहाँ पर EP 1 होता है या MPP बराबर होते हैं वहाँ पर जो है MPP maximum होता है first point हो गया हमारा second अभ यहाँ पर देखो यह अपनी क्या line है यह PP वाली line है और यह यह नीचे वाली MPP वाली यहां पर क्या हो गया अब एपपी जो हे greater than हो गया mpp से ठीक है mpp greater than हो गया ftp से clear अब यहां पर क्या होगा है सोगा ना यह लाइन आ प्पी वाली उपर हो गदीभाली नीचे ठीप्ड़़ेपी से क्हें यहां पर दोनों decrease हो रहे हैं मतलब हम यहां लिख सकते हैं कि APP और MPP decrease throughout the zone throughout the zone मतलब MPP और APP दोनों जो है पूरे zone में second zone की बत करों पूरे zone में क्या हो रहे हैं decrease हो रहे हैं ट्रेर fourth की बात करते हैं ठीक है fourth अब क्या आएगा यहां पर TPP की बात करते हैं TPP क्या होगा यहां पर TPP जो है increase होगा but decreasing rates है TPP अब increase होगा क्योंकि यह थोड़ा सा ग्राब थोड़ा सा नीचे जुक के उपर जाता है तो यहां पर TPP क्या होगा increase होगा decreasing rates है clear है fifth point पर आ जाओ यहां पर क्या था TPP बड़ा है MPP से तो वही लगा दो आप कि यहां पर TPP क्या होगा आप 4 होगया MPP क्या होगया यहां पर 2 होगया तो MPP बराबर आप TPP करोगे formula लगाओगे EP का तो आपकी EP की value क्या निकल क्या आएगी 2 बड़े 4 मतलब क्या जाएगा point 5 आईगी point मतलब यहां पर EP की value क्या होगई आपकी less than 1 होगई मतलब यहां इस zone में आपकी EP की value क्या होजाएगी less than 1 clear है less than 1 होजाएगी ठीक है रटने की ज़रत नहीं है यह formula आपको दिमाद में रखना है value अपने इसाब से मान लीजे जो बड़ा है उसके से बड़ी value मान लीजे छोटा है उसे छोटी value मान लीजे formula में रख दीजे आपको अंसर आजाएगा ठीक है next point की बात कहते है next point क्या होगा आप यहां पर यह देख लिया हमने देख लिया TPP वाला हम देख लिया अब यहां पर क्या ही बात है यहां पर बायत क्या आती है कि यहां पर जो marginal value product होगा वो बराबर हो जाएगा marginal input card से यह क्या होती है मैंने पहले वाले stage में बता दिया marginal value product क्या होता है marginal input card क्या होती है clear फिर यहां पर क्या होगा marginal revenue बराबर हो जाएगा अगले वाले में देज दिन आईए पर यह सब practical का time है इसको किसी दिन detail में बात करेंगे अभी आपकी exam point of view से जो पता रहा हूँ उसको समझिए ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा यह जो बराबर हो जाएंगे इसके इसके बराबर यह इसके बराबर हो जाएगा आप यहाँ पर क्या होगा यह दोनों बराबर यह दोनों जब बराबर हो जाएंगे तो इसको हम क्या बोलते हैं economic zone economic zone या profit maximization zone यहाँ पर profit का maximization होता है और हमारे देश के जो पंजाब और हर्याणा इसके जो फार्मर है वो इस second zone में फार्मिंग करते हैं वो input उतना लगाते हैं optimum input लगाते हैं optimum output लेते हैं ठीक है मतलब उनका marginal cost और marginal revenue बराबर हो जाता है clear है यहाँ पर हम बात करेंगे और क्या आजाएगा हमारा economic zone बोलते है profit maximization zone होते हैं clear है यहाँ याद रखना Punjab और हर्याणा के लोग इसी में farming करते हैं अब यहाँ पे in point कि बात करते कि यह कहाँ पे in हो रहा है कहाँ पे in हो रहा है ठीक यह गए हो जो चोहीं हो देखो यह MPP क्या है यहाँ पे आगे निछे मतलब यहाँ पे MPP क्या हो गया 0 मतलब क्या हो Stevens MPP क्या हो गए यहां पर जिरो क्लियाइए और इसको ECONOMIC JOHN चोना क्यों पोलता है यहां पर लिक लिए पर पले के बारे में कि हाँ पर TPP जो है इंट प्ऊएट पर लिख लो इंट पोईट पर क्या होगा यहां पर TPP क्या हो जाएगा मैक्जीमाम हो लगना क्यों हुझाएufen जाएका मेग्जीमाम क्यूंकि यहां पर एंपी हो रहा है जी रो हो रहा है ज़ियाद रखना इस पॉइंट और इस पॉइंट पर हिंहा पर क्यों यौरा है ट्यून हो रहा है कोई चीजो रटार रें रायो सब्सक्राव कोचिन पूछा जाता है कि यहां पे-पि-पी-पी-पी-पी-डी किशुन पूचा जाता है कि यहां-पर यहां-पर इस-वेल्य का यह आपकी 0 हो जाएगी, E-P की value 0 हो जाएगी, कैसे 0 हो जाएगी, भाई, यहाँ पर E-P की value क्या हो गई 0, और 0 के बटे में आप कुछ भी रोखो, E-P की value क्या आएगी, 0 ही आएगी, clear है, E-P की value 0 हो जाएगी, तो यह हमारा second zone है, और इसी zone को क्या बुला जाता है, optimum zone बुला जाता है, क्या बुला जाता है, optimum zone बुला जाता है, clear है, economic zone या optimum zone बुला जाता है, ठेक है, next बात करते हैं, third zone की, एक cut point अगर मुझ मीस हो गया हो, तो आपको सारे notes में मिल जाएगा, detail में पुरा उसको अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना, clear है, कहीं कुछ doubt रहे जाए तो, पूछ लेना, अब बात करते हैं, third stage की stage, third, इसको भी क्या हम बोलते हैं, irrational बोलते हैं, irrational zone बोलते हैं, irrational zone इसको बोला जाता है, समझना बहुत जरूरी है, बहुत इंटरेस्टिंग टोपिक है, बच्चे हीं compute हो जाते हैं, कब EP बढ़ा होगा, कब चोटा होगा, कब 0 होगा, कब Nupeddy होगा, MPP कब बढ़ा चोटा होगा, बहुत compute होना होता है, अब 30 stage बात करें, start कहां से हो रहा है, तो series बात है कहां से start हो रहा है, जहां पर MPP 0 है, TPP क्या है, maximum है, भीया, यह MPP 0 हो गया है, TPP maximum हो गया, इसी point से, तो 30 stage stage हो रही है, ठीक है, second point क्या है, यहां पर देखो, APP देखो क्या हो रहा है, decrease तो हो रहा है, पर यह उपर ही है, इस line की नीचे नहीं आ रहा है, यहां पर क्या हो रहा है, बारा, APP जो है, decrease तो हो रहा है, decrease बट, positive है, याद रखना ही है, यह पुछा जाता है कि third zone में, APP decrease होता है, बट वो positive हो रहता है, यहां पर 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 यहां पे decrease होगा increasing rate से मतलब यहाँ पे अब हमारा नुक्सान होना चालो हो गया अब जो total product हो decrease होना चालो करेगा increasing rate से clear है और क्या हो गए यहाँ पर EP की value क्या होगी सीधी सी बात है भी है यहाँ यहाँ पर EP क्या हो गया negative हो मतलब अगर में यहाँ पर minus 4 रखो cancel करूंगा तो minus 2 यह आएगा अब मतलब EP की value क्या है less than 0 यह minus 2 कहाँ आएगा इधर ही आएगा 0 के इधर बनलब EP की value क्या होगी greater than less than 0 यह negative होगी है सारा EP का concept formula पर है आप value रखके निकाल सकते हो clear है और क्या हो जागा यहाँ पर मार्जिनल वेल्यू प्रोड़क्ट है वह greater than हो जाएगा सोरी less than हो जाएगा marginal input कास से मतलब यहां कास जदा हो गई और हमका output का मिल रहा है मतलब marginal revenue जो है less than हो जाएगा marginal cost के मतलब इसको हम क्या बोलेंगे इसको भी un-economic zone बोलेंगे या फिर यह वो zone है जिसमें farmer को अगर free में भी resources मिल जाए free में भी output दे दे तब भी उसको farming नहीं करना चाहिए अगर वो farming करता है यहाँ पर तो उसको double loss होते है क्लियर है इसको मतलब क्या बोलते है supra optimum zone मतलब यह भी un-economic zone है या बोली नहीं सकते है इसको तो यहाँ पर होता क्या है अगर farmer को अगर free में भी resources दिया जाए free resources are available तब भी उसको क्या करना चाहिए not use उसको use नहीं करना चाहिए अगर वो use करता है तो क्या होगा double loss होगा क्या होगा double loss होगा पहला एक तो क्या होगा production जो है वो क्या होगा decrease होगा दूसरा जो additional cast आजाएगी किसकी जो additional input उसने दिये है additional cast of input वो खर्चा भी उसको जलना पड़ेगा क्या यहाँ पर maximum हमने उसके बाद अगर आप और irrigation देते हो मान लो हमने पढ़ा है कि हमें 6 irrigation देते हैं वीट के अंदर ठीक है छे irrigation की recommendation देती है मिलती है तब आप कितना को ले पाते हो production माना की चल आप एक विगा की बात करें तो 15 quintal ले पाते हो ठीक है अगर आपने इरिकेशन बढ़ा के साथ कर दिये तो आपके असोसरियों के में ज्यादा सजेस्ट किया जाता है कि अगर आपको इस zone में free में भी आपको रिसेशन मील जाए कोई आखे दे जाए कि लिए भाई मेरे केत में पानी अपने लगा ले तब भी नहीं लगाना ठीक है तो भाई यह पूरा concept प्रोडक्शन फंक्शन कर्व का अगर कहीं कुछ डाउट रहे गया हो तो पूछ लेना clear है मेरे हिसाब से इस से भाई आपको कोई question नहीं जाने वादा ठीक बस आज हम सुरू करेंगे principle of least cost combinations ठीक है यह factor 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 production relationship के अंदर आता है जो हमने production function में तीन relationship पढ़ेते factor product relationship factor factor relationship और product product relationship इससे पहले वाली class में हमने पुरा graph समझा था वो factor product relationship के अंदर था यहाँ पर हम समझ रहे है principle of least combination यह factor factor ठीक है धियान रखना किसके अंदर आता है यह factor factor relationship के अंदर factor production function के अंदर आता है यहीं से आपको समझना है यहाँ क्या बात हो रही least cost combination की बात हो रही मतलब हमें यहाँ पे दो या दो से अधिक ऐसे factor का combination लेना है जिससे हमें वो उतना ही production मिल सके कम cost पर क्लियर है कैसे समझेंगे इसको यह हमारा output हो गया यहाँ पर हमने लेलिया function यह x1 and x2 यह हमारे क्या है यहाँ पर दो input है क्लियर है यह क्या है दोनों यह दो हमारे पास क्या है यहाँ पर input है input आप कुछ भी ले सकते हो ठीके irrigation ले लो fertilizer ले लो जो भी input आप मान सकते हैं यहाँ ठीके यह हमारा क्या है यहाँ यहाँ यह हमारा production किसी भी crop का हो गया फॉर एक्जामपल यहाँ माना कि पहले हमारा जो production आ रहा था वह 10 कुंटल आ रहा था हमारी cost आ रही थी जैसे हमने यहाँ पर एक्सपन एक्सटू एक्सट्री और एक्सपॉर यह हमारे पास चार इंपूट है क्लियर है चार इंपूट कोई भी हो सकता irrigation fertilizer हो गया आप insecticide लेलो seed लेलो यह सारे इंपूट है जो हम प्रोब के production के लिए अपनी फिल्ड में देते हैं fertilizer हो गया irrigation हो गया sawing method हो गई सारे पहले हमारे प्रोडक्शन के आया 10 कुंटल आया तो हमने कौन से मालो यह एक्स वन और एक्स त्री इंपूट लिया था ठीक है एक्स वन और एक्स त्री इंपूट लिया था तो यहाँ पर हमारी जो कॉस्ट आई थी यह वन थाउजन रू 800 रूपे क्लियर है मतलब यह principle क्या बोलता है कि हमें ऐसे combination लेना है जिससे हमें production तो उतना ही मिले पर हमारी cost जो है वो minimum हो जाए लिए यहाँ पर यहाँ पर देखो X1, X3 ले रहे था आपकी कास्ट 1000 रूपे आ रही थी X1 और X2 ले रहे था आपकी कास्ट 800 रूपे आरे यहाँ पर 200 रूपे का आप फाइदा हो रहा है तो यहाँ पर फार्मर को यही समझना है कि हमें ऐसा combination लेना है जिससे हमें गया मिल प्रोडक्शन तो उतना ही मिल जाए बड़ हमारी कोस्ट कम हो जाए यही बोलता है यह प्रिंसिपल क्लियर आपको समझ में आगया पुरा कि क्या list cost combination क्या है production उतना ही रखना है ऐसा combination लेना है जिससे हमें production ज्यादा मिले और हमारी cost जो है minimum आए ऐसा combination हमें लेना है अब इस combination को समझने के लिए एक curve होता है इसो quant curve उसको समझना भी ज़रूरी है इसो quant curve यहाँ पर ISO का means क्या होता है ISO means होता है equal और quant मतलब होगा quantity वही बात हो रही है equal quantity means हमें quantity production तो उतना ही मिले पर हमें combination कुछ ऐसा लेना है कि हमें production से मिले तो ISO current curve का यहाँ पर मतलब क्या होता है कि all possible combination of various input मतलब जितने हमारे पास बहुत सारे input है इन में से हम सारे combinations को check करना है ठीक है कि किसमें जो है capability है same production equal quantity मतलब same output produce करने की clear है यहाँ पर समझ लीजिए मतलब क्या हो गया all possible combination of various input like x1 x2 कोई भी combination हो सकता है all possible combination समय देखना है तो कोई भी combination x1 x2 हो सकता है जो क्या हो physically capable for producing same quantity of output इसको बोलते हैं iso point समझ गए कि हमें वो सारे combinations लेना input के जैसे x1 x2 हो गया x1 x3 हो गया x1 x4 हो गया जिसमें capability हो same quantity output की produce करने की जैसे मैंने यहाँ पर example से समझाया इसको बोलते हैं iso point होता क्या iso point यह हमारा होग़ x-axis and y-axis clear है तो जो iso point कर वा है यहाँ पर various quantity हम लेंगे यहाँ पर हमारा क्या होता है inputs होता है यहाँ पर क्या होती quantity मतलब जो production आउट्फूट आएगा यहा पर यहाँ पर क्या आईगा output आइगा यह input होगग है पुदाएगा तो इसका जो graph बनता है वो कुछ इस तरीके से बनता है clear है मतलब left से right downward moment करता है करो के से left to right ये इस तरफ left है इस तरफ right है तो left to right ये downward moment करता है ये हमारा क्या होता है आईसोक्वेंट करो होता है ये कैसे बनता है इसके लिए हमें पुरा एक example numerical लेना पड़ता है जो अभी फिलाग हम नहीं ले सकते क्योंकि इतना time नहीं हमारा पस आपको समझना है कि इस तरीके का होता है left to right ये क्या करता है fall करता है downward moment होता है इसका कहा से left से right तक दूसरी चीज़ इस कर में और क्या है मैं आपको properties बता रहा हूँ आई-so-band की दूसरी फिस क्या है ये यहाँ पर क्या है origin है इस graph का क्या है origin point है तो origin से किस तरह देख रहा है देखो नीचे की तरह उठा हुआ है मतलब इसको क्या बोलते है convex origin से क्या होता है ये convex होता है दियानकना origin से convex होता है clear अब यहाँ पर ये जो पुरा graph है ये किसी को intersect नहीं करता ये ऐसे आएगा घूंके ऐसे निकल जाएगा मतलब क्या आगा non intersect क्या करता है ये non intersecting किसी को intersect नहीं करता clear है अब इसमें और क्या चीज़ होगी ये main काम क्या है मतलब ये iso-can curve जो है हमारा ये क्या indicate करता है तो iso-can curve जो है ये indicate करता है marginal rate of technical substitution और ये ही question exam में पूछा जाता है clear है कि iso-can curve है हमारा वो क्या indicate करता है तो iso-can curve indicate करता है marginal rate of technical substitution marginal rate of technical substitution क्या होता है कि एक factor में जब हम increase करते हैं तो दूसरा factor decrease हो जाता है यहां पे भी हमने दो input लिए अगर एक factor में कुछ हम increase करेंगे तो दुसरा factor decrease होगा एक factor में unit से increase किया तो दुसरा factor decrease होगा यह marginal rate of technical substitution होता है और isocent marginal rate of technical substitution को ही क्या करता है indicate करता है यह question पूछा जाता है clear है तो यह अब यहां पे एक और चीज़ समझ लीजिए कि यहां पे अगर यहां पे और isocent बने ठीक है इसी graph में क्या होगा है यहां पे number of isocent और बन जाते है यह isocent 1 होगा है ठीक है इसको मैं बोल दू I1 यह isocent 2 यह isocent 3 और यह isocent 4 यहां पे क्या होगा है number of isocent क्या है यहां पे number of isocent है तो जब number of isoquant जब हम show करते हैं इस graph में तो इसको isoquant map बोला जाता है क्या बोला जाता है isoquant map ठीक है isoquant map बोला जाता है clear है isoquant map क्या show करता है यह जो isoquant map है यह क्या show करता है shape of production surface production surface shape of production surface को यह indicate करता है clear है हमने समजा लिसकास expos combinations क्या होता है isoquant curve क्या होता है और इसी में अगर हम और isoquant बनाते हैं तो उसको number of isoquant तो उसको क्या बोलेंगे isoquant map बोलेंगे और isoquant map क्या show करता है shape of production surface को show करता है clear next हम बात करेंगे iso cast line की कुछ terms है ये जो list cost combination जो हमारा principle है इसके अंदर use होते है clear है ये terms है इसी के basis पे हम list cost point जो है वो हम निकालते है ठीक है कि कौन सा ऐसा point है जहां पर हमें सबसे कम cost आती है और production उतना ही मिलता है ठीक है production तो हमारा same रहेगा और जो हमारी cost है list cost combination बोलते हैं तो यहां पर हमने आइसो कॉस्ट से तो यह समझाए कि कौन सा commission लेंगे तो हमारा list cost point आएगा अब यहां पर बात करते हैं आईसो cast line की आईसो कोस्ट line इस आईसो कोस्ट line को क्या कहा जाता है price line भी कहा जाता है price line और भी बहुत सारे नाम है इसको आपको notes में मिल जाएंगे price line भी बोलते हैं buzzard line भी बोलते हैं इसको ISO outlet line भी बोलते हैं तो यह क्या होता है यह भी क्या करेगा यहां पर भी सारे possible combinations है वो भी लेंगे पर जो given outlet fund है मतलब जो cast हमें दी गई है या जो cast जो fund allocated है उसके reference में जो combinations हम ले रहे हैं उसको हम बोलेंगे ISO का स्लाइड मतलब क्या होगा माल लो यह total cast है यहां पर हमने क्या लिया PX यहां लिया हमने क्या price किसकी X1 की cost हो गई यह जो cost है किसकी X1 की plus PY यह किसकी cost हो गई यह PX2 ले लो PX1 PX2 यह X2 की cost हो गई तो यहां पर हमने combination लिया X1 X2 उसकी क्या लिए जो हमें fund allocate था या जो outlay of fund था जो cost थी उसको भी हमने input के साथ multiply किया यहां पर ठीक है इस input के साथ उसकी cost को multiply किया इस input के साथ इसको cost को multiply किया तो हमारी क्या आएगी total cost आएगी तब ही तो हमें पता चलेगा कि किस combination में हमारी cost minimum है तो ISO cost line से वो पता चलता है तो ISO cost line क्या होता है यहां पर भी same जाएगा कि all possible combination of various input that would be that would be purchase with given outlay of fund ठीक है given outlay of fund इसी को बोलते है list cost line ISO cost line इसी को बोलते है मतलब हमें वो जो हम various input हम use कर रहे हैं ठीक है जिनको हमें purchase किसे given outlaw person के साथ जो हमने purchase की है मतलब यह x1 की cost क्या हो गई मतलब इस cost में हमने purchase किया x2 को इस cost में purchase किया तो total cost इस दी आई फिर second combination लेंगे माल लो x1 और x3 दी रिया तो उसकी cost के साथ multiply करके उसकी total cost निकालेंगे तो कौन सी cost हमारी minimum में यहां से बता चलता है ठीक है यहां पर जो हमारा graph बनेगा वो क्या बनता है कुछ इस तरीका से बनाता है जो least cost जो line है वो straight line बनती है यह straight line क्यों बनता है क्योंकि यहां पर जो हमारी quantity हम purchase कर रहे है उससे जो हमारा price ratio है या price जो है वो effect नहीं करती एक है कि जो हमारा price है factor price है यहां पर input की जो price है वो कितनी भी quantity हम purchase करें प्राइस उतनी ही रहना इसलिए यह curve जो straight line बनता है ध्यान रखाना ISO cast line जो है वो इसका जो graph है वो straight line बनता है क्यों straight line बनता है क्योंकि यहां पे हम कितनी भी quantity purchase करें price ratio उतना ही रहेगा price उतनी ही रहेगी इस वज़े से यहां पे क्या है यह state line बनता है x axis and y axis यहां पे भी same चीज़े यह क्या है यहां पे horizon है तो जैसे ही हम total resources increase करते हैं क्या मतलब total input हम increase करते हैं यहां पे total resources increase करते हैं तो यह जो graph है यह जो line है यह origin से दूर हो जाती है ठीक है यहां आ जाएगी इस तरीके से जैसे हम क्या करेंगे total input या total resources को increase करते हैं बढ़ाते हम input को तो यह line जो है हमारी state line यह shift करती है origin से दूर हटती है मतलब क्या होगा total resources increase to the line of isocast line away from the origin मतलब क्या होगी यह line से दूर होगी clear है धियान रखना है इसे questions बन जाते हैं और क्या मना मना state line बनेगा state line क्यों बनेगा कि हम क्या करेंगे कितनी भी quantity purchase करें उसकी जो price है वो same रहेगी इस वज़े से इसका graph state line बनता है clear है इंडिकेट करती है ratio of factor price ratio of factor price को indicate करती है धियान रखना यह क्या indicate करती है ratio of factor price मतलब जो input की price से उसको indicate करती है और हम कितनी भी quantity purchase करें यह same रहती है इसलिए इसका graph state line बनता है clear है यह हमारा ISO cash line price line, budget line complete हुआ next हम बात करते है इसलिए हुटा ISO airline क्या होता है ISO airline मतलब क्या है यह ही अब दीरे दीरे सारी हम बात कर रहेंगे कि一些 costpower point कैसे आएगा किस तरीके से बनता है list costpoint अब हम बात करेंगे यह पर ISO क्लाइन की ISO क्लाइन ISO क्लाइन ISO क्लाइन बात क्या होता है आइसो मतलब equal होता है client मतलब होता है inclined तो आइसो क्लाइन क्यों होता है एक AC line होती है जो least cost combinations वाला जो point होता है input का सारे output के लिए उसको connect करने का काम करती है ठीक है यह मैं लिख सको यहाँ पर a line connecting least cost combination of input for all output input for output मतलब AC line जो least cost combinations को input के जो least cost combination है input का उसको connect कर रही है all output level के all outputs के लिए है तो यहाँ पर क्या होगा यह वाली जो line होगी है हमारी यह वाली line इसको बोलते है isocline line क्या बोलते है इसको isocline isocline line इसको बोला जाता है ठीक है मतलब AC line जो क्या कर रही है least cost combinations of input of all output कैसे है यहाँ पर क्या होता है हमारा यहाँ भी हमने क्या बनाया यहाँ पर क्या होता है यह हमारा होता है आईसो कोईट क्लियर है क्या होता है आईसो कोईट ठीक है यह हमारा यहाँ पर हो क्या आईसो कोईट यह आईसो कोईट तो यह जो लाइन है हमारी यह लाइन क्या करेगी connect करेगी all input level पर आईसो कोईट को क्या कर रही है list class combinations input all output level को connect कर रही है तो यहाँ पे ठीक है यहाँ पे जो point अब यहाँ पे होता क्या है यहाँ पे वो आली line भी रहेगी आईसो class line यहाँ पे क्या होगी आईसो class मैं इसको फिर से अच्छे से बना देता हूँ ताकि आपको clearly समझ में आए होता क्या इसमें आईसो class line मतलब वो line जो list class combinations को connect करेगी आल आउटपूट लेवल पे तो यहाँ पे हमारा क्या होता है यह क्या है input और output लेवल है इतना input दोगे तो आपको इतना output आएगा यह हमारा input है और यह हमारा क्या है y axis यह हमारा क्या है output है तो यह input आपने इतना दिया इतना output यह input यह output यह input और यह output तो यहाँ पे होगा क्या यहाँ पे आपका क्या है आईसो कांट है ठीक है यह आपका क्या है यहाँ यहाँ पे आईसो कांट है क्लियर अब यहां पर आपकी आइसो कास लाइन है आइसो काला इसकान की बनाया था बदाया था मैंने कि वो भी क्या है और पॉसिबल कॉंबिनेशन ऑफ इंपोर्स उसमें क्या होगा पर्चेस विद गिवन आउटलेफ़न जो हमने एक आउटलेफ़न में दिया गया था उसम यहां पर क्या होगी है यहां पर आइसो कास्ट है और यह लाइन क्या है आईसो कास्ट है आइसो काश लाइन है ठीक है तो यहां पे यह जो पॉइंट हमारा निकल के आता है ये वाला पॉइंट इसको हम बोलते हैं लिस्ट कॉस्ट पॉइंट ये क्या होता है लिस्ट कॉस्ट पॉइंट होता है ठीक है ये पॉइंट क्या होता है हमारा लिस्ट काश पॉइंट होता marginal rate of factor substitution क्या हो जाता है equal to marginal cost clear है यह चीज़े सारी इस graph में हमने तीन चीज़ समझ रहे है ISO coin भी समझ रहे है कि ISO coin क्या है ISO cost line समझ रहे है ISO cost line के उपर ही क्या रहता है यह list cost combination रहता है मतलब list cost combination किस पर demand करेगा यह question बनता है कि list cost combination जो point है हमारा वो किस पर best है based on price line, price line पर based है price line मतलब ISO cost line, ISO cost line पर based है ध्यान रखना इस वाली line पर, इस वाली line पर best होता है हमारा list cost combination, clear है यह tangent to firstly ISO coin, मतलब यह पहले tangent मतलब यहाँ क्या होता है ISO coin पर tangent मतलब क्या होता है इस वाले point पे जहां पे चूके निकल रहा है वोज पॉइंट पंअ लिस कास Charles point बोलते हैं मतलब I least他說 point है मारा वो price line पे depend करता है कोशन यहां पे बनता है clear तो यह iso point हो गया हमारा iso cash line हो गई और i so client हो गया अब होता क्या है एक और चीज़ यहाँ पर साथ में ही समझ लीज़े एक होता है expansion path expansion path ठीक है expansion path क्या होता है expansion path क्या होता है just similar to isocline होता isocline के जैसा ही होता है यह क्या कर रहा है यहाँ पर connect कर रहा है list class combination को expansion path क्या करेगा all list class combinations को connect करेगा connect to each other मतलब क्या करेगा join to all list cost point to each other इसको बोलते expansion part मतलब यहाँ भी क्या होगा यह पहला list cost point है C1 यह दूसरा list cost point है C2 और यह तिसरा list cost point है C3 इन तीनों को connect करना जब इस तीनों का हम connect करेंगे तो इसी line को हम क्या बोल देंगे expansion part ठीके iso client जो हमारी line थी iso client line क्या थी कि यह list cost combinations को connect कर रही है input to all output level पर जब हम क्या करेंगे यहाँ पर list cost point सारे की यह first वाला list cost point second वाला list cost point और third वाला list cost point अब तीनों को जब हम joint करेंगे तो हम उसको बोलेंगे expansion part और एक time में सिप एक ही expansion path हो सकता है clear है कि any particular conditions only one expansion path is possible ठीक है third one expansion path होने के लिए iso client का होना जरूरी है तो for expansion path iso client is necessary ठीक है expansion path के लिए क्या होना जरूरी है iso client का होना जरूरी है iso client is necessary clear Crypto Conversation product-product relationship उसमें हम forms की बात करेंगे कितने forms होते हैं GOD में यहां पर जितनी वी चीजह ही सारी हमने डिस्कस कर लिए जहां से poor conscience बन सकता है सारी चीजह हमने डिस्कस किये clear है फिर भी doubt रहे जाता है तो note में पढ़ लेना है ठीके है पर पर आपको ओर बी एक्सा सिज Bowl जाईए एकREAM आपर पर प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट लेशनजीब पर्ड़क्ट पमर्री सिप्रोड़क्ट वीव क्ला सब्सक्राइब है प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट रिलेशनशीफ प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट र्लेशनसीफ ले की continued कि हमने डिसकस किया था इंया पर क्या करते हैं यहाँ सा प्रींसिपर लूओस पिंसिपल ओपरजिटी कास्ट पिंसिपल ओप एक्वी मार्जिनल रिटन यूज होता है इस सारा चीज मैंने आपको पहले बता दिया है तो यहां पर हम बात करेंगे आज इनके फॉर्म की फॉर्म ओफ प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट रिलेशनसिफ ठीक है फॉर्म क्या होता है फॉर्म प्रोड़क्ट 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 क्या होता है यह वो प्रोड़ूस होता है जो एक सिंगल प्रोड़क्शन प्रोसेस में प्रोड़ूस होता है ठीक है ऐसे प्रोड़क्ट जो सिंगल प्रोड़क्शन प्रोसेस में प्रोड़ूस हो बबुसा भी मिलेगा तो एक single production process है वीज हमने grow किया और harvest किया है एक single production process है यह clear है for example मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर wheat की तो wheat हमने यहाँ पर क्या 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 wheat की sewing की और last time क्या करते हैं harvesting करते हैं तो यह क्या है पूरी एक single production process है मतलब क्या है यह इस wheat का production हमें लेने के लिए wheat का production लेने के लिए एक पूरी क्या होनी चाहिए single production process single production process से जो हमें produce मिलता है उसी को हम क्या बोलते है joint product बोलते हैं अब single production process से हमें कौन सा produce मिलता है तो हमें क्या मिलता है यहाँ पे main product प्लस क्या मिलता है यहाँ पे by product clear है main product मिलता है साथ में by product मिलता है joint product क्या हो गया एक single production process जैसे हमने wheat को grow किया grow करने से लेके harvest हारवेस्ट कर लिया तो एक सिंगल प्रोडक्ष्ट जब तक वह process पूरी नहीं होगी पूरी एक single process पूरी नहीं होगी हमें main product और buy product नहीं मिलेगा for example मैं बात करता हूं short period की short period की बात करता हूं ठीक है शोट period की short period में joint period में हमें क्या मिलेगा सिफ one product मिलेगा सिर्फ उन प्रड़टि मेलेगा क्यों मिलेगा यहां पर पूरी प्रोसेस होने में SINGLE प्रोड़क्शन होने में m spoke मैं क्या लग रहा है यहां पर 4 मंध लग रहा है इन प्रोसे asked में बात कर हूँ कि यह पूरा single production process है मतलब long period है जहाँ पर एक cycle पूरा हो रहा है तो हमें हमें 2 produce मिलते है main product और by product इसी को बोलते है joint product clear है example से समझ लीजे मतलब example क्या हो जाएगे यहाँ पर wheat wheat के साथ क्या मिलेगा उसका भूशा rice, rice के साथ क्या मिलेगा उसका भूशा ठीक है, और क्या हो जाएगा kettle plus उसका क्या मिलते है हमें manure और यह बहुत सारे example है ground nut प्लस उसका क्या मिलेगा halm ठीक है, butter के साथ butter milk हो गया ठीक है, और meat के साथ wool हो गया, यह सारे क्या है by product है, clear है, सारे by product है यहां से example, आपको exam में ऐसा कुछ आजाएगा के wheat plus extra जो है example है, joint product का complementary product का, supplementary product का, competitive product का, आपको पता होना चीए wheat plus extra, यहां पे main product और by product दोनों है, तो वो joint product कहलाता है, graph कुछ इस तरीके से बनता है, इसका graph important नहीं है तो यहां पे कुछ इस तरीके से, ठीक है यह एक product जाएगा आपका और यह दूसरा product जाएगा यह variety one हो गई, variety two tea तो यहां पे आपको क्या मिलेगा, extra मिलेगा और यहां पे मिलेगा आपको grain यह इतना important नहीं है, आपको क्या है मैं एक्जांपल याद रखना है, के wheat plus extra जो है, wheat joint product के है rice plus extra आए, तो joint product है cater plus manure आजाए, grounder plus halm आजाए meat plus wool आजाए, मतलब मान के साथ आपको क्या मिल रहा है, रेशा भी मिल रहा है उन मिल रहा है, तो यह सारे example क्या होंगे joint product के होंगे, clear है next हम आप बात करेंगे complimentary product की यह most IMP topic है यहाँ से questions बनता है, ठीक है आपको example दे दिया जाएगा, पूछ ले जाएगा कि कौन से product है, joint है complimentary है, यह product के place पे enterprises भी लिखा हुआ आता है joint enterprises, complimentary enterprises, supplementary enterprises इस तरीके से भी दे देता है ठीक है, तुम्हाँ पे confused नहीं होना product और enterprises एक ही बात है clear second हम बात करेंगे यहाँ पे complimentary की complimentary product complimentary product में क्या होता है complimentary मतलब होता है पूरक complimentary क्या होता है बच्चो complimentary मतलब होता है यहाँ पे कि अगर एक product मैंने यहाँ पे ले लिया दो product, एक y1 हो गया, एक y2 हो गया यह दो product है हमारे पास, ठीक है एक Y1 हो गया, एक Y2 हो गया, example भी ले लेते हैं, यह Y1 को मैंने माल लिया wheat, और Y2 को माल लिया मैंने gram, clear है, gram क्या है, यह leguminasy group है, इसमें क्या होते है, leguminasy group है, यह क्या करता है, nitrogen का fixation करता है, यह leguminasy group है, इसमें क्या होते है, इसके roots में क्या होते है, गठाने होती है, जिसको हम लेख हुपों गलोमीन बोलते हैं जो atmospheric nitrogen को fixation का काम करता है तो हमने क्या क्या है यहाँ पर wheat और gram दो product excite showing के ठीक है grow किये तो जब nitrogen fixation करेगा तो इस nitrogen का benefit किसको मिलेगा wheat को मतलब की यहाँ पर gram की crop में increase हो रही है यह crop में क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है तो इसमें जो nitrogen fixation हो रहा है उसके वज़े से इसको भी benefit भी हो रहा है तो यह भी क्या हो रही है increase हो रही है clear है मतलब complex के काम निमेंट सकत कि एक प्रोड़क्ट के इंगरीज होने से दूसरा प्रड़क्ट भी क्या हो increase हो same direction में यह उपर जा रहा है यह यह बी increase हो रहा है इनकेस क्या होजाई महालों को आपर प्रॉटक्ट हो जो क्या हुआ पैला प्रोडर्ट्ट डिक्रीज bo profits हो गा दूसरा प्रोडर्ट भी क्या होगा डिक्रिज होगा मतलब यहां पे सेम डायरेक्शन ही बात हो रही है、 same direction में क्या होगा यहांपे दोनों जाएंगे वीट और ग्राम में ने एक्जामपल लिया यह इसी का Bye highlighting ही कि वीचeline क्ला हमने लिया यहांपे ग्राम की उलूरे है क्योंकि ग्रंट की क्रोब क्या होगी उलती तो यूंसे एक के इंक्रीज वहने से ध्डूसरा भी इंक्रीज होगी एक के डीक्रीज वने से डूसरा भी डीक्रीज हो रहा है तो इसको बनतें कम्पूलिमेंटरी एक्जाम्पल आपका बेस यही है यहां प reached क्या हो जाएगा wheat plus gram और example क्या ले लो crop plus livestock clear है crop plus livestock क्या है यहां से आपको livestock से क्या मिलेगा manure मिलेगा जो crop को फाइदा करेगा crop से आपको क्या मिलेगा यहां पर feed मिलेगा manure के लिए तो दोनों एक दूसरे का कोンピर से क्या होता है की मार्जिनल केशन क्या होता है वह greater than one होता है मतलब क्या होता है की होता है में सब्सक्राइब करते हैं supplementary इंटरप्राइजरесс कि यह supplementary, third one हमारा क्या है, supplementary product, supplementary product, supplementary का मतलब supplementary आप लोग कापी अच्छे से जानते हो, कई आप सभी लोग degree college में पढ़े हो, supplementary मतलब क्या होता है, पूरक, जब हमारी क्या होती, copy, जब main copy भर जाती हम क्या लेते हैं, supplementary copy लेते हैं, तो यहां पर क्या होता है, supplementary मतलब क्या होता है, जिसे यहां पर मैं ले लेता हूँ, product one, product two, ठीक है, यहां पर y1, y2 मैंने product one, product two लिया है, मतलब क्या है यहां पर, कि एक product के increase होने पर, दूसरे product पर कोई effect नहीं पड़ता है, ठीक है, दूसरे product पर क्या होगा, no effect, कोई ग्वार एक्जम्पल्ived एहां मैं ले लेता हूँ, पॉर्टल गाड, ठीक है? बॉर्टल गाड ले लिया, मैंने वेजिटेपल और इसर औरैंनी यहां ले लिया सुगर्दे, क्लिर है, तो यहां पर क्या होगा, का कि बॉटर्कार्ट यह सुगरकेंद दोनों में और स्थे जोटी किल की आपना क्या है क्जा सी पूड़कार्ट तो इन में ऐसा कोई क्रॉप नहीं है कि जो नाइटेजन फिक्सिशन करें तो इस वाली क्रॉप को भी अफेक्ट करेंगा है ना तो यहां पर क्या है अगर कि एक के इंक्रीज होने पर किसी एक प्रोड़क्ट या एक इंटरप्राइज के इंक्रीज होने पर दूसरे इंटरप्राइज पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता मालो यह डिक्रीज हो रहा है तब भी इस पर क्या होगा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा नो इफेक्ट तो यहाँ पर जो हमारा दूसरा इंटरप्राइज होता है, एक के साथ दूसरा होता है, वो क्या होता है, यहाँ पर सबसीडरी इंटरप्राइज होता है, और उसका कॉंट्रिबुशन कितना होता है इंकम में, उसका कॉंट्रिबुशन जो होता है इंकम में, वो होता है 10%, ठीक है याद रखना कि जो एक दूसरा इंटरपाइजिस एक तो हमारा जिसे मालों है सुगरकेन मेन हो गया सुगरकेन यहापे क्या है हमारा मेन है यहाद रखना यहापे हमारा मेन है तो यहाँ पर यह क्या होगा हमारा सबसीडरी होगा वोटल कार्ट क्या होगा यहापे सबसीडरी होगा तो इसकी जो income का contribution होगा वो कितना होगा किवल 10% होगा यह याद रखना एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि supplementary जो product होता है enterprises होता है उसमें जो subsidiary enterprises होता है subsidiary product होता है वो कितना percent contribute करता है income में तो 10% करता है है clear है यहापर example क्या हो गया एक पूछ यह हो गया आपका bottle guard sugar can एक हो गया आपका crop plus dairy enterprises dairy enterprises यह भी दूसरे का effect नहीं करते हैं मैंने यहां लाइव श्टोक नहीं लिखा है दियान रखना यहां पर क्या था crop के साथ live stock था crop के साथ live stock था Groß यहां मैंने dairy enterprises लिखा है इसका crop के साथ कोई relationship नहीं है दूद मिल्क मकषन उसका crop के साथ कोई relation नहीं यहां पर live stock था जिदका एक अपस में relation था clear है तो यह supplementary enterprise होता है इसका ग्राप कुछ एसा बनता है लिए अगर आप किसे बनेगा यह आपका हो गया एक प्रोडक्ट यह आपका हो गया दूसरा प्रोडक्ट ठीर है तो हुआ जो इसमें भी कंडिशन वई है कि एक समय के बाद क्या हो जाता है यहां पर competition create करते हैं, एक समय के बाद इसमें भी क्या होता है, competition create हो जाता है, और इसमें marginal rate of product substitution, marginal rate of product substitution की value कितनी होती है, तो equal to zero होती है, धिशान अगना, equal to zero क्यों, क्योंकि एक product के बणने घटने से दूसरे product पर कोई effect नहीं पढ़ रहा है, जब कोई इफेक्ट ही नहीं पढ़ा है, तो marginal rate of product substitution क्या होगा? 0. अब यहाँ पर जैसे मैंने बताया था, पहले कि marginal rate of technical substitution. तो marginal rate of technical substitution क्या था? कि एक factor, वहाँ पर क्या था? factor था, marginal rate of factor substitution मतलब input की बात थी. तो एक factor में unit change करने पर दूसरा factor भी क्या हो रहा था? change हो रहा था, decrease हो रहा था. सेम यहाँ पर क्या है? marginal rate of product substitution. मतलब एक factor में, एक product में, एक product में आपको change कर रहे हो, तो दूसरा factor को क्या होगा? दूसरा factor भी क्या होगा? change होगा या उसको sacrifice करना पड़ेगा. clear है? बट यहाँ पर supplementary में क्या हो रहा? marginal rate of product substitution 0 क्यों है? क्योंकि एक product में change होने से, दूसरे product में कोई changer नहीं हो रहा है. जब change नहीं हो रहा है, तो marginal rate of product substitution क्या होगा? 0 होगा. clear है? next हम बात करेंगे, last का क्या है? competitive product या competitive enterprises. ठीक है? competitive से आपको समझ में आ रहा है, आप खुद भी competition exam की त्यारी कर रहे हो, तो आप अकेले तो करने रहे हो, competition क्यों बोला गया? क्योंकि और भी लोग है, बहुत सारे लोग है जिनके बीच में competition है, तो competition, last हमारा क्या है? या पर product? competitive product, competitive product या competitive enterprises. ये क्या होता है? simple सा है, कि एक product के बनने से दूसरे product का क्या होगा? कम होगा, एक product increase होता है, एक enterprises increase होता है, तो दूसरा product क्या होगा? decrease होगा, दूसरा enterprise क्या होगा? decrease होगा, ठीक है, मालो एक ही seat है, एक बच्चा select हुआ, तो दूसरा बच्चा select नहीं होगा, और अगर यह select होता है तो यह नहीं होता है मतलब क्या इन दोनों के बीच में competition है तो उसी तरीके से हम यहाँ पर crop को या जो हमारे enterprise जिसे product को भी हम सबस्ते है मतलब क्या होगा है यहाँ यह हमारे दो product है y1 और y2 ठीक है अगर यह increase होता है first product तो second product क्या होगा decrease होगा clear है यह y1 और y2 अगर यह decrease होता है तो यह हमारा क्या होगा increase होगा opposite direction में होता है değil hunky competition हमेशा क्या होगा यहाँ पर opposite direction होगी यह बहुए opposite direction एक product दोनो fiance में क्या होगे तो सिधी सी बात है एक के बढ़ने पर दूसरा कम हो रहा है तो marginal rate मतलब एक बढ़ रहा है दूसरा कम हो रहा तो यहां पर क्या हो जाएगा less than zero मतलब negative हो जाएगा यह याद रखना यही पूछा जाता है exam में value in की कि competitive जो enterprises है उसमें marginal rate of product substitution क्या होता है तो negative होता है या less than zero होता है example क्या लोग है आप इसमें example ले सकते हो two cereal crop दो cereal crop आप कोई सी भी ले लो ठीक है wheat और barley ले लिए आपने wheat और barley तो यह आपने होगा क्या इन दोनों में competition क्या होगा light के लिए competition होगा water के लिए competition होगा ठीक है इन सब चीजे के रहे है light water जो भी है जितने भी climatic factor होते हैं सब में competition होगा तो दो cereal crops हो सकती है जिन में competition होता है मतब सिधी सी बात है कि दो ऐसे बच्चे जो एक ही exam की तैयारी कर रहे हो तो यहां पर क्या हो गया तो दो ऐसी crop जो एक ही एक साथ लगाई गई है तो उसमें light और water के लिए competition होगा clear है किसको में बोलेंगे competitive product तो यह हमारा क्या हो गए यहां पर farming पूछा है या type system of farming पूछा है यहां पर confusion हो जाता है अक्सर options में जब questions आता है तब ठीक है तो उसको हम अच्छे से समझेंगे कि types of farming क्या होता है system of farming क्या होता है कितने types के होते हैं सारे सारी चीज़ आपको notes में भी मिल जाएगी just मैं आपको समझाओंगा क्लियर है तो हम बात करेंगे यहां पर types of farming के types of farming तो types of farming जो है हमारी कितनी type होती है देरा five types कितने types होते हैं यहां पर five types होते हैं of forming में the first time a मतलब कि यहांपे क्या होगा अपको more यहां पर income की बात होगी यहांद एक में income की बात होगी जब एसा कोई enterprise जिससे आपको 50% से कम income मिल रही है उसको आप क्या बोलोगे diversified farming बोलोगे और ऐसे farm को क्या बोलोगे diversified farm बोलोगे clear है ठीक है मतलब ऐसा enterprise जिसकी income क्या हो less than 50% हो उसको आप क्या बोलोगे diversified farming ठीक है क्या income जो है less than 50% हो क्या हो सकता है जैसे मानलोग आपने यहां लिया crop crop के साथ आपने ले लिया live stock ठीक है live stock के साथ आपने ले लिया fishery ठीक crop आपने ली 40% area में आपकी जो fill थी उसमें आपने 40% area में क्या ले ली crop clear live stock ले लिया आपने 40% मतलब यहां पर 40% आपकी पास क्या है live stock है उत्रह एरिया आपने फिल्ड का cover किया live stock के लिए मतलब उनके लिए 4 ओगा या जो भी है फिर आपने यहां पर 20% area में आपने क्या ले ली सिरी ले ली मतलब जो आप फिल्ड का पूरा area था पाम tackling का एगर पूरा एडिया हे है यहाँ पे आपने 40 स्बरसेंट तो क्या लेलिया निया है यह फिसरी क्छा टॉइस तरीके से जो आप enterprises लोग इस तरीक है की जो farming होती है उसको और स्पार्इपर सामिंग बोलते है MA पर कैसे हुआ यहां 20% crop से 40% live stock से 40% और fishery से 40% ठीक है तो आपको ऐसे enterprises लेना है यहां ऐसा farming करनी है जिसमें आपके पास crop भी हो live stock भी भी हो fishery भी हो पिगरी भी हो diversity fight farming इसको बोलेंगे किसी भी enterprise से मतलब किसी भी एक enterprise से या किसी भी एक आपका जो farming है उससे आपको 50% से अधिक income ना मिले तो एको crop से 40% मिल रही है live stock से 40% fishery से 20% मिल रही है मतलब इसको हम क्या बोलेंगे diversity fight farming अब diversity fight farming क्या फाइदा क्या है सबसे पहला फाइदा क्या है reduce risk यहां पर risk कम हुई कैसे risk कम हुई मान लोग कोई प्राकृतिक आपदा हो गई natural communities हो गई आपकी crop फेल हो गई ठीक है crop यहां पर आपकी फेल हो जाती है यह crop जो है आपकी फेल हो गई फिर भी आपको यहां पर क्या मिलेगा 60% इंकम आपको मिलेगी 60% इंकम में आपना फार्मर जो है वो सर्वाइव कर जाएगा क्लियरे उसको किसी डिफिकल्टी का डिफिकल्टी करना पड़ेगी अगर आपकी crop फेल होती है तब भी आपको 60% यहां पर इंकम आपको मिल रही है regular income आपको मिलेगी ठीक है फिसरी से आपको regular income मिलेगी Likewise टोक से आपको regular income मिलेगी ठीक? एक तो आपकी crop फियल हो जाएगी तब भी आपको income मिलेगी फिर आफ़क आपको आपको life slog आपनेREE साथ मं रहा है तब भी आपको यह recoil राखा है तब हैपको क्या मिलेगी रहेगी इनका अच्छी तरीके से यूज हो पाएगा है ना अपने ले लिए लाइश्टोप ले लिया फिस्रीज भी ले रिया एक अच्छा सा रोटेशन आपने यहां पर ले लिया ख्लेर है तो आप यहां क्या करोगे यह ले लोगे और क्या एक्जम्पल है ले लो लाइश्टोप ले लो आपने क्या करेगा प्रोपर एक रोटेशन होगा तो आपकी इसमें क्या होंगे पहले चिस पहले चिस तो आईगी यहां पर मार्केट डिफिकल्टीज क्या होगी मार्केटिंग डिफिकल्टीज होगी मार्केटिंग डिफिकल्टीज कैसे आपने अलग-अलग इंटर्प्राइजिस ले लिए तो हर एक इंटर्प्राइजिस में आपको क्या है जो आप हर एक इंटर्प्राइजिस के लिए आपको एक मार्केट का नोलेज होना चीए क्रॉप के लिए आपको अलग मार्केट देखना पढ़ेगा लाइव चुप जो मिल को गा मिल प्रट्रोंहिज के लिए लग मार्केट देखना पढ़ेगा तो वहां पर आपको difficulties होगी ठीक है फिसेच क्ली Quindi स्थैकने को अलग पर यहां पर एक तो हो गया marketing difficulties, clear है, दूसरा आपका यहां हो जाएगा, supervision limitation, supervision limited, तो आपका जो field का supervision है, ठीक है, आपका जो field का जो देख बाल है, रख रखा हुए, वो limited हो जाएगा, प्रोपर तरीके से नहीं कर पाओगे, ठीक है, आपने crop भी लिया है, लाइव श्टोग भी लिया है, फिस्विस भी लिया है, फिग्रीज भी लिया है, डाइवर्सिफाइट फार्मिंग आप कर रहे हो, तो वहाँ पर हर एक enterprises को आप प्रोपर टाइम नहीं दे पाओगे, उसकी प्रोपर देखमाल नहीं कर पाओगे, तो यह एक supervision limitations भी होता है, clear ह अब हम बात करते हैं specialized farming की, यहाँ पर कभी कबार यह जो इसके advantage है ना, advantage से questions पूछ लेते हैं, कि diversity fat farming में क्या risk कम होती है, तो बेसले risk कम होती है, है ना, इस तरीके की questions भी बनते हैं, सेकिन हमारा क्या है specialized, specialized farming, अब specified नाम से ही समझ में आ रहा है, specialized, specialized मतलब कोई particular crop हम लगाई है, ठीक है, specialized farming का concept क्या है, जस इसका opposite, मतलब ऐसे enterprise जिससे आपको income है, more than 50% income आपको मिल रही है, ठीक है, ऐसा enterprise, ऐसा एक enterprise जिससे आपको 50% से अधिक आई प्राप्त हो रही है, उसको हम specialized farming बोलेंगे, तो income आपको क्या है, 50% से अधिक मिले, ठीक है, तभी आपको specialized farming बोलें अब यहां में परícia också, बात करते हैं, कैसा हो जाएगा, जिससे महलों आपने यहां पर ले लिया क्रोब, ठीक है, भी आपने ले ले लिए यहां पर 70%, कोब से आपको कितनी आई अई हो रही, 80% आई हो रही, प्लस आपने यहां पर क्या ले लिया, लाइव स्टॉक, ठीक है, आपने लिया लेकिन लाइव इस्टोग आपको बस कितरह है 10% प्रस आपने क्या लिया फिस इससे भी आपको आई कितनी है सिफ 10% क्लिए है से मैं कॉणसेट यहां पे समझ लीजिए आपने यहां पर क्या होगा आपको 80% आपकी किसे आ रही है एक सिंगल एंटरपाइज से क्या बोला एक सिंगल इंटरपाइज से मैं सिभ इसकी बात कर रहा हूं सिंगल इंटरपाइज से मतलब कि सिभ इस क्रॉप से एक ही इंटरपाइज से आपको कितनी पचास प्रतिशस से जाधा आई प्राप्त हो रही है तो उसको हम इंटर्पाइज आपको 80% आई प्राप्त हो रही है पहली चीज़ तो इसके फाइदे देख लो ।ो फाइदा क्या है बैटर यूज ओफ लें अब यहाँ पर इसके सेंस में मत जाना ठीक है यहाँ पर मैंने productive resources मतब land labor capital के reference में बात करोगे तो यह disadvantage में जाएगा better use of land का किस सेंस में बात की जैसे मान लो यहाँ पर हमारा क्या है black cotton soil black cotton soil के लिए कौन सी crop suitable है cotton ठीक है जैसे हम मालवा area में तो मालवा reason में क्या है black cotton लगाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा वह suitable होगा उस crop के लिए उस soil के लिए cotton तो वहाँ पर हम cotton की specialized farming कर सकते हैं clear तो एक तो यह factor हो गया मतलब जब हम उसी soil के अंदर black cotton soil के अंदर cotton की farming करेंगे तो हम क्या करेंगे मतलब land का proper utilization कर रहे हैं दूसरा better marketing क्या होगी marketing अच्छे से होगी क्योंकि एक ही crop है एक ही market को हमको follow करना है बाकी यहां तो इलाइव श्टुक्त ही है तो हमारी family lead के लिए हो जाएगा clear है better use of या better management better management मतलब क्या है यहां पर कि यहां पर जब हम specialized farming करेंगे तो हमें यहां पर कर वेस्टेज नहीं होगा ठीक है वेस्टेज जो है वो कम से कम होगा मतलब हम farm को पुरी तरीके से अच्छे से manage करेंगे कैसे manage करेंगे कि यहां पर क्या था सुपरविजन लिमिटेट था लेकिन यहां पर हमारा क्या है सुपरविजन अच्छे से होगा हम अच्छे से manage करेंगे तो हमारा जो वेस्टेज वो कम होगा और क्या हो सकता है यहां हो जाएगा efficient use of equipment या machinery जो equipment है उसको हम efficiently use कर पाएंगे ठीक है क्योंकि हमें सिफ एक ही crop के लिए चाहिए machinery यहां पर क्या था हर एक के लिए अलग-अलग machinery की आवशक्ता हमको पढ़ रही थी क्योंकि सब हमारे पास क्या है यह भी अच्छी income दे रहा था यह भी अच्छी income दे रहा था मतलब हमें सबके लिए machinery के जुरूट परती लेकिन एक फार्मर जो है इतनी सारी machinery नहीं तो purchase नहीं कर सकता क्योंकि expensive होती है बट यहां पर क्या है सिफ एक ही हमारा crop है उसी को हमें पूरा focus उसी पर करना है तो हम उसका efficiently use कर पाएंगे ठीक labor का हम क्या करेंगे efficiently use कर पाएंगे या labor की जो हमारी efficiency है labor efficiency भी क्या होगी यहां पर increase होगी ठीक है labor को क्या है एक ही तरह क्या की field में या एक ही enterprises में काम करना है तो उनकी efficiency भी ठीक है बढ़ेगी तो यह advantage है क्या होगा तो major disadvantage क्या है high risk ठीक है रिस्ट सबसे ज़्यादा है मालो यह crop यहां पर fail हो गई तो क्या होगा farmer की हालत कराब क्यों क्योंकि आपको 10% और 10% ही income मिलना है मतलब आप आपकी family need भी पूरी नहीं कर पाऊगे ठीक है इन दो enterprises से आपकी family need भी पूरी नहीं होगी फार्मर जो अपनी family को satisfy भी नहीं कर पाएगा तो यहां क्या होगा high risk हो जाएगी दूसरा क्या हो जाएगा यहां पर in the sense इसके जो disadvantage होगे इसके जो advantage है उसकी disadvantage है और इसके disadvantage इसके advantage है clear है तो दूसरा हो जाएगा यहां पर soil fertility maintain नहीं रहेगी soil fertility can't be maintained soil fertility can't be maintained ठीक है soil fertility maintain नहीं होगी और क्या हो सकता है आपका जो productive resources land labor और capital उनका proper utilization नहीं कर पाऊगे ठीक है आप जाएगा जाधाते रिस्सा आप क्या रहे कि specialise farming में यूज कर रहे हो तो आप जो land का proper utilization नहीं कर पाऊगे labor आप एक ही field में काम करेगा labor का proper utilization नहीं होगा capital का proper utilization नहीं होगा clear है तो यह इसके advantage और disadvantage हो गए अब third one जो है हमारा क्या है dry farming तीन हो गए third one farming क्या है dry farming dry farming क्या होता है ऐसा area जहां पे annual rainfall जो है 750 mm से कम हो ठीक है उसको हम क्या बोलते है dry farming farming तीन तरह के dry land agriculture में हम तीन तरह के farming पढ़ते हैं dry land agriculture में dry farming dry land farming और rainfall farming तो यहां पर जेकर किसका हुआ है dry farming का तो dry farming क्या होगा ऐसा area जहां पे annual rainfall जो है annual rainfall जो है कितनी है less than 750 mm cm में change करोगे तो 75 cm आ जाएगा clear है annual rainfall जो है आपकी कितनी है annual rainfall 750 mm से कम हो वो area हमारा क्या कहलाता है dry area तो वहां पे क्या suggestion दिया जाता है पहला तो यहां पर क्या दिया जाता है आपको alternate land use पहला यह alternate land use का suggestion दिया जाता है दूसरा summer flowing summer flowing suggest की जाती है क्यूं suggest की जाती है कि conservation of moisture moisture conservation moisture conservation tactic यहां पर practices आप करनी चायए यह कहां होता है तो aryt resin में करते हैं यह farming कहां करते हैं airit reason में करते हैं clear है और क्या है यहां पर करना चाहिए mixed farming करना चाहिए mix farming करना चाहिए यह अपना third है ठीक है इसके बाद mix farming मिक्स farming suggest की जाती है तो ऐसे एरिया जहां पे inward एंपाल 750 mm से कम होती है वहाँ हम क्या करते हैं ट्राइलेंड farming करते हैं वहाँ पे alternate land use suggest किया जाता है summer flowing suggest की जाती है motion conservation practices में पे की जाती में होता है और यहां पर mix farming करनी चाहिए लास्ट मिक्स farming के बाद मारा next farming है वह हमारी क्या है mixed farming mixed farming mixed farming क्या होता है it is a combination of यह क्या होता है combination of crop plus allied activities allied enterprises crop plus allied enterprises means यहां पर आपके साथ crop के साथ क्या ले लोगे crop के साथ आपने ले लिया live stock plus crop के साथ आपने क्या ले लिया live stock plus fisheries plus equaculture plus और भी कोई crop आपने ले ली हो ठीक है इक्वा कल्चर plus और भी enterprises प्रान कल्चर इस तरीके का जिंगा के लिया ती है तो crop के साथ आप और भी enterprises live stock ले रहे हो फिस्री ले ले रहे हो equaculture ले रहे हो ग्री ले रहे हो प्रान कल्चर ले रहे हो तो यह सारे इसका combinations क्या क्या राता है Mixed Farming क्या राता है अब यह धियान रखना आप बोलो कि है तो diversified farming में भी हम यहीं कर रहे थे difference क्या है याद रखना वहाँ पे diversified farming और specialized farming में income की बात हो रही थी Mixed Farming में income की बात नहीं हो रही है यहाँ पे सिदा बोला गया है कि ये क्या है कि हम combination है crop के साथ allied enterprises का और वहाँ पर income की बात हो रही थी कि less than 50 होगा तभी हम उसको diversified बोलेंगे यहाँ पर mixed farming का main उद्धेशी क्या है maximum profit लेना maximum profit लेना main objective है clear है mixed farming का main objective क्या है maximum profit लेना ताकि क्या करे farmers अपनी family satisfaction को पूरा करे ठीक है एक living standard उसका अच्छा हो तो ये mixed farming में क्या हो गया combination ले रहे हम crop के साथ allied enterprises का ठीक last one हमारा क्या है ranching ranching की practices हाल फिलाल अपने इंडिया में नहीं होती है क्यों नहीं होती है कुछ जगा पर होती है पर फिलाल क्यों नहीं होती है क्योंकि ऐसा एरिया ही नहीं बचा है अपने इंडिया में जहां पर आप ने कहीं देखा है कि कोई खाली जगा पड़ी है जहां पर नेच्रल वेजिटेशन से वहां पर पशू चर रहे हैं गाओं में तो आपको फिर भी मिल जाएगा लेकिन गाओं में भी रोड के आपको मिलेगा ऐसा कोई पर्टिकॉल एरिया छोड़ा हुआ नहीं है जहां पर नेच्रल वेडिशेशन ग्रोव हो रही हो और वहां पर लोग जो है अपने पशूव को चराने जा रहे हैं बट फिर भी कुछ एरिया है जहां पर इसी फार्मिंग होती है आप जो जबाने में पहले जो लोग छोड़ देते थे ठीक है हमारे माली में उसको बीड बोलते हैं क्लियर तो रेंचिंग क्या होता है यहां पर क्या होता है यहां पर क्या होता है यहां पर क्या करते हैं एक एसा एरिया जहां पर हम क्या करते हैं ग्रेजिंग करवाते हैं ग्रेज इसके लिए छोड़ देते हैं इसको grazing के लिए grazing for live stock वो area जिसके हम क्या कराते हैं यहां पर grazing कराते हैं grazing for live stock के लिए जो area होता है उसको हम क्या बोलते हैं रेंचिंग बोलते हैं और जो cattleman होता है जो cattleman होता है उसको हम क्या बोलते है रेंचर क्या बोलते है रेंचर इस तरह के कि फार्मिंग कहा होती है एक तो होती है आस्ट्रेलिया में दूसरी कहा होती है अमेरिका में ठीक है रेंचिंग फार्मिंग कहा होती है आस्ट्रेलिया का फेमस है ठीक है आस्ट्रेलिया में सबसे जादा होत होटीं है तो अस्रे ले सबसे जादा होटी आश्र्या में होटी आपोधी ऑर इंडिया में कहा होती है इंडिया में यह होती है हिली एरिया हिर आरिया ली पाड़ पे मिलेगा महां तो करने कर निर्म कौह पाए भी एरिया कहा पे विक negotiating और जम्मू एंड कस्मीर यहां के कुछ एरिया में रेंचिंग की जाती है रेंचिंग मतलब वह एरिया जहां पर हम पशू को चराते हैं जहां पर नेचरल वेडिशेशन ग्रो होती है वहां पर हम पशू को चराने जाते हैं उस एरिया को हम रेंचिंग बोलते हैं और जो आज फिनिश हो गया अब हम बात करेंगे सिस्टम ऑफ फार्मिंग की कि रहे सिस्टम ऑफ फार्मिंग और टाइफ ऑफ फार्मिंग जब कोशन पुछा जाता है तो option में यहीं confusion करते हैं आप से कोशन पुछ लिया जाएगा कि इन विच फॉलाइंग ठीक है इन विच टाइप आप सिस्टम इन विच टाइप ऑफ फार्मिंग ठीक है देर आर फॉर ओप्शन्स फाइंड आउट दी ओड़ वन क्लियर है इस तरह कैसे बोदेंगे आपको ओड़ वन आउट भी दे देगा कि तीन आपको फार्मिंग के देदी एक आपको देदेगा तो वहां से उपको सिलेक करना पड़ेगा तो यहां से आपको समझना है कि सिस्टम ओफ फार्मिंग क्या होगा सिस्टम ओफ फार्मिंग यहां से कोशन आता है इन दोनों से टाइप फार्मिंग और system of farming से हमेशे आता है portion और confusion यहीं होता है हम इनके type में confused हो जाते हैं कि कौन किसका type है clear है तो आपको याद रखना है कि जो अभी हमने 5 पड़े हैं वो हमारे क्या है type of farming है diversified, specialized, mixed farming, farming और ranging यह type है अब system की बात करते हैं तो system में पहले हम बात करेंगे यहाँ पर individual, individual farming ठीक है individual farming इंडविजल farming कोन करता है farmer करता है ठीक है individual farming कोन आएगा farmer तो individual farming में जो ownership होती है वो किसकी होती है farmer की मतलब individual होती होना सिफ यहाँ पर जो भी manager मतलब यहाँ पर कौन करेगा agriculture अग्रिकल्चर ओपरेशन अग्रिकल्चर ओपरेशन कोन करेगा agriculture operation कोन करेगा farmer करेगा farmer कोद करेगा farmer की ही ownership है farmer की ही land है और farm agriculture अग्रिकल्चर ओपरेशन कोन करेगा farmer करेगा individual farming में decision कोन लेगा decision making unit क्या होगी तो entire member of family इंटायर member of family ठीक है इंटायर member of मतलब इंटायर family इंटायर family member जितने भी farmer की जो family होगी जितने भी member होगी होगी तो सब मिलके decision लेते हैं family family की need को fulfill करना में अनुद्देश है उसके बाद यह profit में एक्जिपाइशन पर जाते हैं में अनुद्देश क्या है कि हमारी family की आवशकता है उसको पूरा करना यहां पर क्या होता है में ownership किसके होती ही farmer की होती ही मतब individual होती है agriculture operation farmer खुद करता है decision क्या है पूरी family मिलके decision लेती है objective क्या है family की requirement को पूरा करना उसके बाद profit के बारे में सोचना clear है second farming हाती है हमारी capitalistic farming capitalistic farming capitalistic farming में क्या होता है capitalistic farming में यहाँ पर क्या बात होरी capital की क्या हो रहा है यहाँ पर capital बड़ा रहा है निकल के capital capital क्या है यह आपका factor of production है production का factor है आपका यहाँ पर यह capital farming जो है capitalistic farming है कोन करता है capitalistic यह capitalistist जो capitalist मतब कुझी पती जो होते है कुझी पती लोग होते हैं उनके द्वारा करवाई जाती है वो खुद नहीं करते हैं पर उनके द्वारा करवा जाती है होता है क्या है यहापे बड़े-बड़े farm होते हैं क्या होते हैं इन बड़े-बड़े farm पर यह लोग क्या करते हैं improved agriculture technology and method का यूज करते हैं इनका main objective क्या है इनका main objective क्या है यहापे profit maximization profit maximization इनका main उद्धेश है इस तरह कि फार्मिंग कहा होती है capitalistic farming इन्डिया में तो restricted है पर यह सबसे ज़्यादा होती है अमेरिका और बितेटन में अमेरिका and बितेटन में यह सबसे ज़्यादा होती है ठीक है अमेरिका और बिटन में सबसे ज़्यदा होती है इंडिया में रिस्टिक्टेट रड़ के लिए के पिलिस्टिक फर्मिंग होती है कहां पर साॉट इंडिया में क्यूं होती है इस पर फोड़ा सा मैं डिसकस कर लेता हूं यहां पर क्या बात हो रही है बिक फार्म की है अपना में इंडिया में जो फार्मिंग होती है इंटेंसिव फार्मिंग होती है इंटेंसिव फार्मिंग मतलब क्या कि यहां पर जो है लेंड जो होती है वो लेंड होलिक छोटी मतलब क्या होता है छोटे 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 लेंड वहीं हो चुक्ते चौटे रेड़िजा होते हैं सब्ते सक्रमिंग हम उसने इनके राइया जो यहाब już करते हैं और यहाबे इनके डोड़ पूखर है उसको के 받गा पूख्र Imperial कि आते हैं 벌써 चाम यो एरिया त्टी के लर्जर है और इन्पूट हम यूज करते हैं की लियर करहिए हमारी हो गया कोफी आहिए साब्रहीं करता है इंडिया में कर सकते हैं क्योंकि t यहां में intensive farming होती है clear है third one के प्रिस्टिक के पाद आ जाएगा state farming state farming में सीदी सी बात है यहां पे ownership किसकी होती है ownership होती ही government की ownership की बात करें तो किसकी होगी यहां पे government की agriculture operation कौन करेगा जितने भी agriculture operation वो करेंगे paid member जो paid member है मतलब यहां पे agriculture workers रखे जाते हैं monthly basis पे agriculture workers रखे जाते हैं वो यहां पे क्या करते हैं agriculture operation करते हैं आप सभी agriculture background से हैं आपने college में जो agriculture farm होगे breeding farm देखा होगा जापर research work होता है वो भी क्या है तरह कि वहां पे state farming हो रही है टिक है जो research work होता है breeding में जो नहीं variety develops होती है research work होता है quality seat production होता है ठीक है demonstration के लिए जो farming की जाती है वो सब इसमें आती state farming के अंदर clear है वहाँ पर क्या होता है research work होता है वहाँ पर जो worker डृकर जो काम करते हो monthly basis पर काम करते हैं तो वही agriculture operation करते हैं pet basis पे ठीक है pet member होते हैं होता क्या है क्यों करते हैं यहाँ पे क्यों करते हैं for research work demonstration और quality seed production इसके लिए यह state forming की जाती है ठीक है किसके लिए research work के लिए demonstration के लिए quality seed production के लिए यहाँ पर इनका objective क्या है यह है इनका objective क्या है यही है research work करना, demonstration करना, quality seed production करना, profit maximization इनका main objective नहीं है profit maximization income innovation नहीं है, main objective क्या है research work करना, quality seed production करना, demonstration करना, तो आपने देखा होगा आपने जब building farm पे गए होगे आपके college में, वहाँ पे बना होगा यह research farm है, यह demonstration farm है, यह seed farm है, ठीक है, सब अलग-अलग farm बने हुए है, क्योंकि वहाँ पर research होती तो यह इस तरह की जो farming होती हो इ state farming के अंदर आती है, clear, next one में बात करेंगे joint farming, joint farming में क्या होता है, कि दो यहाँ उसे अधिक जो farmers होते हों, आपस में मिल कर कहती करते हैं, clear है, more than two farmers, दो यहाँ उसे अधिक फार्मर जो होते हैं, two are more farmer, जब मिल कर कहती करते हैं, ठीक है, जब वह क्या करेंगे, तो याद वोसे अधिक farmer जब मिलकर farming करते हैं तो उसका हम क्या बोलते हैं joint farming बोलते हैं तो इसमें जो होती ही ownership जो रहती है ownership जो रहेगी वो तो क्या रहेगी individual रहेगी ठीक है agriculture operation जो होगा वो क्या होगा collective होगा कैसे collective होगा कि यहाँ पर दो याद वो से अधिक farmer मिलकर खेती कर रहे हैं तो वो क्या करेंगे दो याद वो से अधिक farmer मिलकर क्या करेंगे यहाँ पर farming करेंगे ठीक है मिलकर farming करेंगे दूसरी चीज़ वो क्या करेंगे जब मिलकर यहाँ पर farming करेंगे तो वो क्या करेंगे जोइंड करेंगे या पूल करेंगे अपने agriculture resources को agriculture pool the agriculture pool the all agriculture resources वो जितने भी resource है उनके पास मालो किसी farmer के पास debolet है, किसी फर्म के पास irrigation equipment है, तो अपने जितने सारे resources है, उनको पुल करेंगे. दो या दो साधिक farmer मिलकर farming कर रहे हैं, तो उनके पास जितने भी resources है, उनको भी हो मिला लेंगे, जैसे किसी के पास tractor है, किसी के पास sprinkle system में तो वो सारे क्या कर लेंगे मिला लेंगे बाद में क्या हो कि इसमें ओनर सिर्फ तो उनकी individual रहे की काम क्या कर रहे हो साथ में मिलकर कर रहे collective होगया last में वो क्या करेंगे previously decide previously decide fixed ratio के basis पे जो भी produce होगा उसको divide कर लेंगे ठीक है जैसे मानलो जो भी उनका ratio होगा किसी को 20 कौंटल मिल जाएगा किसी को 40 मिल जाएगा किसी को उसी को जैसा उनका पहले जो decide किया होगा उनने उस ratio में यह अपना क्या गरेंगे प्रोडूज को divide कर लेंगे उनके बीच में तो इसको joint farming बहुते है किसी को जाएगा कि जब दो यादो से अधिक फार्मर मिलकर फार्माइग करते हैं और उनके पास जो भी resources होता है उन सब को क्या कर लेते हैं वो मिला लेते हैं फिर फार्मिंग करते हैं जो भी production होगा मिलके उसको बाद में वो सब आपस में बांट लेंगे बस यहाँ पर यह द्याकर अपना joint farming में ownership उनकी खुद की रहेगी और काम हो मिलकर करते हैं तो individual और collective आएगा ठीक है next हम बात करेंगे यहाँ पर collective farming पर ठीक है next क्या होगा collective farming और इसके बाद cooperative farming यहाँ से questions बनते हैं इसको अच्छे से पढ़ना समझना details आपको notes में और मिल जाएगी सारे points आपको notes में cover किया गए है next हम बात करेंगे हैं आपके collective farming collective farming collective farming में क्या होता है collective farming में यहाँ पर जो members होते हैं पहली बात तो यहाँ पर ownership किसके होती है ownership किसके होती है तो एक society होती है उसकी ownership होती है agriculture operation कौन करता है यहाँ पर agriculture operation करेंगा जो elected committee होगी है elected committee या member होते हैं अब यहाँ पर क्या होता है जितने भी agriculture assets या जितने भी अपनारे agriculture assets होते हैं उनके उनके ownership किसके पास होती है society के पास वह क्या करती है यहाँ पर जितने भी मेंबर होते हैं जितने भी members होते हैं उनको क्या करती है एक labor bridge में divide कर देती है labor brigade में लेबर ब्रिगेट में डिवाइट करते हैं मतलब उनका ग्रूप बना देते हैं अलग-अलग यहां पर अ क्या करेंगे वो एक क्या करेंगे यहां पर लीडर सेलेक्ट करेंगे प्रत्य, हर अपर'ीव प्रूप से सकंषे का ले达 लेते हैं ठीक अब प्रत्य facultate में करती है चि ठीक है कुछ अमाउंट जो है गवर्मेंट क्या करती है यहाँ पर पहले से ही प्राइस अनॉंस कर देती कि इस प्राइस पर हम यह प्रोड़क्त लेने वाले हैं या प्रोड्यूस आपका लेने वाले है तो सर्टेंट प्रोड्यूस जो है सर्टेंट प्रोड्यूस टेक्स ब करती है मिंबर ह्में बैर ब्रिगेट मिंबर इसको डिवाइड करते हैं और क्या होता है यह लीडर क्रों रुट Neoれた है उन से इकंड रखला डेंगे और यहां पर जो फोडियोज होगा उसका कुछ कुष अमाऊट जो है गौश्या और चाइना में होती है ठीक है रशिया और चाइना होती है इसके तीन फार्म भी है इसके तीन फार्मिश, नेक्स्रों क्या बोलते हैं तोज, खोल-खोज और कॉमून यह तीन टोज, कभी कभी पूछ लेते हैं कि तोज किसे अंदर आता है तो collective farming के अंदर आता है नेक्स्ट्रों लास्ट्व नमरा क्या है cooperative farming कोपरेटिव और फार्मिग और सबसे ज़्यादा कोशन जो है यह ही से पूछे जाते elfik को मौस्ट कंष एना कोॉररटिव फार्मिग साही गाइग जो मेंबर्स होते हैं या farmers होते हैं वो अपने जो productive resources है land, labor, capital सबको voluntary basis पर collect करते हैं ठीक है जितने भी हमारे क्या resources हैं यहाँ पर land, labor and capital जो भी resources है farmers के पास वो voluntary basis पर voluntary basis पर क्या करते हैं वो pool करते हैं voluntary basis पर क्या करेंगे उनको pool करेंगे जैसे मेरे पास दस विगा जमीन हैं, आपके पास कोई और एक बंदा है, X, Bंदा Y, उसके बास भी दस भी गाज़ा है, उसके बास भी दस भी समॉस्? हम क्या करेंगे? तीनों की जमीनद को मिला लिए?- मतलब, 30 विगा जमीन हो गई land बिला लिए सब के पास labor है किसी के पास 5 labor है मेरे पास 10 labor है उसके पास 4 labor है तो सब के labor भी मिला ली है उसी तरह से capital मतलब किसी के पास टेक्टर है machinery equipment की बात हो रही तो सारे equipment भी मिला लिए voluntary basis voluntary basis मतलब जब हमारा काम हो जागा उसके बाद सब अपना अपना वापिस सट लेंगे clear है तो land labor और capital को हमने voluntary basis पे pull किया ठीक है अब यहाँ पे agriculture operation और ownership के basis पे इसको divide किया गया है यही से question बनता है कि किस farming में ownership individual होती है किस में collective होती है तो क्या हो गया ownership के basis पे और agriculture operation के basis पे इसको और further classify किया गया है clear यह table आपको बस याद रखना है इसमें यही से questions बनता है पहले बाद cooperative farming क्या होती है तो जो भी member और farmer होते हैं वो अपने जितने resources and labor capital उनको voluntary basis पे पूल करते हैं ठीक है collect करते हैं collect करने का मतलब यह है कि वो सब अपनी जम्मिन को मिला लेंगे सारे labor को मिला लेंगे और सारी जितनी भी मसीरे capital है सबको मिला लेंगे अब ownership और agriculture operation के basis पे इसको और classify किया गया है तो सबसे पहले आता है यहाँ पे cooperative better farming cooperative better farming में जो ownership होती है वो क्या होती है इंडिविज्वाल होती है क्लियर है cooperative better farming में यहाँ पे ownership इंडिविज्वाल होती है और agriculture operation जो होता है वो भी इंडिविज्वाल होता है ठीक सेकर आती है cooperative जोइंड farming यहाँ पे जोइंड फार्मिंग में क्या होगा ownership तो क्या होगी इंडिविज्वाल होगी पर agriculture क्या होगा क्लेक्टिव होगा joint से समझ में रहा है मैंने joint farming भी बताइती है joint farming की तरह ही है मतलब यहाँ पर क्या होगा farmers के सारे क्या होगे दो यह दो से अधिक फार्म मिलके क्या करेंगे आपर farming करेंगे तो farming करेंगे तो उनकी जो है ownership तो खुद की रहेगी मानलों मैंने इस तरीके से समझी है यह x एक बंदा एक y x बंदा इसके पास 10 विगा जमीन थी 10 hectare ले लिजे और इसके पास थी 8 hectare clear है अब यह 10 विगा का यह मालिक ownership तो इसी की रहेगी और इसकी ownership इसी के पास रहेगी अब इन्हों ने अपनी दोनों की जमीन को क्या किया पूल किया यह joint farming तो ownership तो इसकी individual है कि यह 10 hectare का यही owner रहेगा 8 hectare का y और रहेगा पर यहाँ पर क्या कर रहा है इन्होंने कुल दोनों मिलके काम करेंगे तो क्या हो जाएगा collective हो जाएगा agriculture operation next हम बात करेंगे cooperative tenant farming cooperative tenant farming में क्या होता है operation क्या होता है यहाँ पर collective होता है कैसे operation collective होता है यह थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ ठीक है यहां से question पूछा जाता है थोड़ा सा इसको हम detail में पल लेते हैं clear है और यहां पे क्या होगा यह collective होता है और agriculture operation individual होता है इस cooperative tenant farming में होता क्या है यह जितने भी हमारे पुजिबदी लोग होते हैं बड़े बड़े लोग होते हैं या फिर एक society होती है वो क्या करती है जितने भी जो land होती है उसको equal या unequal part में divide करते दिए equal और unequal part में छोटे छोटे टुकड़ों में फूरी land को क्या करेंगे जिसे इतना बड़े अईजिया है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में या तो equally या unequal इसको divide कर देंगे clear मतलब यहाँ पे क्या हुआ ownership यहाँ पे क्या हुआ ownership तो क्या हुआ collective है क्यों collective हुआ क्योंकि यहाँ पे ownership किसकी है society की यहाँ पे क्या ownership किसकी है society की तो society क्या है society में कोई एक बंदा तो है नहीं तो यह क्या होगय ownership तो यहाँ पे क्या होगय collective अब यह जो जमीन इन्होंने अलग-अलग टुकड़ों में बाटी है यहाँ पे क्या करेंगे farmer को दे देंगे leach पे क्या करेंगे leach पे दे देंगे rent पे दे देंगे यहाँ पे क्या है यहाँ X farmer यह Y farmer J farmer यह A farmer यह B farmer ठीक है इन फर्म को दे देंगे और यह society ही यहाँ पे farming करने के लिए क्या देती है credit देंगी आपको seed भी देगी fertilizer भी देगी ठीक है, fertilizer भी देगी, सब चीज़ देगी, ठीक है, equipment भी देगी, मतलब farming करने के लिए सारी facility available करवाएगी, कौन सी यह society आपको, clear है, credit भी देगी आपको, seed भी देगी, fertilizer भी देगी, equipment भी देगी, सारी चीज़ देगी, तो यहाँ पर यह rent, farmer क्या करेगा, ship क्या करेगा, इसका rent पे करेगा, ship क्या करेगा, जो land इसने leach पे लिए, उसका rent पे करेगा, और जो भी produce यहाँ पे निकलेगा, उस farmer का खुद का होगा, तो यहाँ पर हो क्या रहा है, कि यह society, मतलब ownership तो collective है, society की है, लेकिन इस particular area में, जो उन्होंने leach पे एक farmer ने लिया है, यह farming कोन कर रहा है, individual farmer ही कर रहा है, इस area में वाई अपना farming कर रहा है, तो यह क्या होगा, यहाँ पे agriculture operation क्या हो गया, individual हो गया, और यह पूरी जमीन किस की है, society की है, तो society, मतलब ownership किस की हो गई, collective हो गई, और इस ही tenant farming में, यह society होती है, व ownership और agriculture operation इंडिडिवल के से हुआ, जितनी भी land थी, उन्होंने छोटे छोटे एक्वल या अनिक्वल टुकडों में बाण दी, और farmer को leach पे दे दी, तो जैसे मैंने दस भी का उसमें से leach पे लिए farming करने के लिए, तो क्या होगा, मैं एक agriculture operation खुद अकेला वहाँ पे कर रहा पे cooperative collective farming, नाम से ही समझ में आ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ownership भी collective रहेगी, society की रहेगी, और operation भी क्या करेंगे, सभी मिलकर करेंगे, agriculture option तो collective collective हो गई, तो यह आपका क्या हो गया है, यहाँ पे system of farming complete हो गया, अच्छा से समझना, questions यहाँ से बनता है, clear, ठीक है, अब थोड़ा साम एक topic और आपका raise आता है, farm planning and budgeting उसके बारे में भी discuss कर लेते हैं, ज्यादा नहीं है, उसमें कुछ छोटा सा है, आपका पूरा agriculture economics यहाँ पे खतम हो जाएगा, clear है, तो अब हम यहाँ बात करते है, farm planning and budgeting, farm planning and budgeting, यह आपका last topic रहे जाता है, one minute, क्लियर है, तो इस farm planning and budgeting, तो सबसे पहले बात करते, planning होता क्या है, planning क्या होता है, planning मतलब की एक, उसको हम बोल सकते की advance में decision लेना, ठीक है, हम कुछ पर काम कर रहे हैं, उसके लिए हमने advance में decision, कल हमें कोई काम करना है, उसके लिए हमने आज decide कर लिया कि कल चो काम हमें करना ह वो हम इस इस तरह के करेंगे मतलब taking decision in advance क्या होगा taking decision in advance advance में decision ले लेना clear है आप exam की preparation कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो एक पुरी planning कर रहे हो कि मुझे इस तरीके से पढ़ना है ताकि मैं exam clear कर पाऊ ठीक है आप पुरे दिन का भी plan करते हो कि मुझे आज पुरे दिन में इस इस तरीके से पढ़ना है मतलब क्या कर रहे हो पहले से ही decision ले रहे हो advance में decision ले रहे हो मतलब क्या कर रहे हो आप planning कर रहे हो तो उसी को बलते planning मतलब यह तरह से देखा जाए फूचर में देख रहे हैं कि फूचर में हम कैसे क्या काम करेंगे क्लियर मतलब क्या है Farm Planning ये तो हमने General Sense में बात कर लेगी planning क्या है कि हमें advance में जो हम decision लेते हैं उसको हम planning करेते है कि कल हमें जो काम करना है उसके आज ही हमने plan दुना लिया कि कल हमें ऐसे ऐसे यह काम करना है मतलब ये क्या है Forward Looking Approach मतलब कि हम आगे का देखते हैं कि ये काम हमें इस तरीके से करना है कल तो ये forward looking approach हो गई तो इसी reference में farm planning की बात करते हैं farm planning की मतलब क्या हो जाएगा कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं एक set of operation prepare कर रहे हैं क्या कर रहे हैं एक set of operation prepare कर रहे हैं किस के लिए farm के लिए during the plant period ठीक है किसी particular farm के लिए या particular enterprises के लिए हम क्या कर रहे हैं पहले से ही एक set of operation पहले से ही decide कर रहे हैं ताकि हमें क्या सके maximum satisfaction मिल सके मतलब क्या है यहाँ पर to prepare a set of operation to prepare a set of operation in advance to get maximum satisfaction to get maximum satisfaction for a form ठीक है to get a maximum satisfaction for a form मतलब किसी form के किसी form के लिए या maximum satisfaction for family in a form ठीक है या form enterprises मतलब हमारी family satisfaction के लिए maximum satisfaction के लिए form में जब हम पहले से ही advance में हम क्या करते हैं उसको हम बोलते है farm planning क्लियर है इसका main उद्देश क्या है यहाँ से question बनता है कि farm planning का जो है main objective क्या है यहाँ पर यहाँ पर क्या है maximize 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 annual net income ठीक है main objective क्या है कि जो हमारी yearly income है नेट इंकम है उसको बढ़ाना ठीक है हर साल जो हमारी income है उसको बढ़ाना मालो 2020 की जो इंकम थी farmer की वो मालो 10 रुपीज थी तो 2021 में वो क्या करेगा 15 रुपे चाहेगा मतलब उसको क्या करना है maximize करना है बढ़ाना है उसकी farming को तो यह उसका उद्देश है farm planning का बट यहाँ पर कोशन हो रहाता है कि इसका ultimate objective क्या है यह तो में हो गया ultimate objective क्या है मतलब यह farmer चाहा क्या रहा है वो annual net income तो अपनी बढ़ाना चाह रहा है तो animal जो उसकी वार्षिक ठीक है साल की जो एन नेट इंकम है वो तो बढ़ाना चाह रहा है maximum करना चाह रहा है पर उसका finally ultimate objective क्या है improve the living standard improve the living standard of farmer ठीक है farmer का living standard है वो improve करना में उदे से क्या है farmer अपने जो standard है living standard है वो improve करें यह इसका ultimate पुद्धेश है clear है तो यह farm planning हो गया farm budgeting की बात करते है farm budget क्या हो जाएगा farm budget के अंदर मतलब जैसे जो हमने अभी प्लान तयार किया clear अभी अपने जो प्लान तयार किया उस प्लान के लिए कुछ पैसा तो लगेगा तो पैसा लगाना फिर पैसा लगाने के बाद आप यह सोचो कि हमें कितना उस से return मिलेगा net income क्या होगी यह सारा analyze करना क्या के लाता है farm budgeting के लाता है for example अभी आप exam की preparation करने के लिए जाते हो इंदोर तो आप पहले से decide करते हो कि मैं इंदोर जाओंगा वहाँ पर रूम से रहूँगा तो मेरे वहाँ पर रहने का खर्चा कितना आएगा महिने का 5000 रुपे आएगा फिर coaching के फीस मारी 10,000 आएगी मैं एक साल तक रहूँगा तो टोटल खर्चा डिल लाग रुपे आएगा तो आप क्या भोलो कि घर पर पिता जी को कि पूरे साल का खर्चा डिल लाग रुपे आएगा तो यह सारा आपने क्या कि आप पूरे एक साल का बजट बता दिया आपने पिता जी को कि मैं जब preparation करने जा रहा हूं तो मुरे जो पूरे साल का जो खर्चा आएगा वो इतना हैगा clear है पहले से ही advance में clear तो इसको आपने क्या बोला farm budgeting तो यह इसी तरीके से हम farm budgeting को समझेंगे farm budgeting या farm budget ठीक है farm budget क्या होगा farm budget estimation of cost farm budget में हम क्या करते हैं इस समझ लीजे यह आपका आप क्या है ठीक है यह यह आपका farm यहाँ पर आपको क्या करना है यह पूरे वाली क्रॉप लगा ना माणलो यह सेयर्य में esteely क्रॉप लगाना खरीज बगाना अ रभी season में है लगाना जाहात में लगाना तो उसके लिए आप क्या करोगे purely क्या आएगी उसके लिए पहले पेसा पढ़ेगा तब यह पर कोश्ट क्या बाद आपर क्या करोगे रिटन एनालाइस करोगे क्या करोगे रिटन एनालाइस करोगे मैं 10 जार रुपए लगा रहा हूं तो कितना रिटन आने की संबावना है 15,000, 8,000, 50,000, इतना, clear है, फिर आप सोचो कि अगर इतना return है, मानलो आपने यहाँ पे 10,000 रुपे लगाए, cost आपकी ठीक है, cost आपकी 10,000 लगाए, आपने यहाँ पे return अनलाईज कर लिया कि total जो return आने वाला है वो करीब 15,000 आजाएगा, तो फिर आप क्या बोलोगे कि net income कितनी हुई, net income कितनी हुई, तो 5,000 हमारी क्या हुई, net income, मतलब यह total estimation, ठीक है, यह total estimation आपका क्या कहलाता है, farm budgeting, यह जो आपने पूरा estimate लगाया है, इसी estimation को क्या बोलते हैं, farm budgeting, during the plan period, during the plan period, अब plan period आपका एक साल का हो, जैसे हैं आपने लिखा कि plan जो हमारा one year का है, तो इस one year के अंदर, आपने जो cost estimate कि है, कि 10,000 रुपे में कर्चा, 10,000 रुपे में लगाने वाला हूँ, फिर आपने return इना इनालाइस किया कि मैं इस तरिके से crop लगाऊँगा, इतना हमारा production हो जाएगा, market में इतना rate मिल जाएगा, तो हमें कितना में रिटन, 15,000 करीब मिल जाएगा, तो आप 15,000 में से 10,000 रुपे माइनस करो कि तो आपको net income कितनी मिल रही है, 5000 मिल रही है, तो इस पुरे का जो estimation होता है, उसी को, मतलब एक during the plan period, मतलब आपने एक साल का plan लगाया, पुरा एक साल के अंदर यह चीज़ आपको करनी है, तो during the plan year, आप cost, return और income, net income को estimate करते हो, उसी को हम बोलते हैं farm budget, clear है, अब यह दो प्रकार का होता है, एक partial होता है, और एक होता है अपना complete, partial या complete इसी को total भी बोल सकते हो, whole भी बोल सकते हो, partial budgeting और total budgeting, partial budgeting में होता क्या है, यहाँ पे, इसमें variable cost, सिब variable cost consider होती है, ठीक है, सिब variable cost, variable cost मतलब जो आप, जिससे आपकी seed हो गया, fertilizer हो गया, यह हो गया, यह variable में आते हैं, तो इनसे जो cost होगी, वो सिब partial में इतनी हो, मतलब partial change करते हैं, जिसे हमारा farm है यहाँ पे, यहाँ पे हमने कुछ change किया, ठीक है, आपने यहाँ मुलों, कि आप 10 kg seed लगाने वाले थी, आपने 15 kg या 12 kg seed यूज किया, तो उसी variable cost चेंज होगी, है ना, for example, यहाँ पे आप wheat का जो seed यूज कर रहे थे, आपकी budget की साब से, आपने 10 kg यूज किया था, clear है, for example, example बता रहा हूँ, ठीक है, आपने थोड़ा सा partial change किया, कि नहीं यार, यहाँ पे 12 kg यूज कर ले थे, तो आपका 2 kg की seed का, यहाँ पे क्या आएगी, cost आएगी, उस cost को variable बोलते हैं, variable cost बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, क्योंकि seed जो है, variable resources है, complete cost में आपकी variable, cost और, fixed cost दोनों आती है, ठीक है, क्यों दोनों आती है, कि यहाँ पे, यहाँ पे आप क्या करोगे, minor change, क्या कर रहे हैं, यहाँ पे minor change कर रहे हूँ, यहाँ पे क्या होता है, drastic change, यहाँ पे क्या होता है, drastic change, मतलब क्या होगा, यहाँ पे आप, old enterprises की जगा, new लगा सकते हो, old enterprise की place पे old enterprise की place पे आप क्या लगाओगे new enterprise थोड़ा सा minor change old की जगा नहीं लगा लिए आपने यहाँ पे क्या होगा आप पूरा का पूरा क्या करोगे reorganization करोगे क्या करोगे पूरा का पूरा new organization मतलब पूरी new technology adopt करोगे new technology adopt करोगे तो यहां पर क्या होगा? वेरेवल भी आगी, फिक्स भी आगी मतलब यहां पर जब रि-ओर्गनाइज़ करोगे तो आपको मसीने भी लाना पड़ेगी सो सकता है लेंड का area लेंड भी बढ़ाना पड़े, कम करना पड़े, केपिटल भी लगाना पड़े तो यहां फिक्स कॉस्ट भी आएगा और यहां पर क्या है ओर की जगा जिए अगली बार बार ले लिया ठीक है इस तरीके से क्लियर है और क्या हो सकता है यहां पे यहां पे जो होता है यहां पे supplementary and complimentary enterprises consider नहीं किया जाता enterprise consider नहीं होता ठीक है यहापे supplementary और complimentary enterprises consider नहीं होता complete वाले में supplementary and complimentary और आपका competitive competitive सारे interfaces यहाँ पर consider किये जाते हैं ठीक है supplementary, complimentary और competitive पर सारे consider किये जाते हैं अब यहाँ पर partial बस्टिनिंग थोड़ा क्या है यहाँ पर simple है simple है और less time consuming है मतलब यहाँ बोल सकते हो आप simple बोल सकते हो और less time consuming है ठीक है यह आपका क्या है यहाँ पर एक तो यह क्या है आपका more time consuming more time consuming है पहली चीज़ क्या है more time consuming है दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर आपको accurate data की जरुरत पड़ेगी accurate data required होता है यहाँ ठीक है accurate data required होता है यह पार्शनल बजटिंग हो गया आपका और यह कम्प्रिट बजटिंग हो गया और भी कुछ पॉइंट से इसमें आपको नौट्स में पुरे मिल जाएंगे ठीक है तो यह सारा आपका क्या हो गया है यहां पर फार्म प्लाइनिंग बज़ेंगे और भी बहुत सारे पॉइं यहां पर कुछ पार्ट यहां पर क्या होता है फार्म के कुछ पार्ट में चेंज होता है ठीक है और यहां पर पूरा पूरा फॉरा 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 फॉर अइटार्चार एक अपनिक सफ्या कब दोता अज़ाई पहेवाई रे ऑने का में जड़ाई एक दूता है